Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपके अपने इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं हमारी class 12th की जो इलेक्टिव कोर्स है हमारी इंग्लिश का, उसके short stories का chapter number 3 which is a wedding in Brownsville. मैंने इस चैप्टर का explanation, deep explanation, line by line explanation, इस चैप्टर की समरी, क्वेश्चन एंड आंसर, सबके वीडियोस आपके सामने प्रेजेंट करके दे दिए हैं। और आज इसी चैप्टर के मैं स्टार्ट करूंगी एमसीक्यूज, यानी कि multiple choice questions. So let's begin with our first question. Question number 1, who is the author of the story A Wedding in Brownsville? ये जो a wedding in Brownsville आपकी स्टोरी है, इसके ऑथर कौन है, यानी कि ये स्टोरी लिखी किसने है? तो आपके सामने 4 ऑप्शंस गिवन है और जो करेक्ट ऑप्शन है उसे आपको टिक करना है। Okay, so first option is Gabriel Garcia Marquez, second है D H Lawrence, option number C is Isaac Bashevis Singer and option number D is Amartya Sen. And हमारा जो राइट आंसर है वो है option number C, Isaac Bashevis Singer. ये जब हमने चैप्टर पढ़ा था तो हमने क्लियरली इसी ऑथर को पढ़ा था जब हमने ये चैप्टर स्टार्ट किया था, और इस ऑथर के बारे में हमने डीप इंट्रोडक्शन भी इसके बारे में पढ़ा था। तो so option number C, Isaac Bashevis Singer is the right option to this question. Next question, what was the profession of Solomon Margolin? अब एक कैरेक्टर है इस चैप्टर में, उनका नाम है सोलोमन मार्गोलिन। उनका प्रोफेशन क्या है, यानी कि वो क्या काम करते हैं? सो ऑप्शंस है लॉयर, क्या वो एक लॉयर है, एडवोकेट है, वकील है? प्रोफेसर, क्या वो किसी स्कूल में या किसी कॉलेज में प्रोफेसर हैं, टीचर हैं, पढ़ाते हैं? ऑप्शन नंबर सी राइटर, क्या वो लेखक हैं? या ऑप्शन नंबर डी डॉक्टर, यानी कि क्या वो एक चिकित्सक हैं? So option number D doctor is the right option, क्योंकि हमने बिल्कुल क्लियरली पढ़ा है इस चैप्टर में कि डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन एक बहुत अच्छे डॉक्टर थे, उन्होंने बहुत मेहनत करी और तब जाके वो एक अच्छे डॉक्टर बन पाए। Okay, next question, why did doctor Margolin not want to attend the wedding at Brownsville? अब ब्राउन्सविल में वेडिंग थी, किसकी वेडिंग थी? डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन के जो फ्रेंड थे अब्राहम मैकलीज, उनकी छोटी बेटी सिल्विया की वेडिंग थी, और कहाँ थी? ब्राउन्सविल नाम की जगह में थी। लेकिन उनको ये वेडिंग क्यों नहीं अटेंड करनी थी डॉक्टर को? तो उसके ऑप्शंस हैं because he wouldn't get a chance to sleep, क्योंकि अगर वो वेडिंग में जाएंगे तो बहुत लेट हो जाएगा उनको रात में वहाँ वेडिंग से आते वक्त, तो उनको नेक्स्ट डे ड्यूटी पे जाना है, वही डॉक्टर है, उनको अगले दिन हॉस्पिटल जाना है, तो उनको चांस नहीं मिलेगा कि वो अच्छे से अपनी स्लीप, अपनी नींद कंप्लीट ले लें, इसलिए शायद उनको नहीं जाना था कि नहीं जाता हूँ चलो। Second option, because he was on a fat free diet, क्योंकि वो एक फैट फ्री डाइट पे थे, यानी कि जब हम शादियों में जाते हैं तो वहाँ पे बहुत ऑयली फूड, तेल वाला खाना, तला हुआ खाना, ये सब फूड मिलता है जब हम शादियों में जाते हैं। लेकिन डॉक्टर खुद एक फैट फ्री डाइट पे थे, यानी कि वो बहुत हेल्दी खा रहे थे, विटामिन ज़्यादा ले रहे थे और फैट्स नहीं ले रहे थे, इसलिए उनका मन नहीं था कि मैं जाऊं वहाँ पे, क्योंकि जाऊंगा तो फिर वो डाइट मेरी डिस्टर्ब हो जाएगी।
Because Jewish laws and customs were completely distorted. Doctor Solomon Margolin एक जूइश थे, यानी कि ज्यू कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, जिन्हें हम हिंदी में यहूदी लोग भी कहते हैं। तो वो इसीलिए नहीं जाना चाहते थे क्योंकि उनको पता है कि जिसकी शादी, जिसकी वेडिंग में अटेंड करने जा रहा हूँ, वो लोग भी जूइश लोग ही हैं, यहूदी लोग ही हैं। लेकिन डॉक्टर इस बात को देख के बहुत ज़्यादा उनको बुरा लगता था, उनको दुख होता था कि जितने भी जू कम्युनिटी के लॉज हैं, कस्टम्स हैं, कल्चर्स हैं, ये सब डिस्टॉर्ट हो गए हैं। यानी कि लोग जो हैं फालतू की चीज़ें दिखाते हैं कि अरे नहीं हम तो यहूदी धर्म के हैं, जूइश धर्म के हैं, स्कल कैप्स यानी कि वो जो कैप जो लोग जो जू कम्युनिटी के जेंट्स पहनते हैं वो पहनेंगे, लेकिन उनके कुछ कल्चर्स तो फॉलो करते ही नहीं है, बस कैप पहन के दिखाते हैं कि अरे हम तो जूइश कम्युनिटी के हैं, अदरवाइज वो बिल्कुल फॉरेन कल्चर की तरफ कन्वर्ट हो रहे हैं। तो ये ये भी एक रीज़न हो सकता है कि डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन को नहीं जाना था वेडिंग अटेंड करने, क्योंकि उन्हें लगता है कि मैं जाऊंगा फिर मैं देखूंगा कि हमारे ही धर्म के लोग एक्टिंग कर रहे हैं, नाटक कर रहे हैं धर्म को लेकर, और फिर अच्छे से बिहेव नहीं कर रहे हैं अपने धर्म के लिए। तो वो जाएंगे, देखेंगे, डिसअपॉइंट होंगे, इसलिए यहाँ भी उनको शादी में जाने का मन नहीं था। ये option number D all of the above, यानी कि सारे options A B C. So according to me option number D is the right option, because क्योंकि उनको सोने का टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि वो एक फैट फ्री डाइट पे थे, और क्योंकि Jewish laws and customs distort हो गए थे, इन तीन रीजंस की वजह से उनको लग रहा था कि मैं वेडिंग अटेंड ना ही करूं, ना ही जाऊं तो बेहतर है। Next, what was the name of the party formed by Hitler? अब हिटलर को हम सब जाते हैं, जानते हैं हिटलर कौन है, जर्मनी का लीडर था अडोल्फ हिटलर, और वो बहुत ज़्यादा क्रूअल था, उसकी क्रूएलिटी पूरे वर्ल्ड में फेमस है। तो हिटलर ने जर्मनी में एक पार्टी एक पार्टी फॉर्म करी थी, एक पार्टी बनाई थी, यानी कि एक ग्रुप बनाया था। उसने ये ग्रुप क्यों बनाया था? इसीलिए बनाया था ताकि जितने भी ज्यू कम्युनिटी के लोग जर्मनी में रह रहे हैं उनको वो सब बाहर निकाल पाए, उनको मार डाले जूस को। ओके, तो उस पार्टी का नाम क्या है जो हिटलर ने बनाई थी? तो ऑप्शंस है Nazi party, B Congress party, C Bharatiya Janata party या डी क्रिश्चियन डोमेस्टिक यूनियन, जिसको सीडीयू भी कहते हैं। सो कांग्रेस पार्टी हो नहीं सकता क्योंकि ये तो इंडियन पार्टी है भाई, बीजेपी भारतीय जनता पार्टी ये भी नहीं हो सकता भाई। Nazi party and Christian domestic union, ये जो क्रिश्चियन डोमेस्टिक यूनियन है ये क्रिश्चियंस के लिए है, ये क्रिश्चियंस ने बनाई थी वहीं पर जर्मनी में क्रिश्चियंस के वेलफेयर के लिए। तो कौन सी पार्टी बची? नाजी पार्टी। और हमने क्लियरली पढ़ा भी हुआ है चैप्टर में कि हिटलर की नाजी पार्टी थी जो रिस्पॉन्सिबल थी जूस को इरेडिकेट करने के लिए पूरे जर्मनी से, यानी कि हटाने के लिए।
Next question, What kind of help did Doctor Solomon Margolin provide to his Jewish patients? अब सोलोमन मार्गोलिन कौन थे? एक डॉक्टर थे और वो ज्यूइश थे, यानी ज्यू कम्युनिटी के बिलोंग करते थे, यहूदी थे। तो वो अपने ज्यूइश पेशेंट्स, जो यहूदी कम्युनिटी के जो उनके मरीज थे, उनको क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड करते थे? सो ऑप्शंस हैं treated, uh, treated rabbis, refugees and Jewish writers without charge. जो रब्बीज होते हैं वो कौन होते हैं? जैसे हिंदुओं में पुजारी होते हैं, क्रिश्चियंस में प्रीस्ट होते हैं, वैसे ज्यूइश में, ज्यू कम्युनिटी में रब्बीज होते हैं। कौन होते हैं ये रब्बीज? ये उनके प्रीस्ट होते हैं, यहूदी कम्युनिटी के प्रीस्ट यानी कि पुजारी होते हैं। रिफ्यूजी कौन होते हैं? रिफ्यूजी वो लोग होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह भागकर आए हुए होते हैं क्योंकि वहां पे उनकी जान को शायद खतरा था। तो सेंसेमिन एक जगह है पोलैंड में जहाँ पे जूस को, जहाँ से जूस को निकाला गया था और अब वो लोग यहाँ न्यूयॉर्क में आ गए थे क्योंकि अब डॉक्टर मार्गोलिन, सोल-, सोलोमन मार्गोलिन यहाँ न्यूयॉर्क में रहते हैं इतने सालों बाद। तो जितने भी प्रीस्ट थे, ज्यूइश जू के प्रीस्ट थे यानी रब्बीज थे, रिफ्यूजीज थे यानी जो भाग के आए थे यहाँ पर, और जितने भी ज्यूइश राइटर्स यानी ज्यू कम्युनिटी के लेखक थे, उनको वो विदाउट चार्ज यानी कि फ्री में बिना पैसों के ट्रीट करते थे doctor. Second, supplied medicine to them, और इन सब लोगों को मेडिसिन यानी दवाई भी देते थे फ्री में। प्रोवाइडेड हॉस्पिटल बेड्स, और अगर जरूरत पड़ती थी तो डॉक्टर मार्गोलिन जो है वो इन पेशेंट्स को हॉस्पिटल में एक बेड भी दिलवा देते थे कि चलो अपना पेशेंट अपना ट्रीटमेंट और अच्छे से करो। ये option number D, all of the above. तो जैसे कि हमने पूरा चैप्टर पढ़ा हुआ है, हमें ये पता है कि ये तीनों options are right, which means option number D, all of the above is the right option to this question. ये तीन तरीके की हेल्प, अ, डॉक्टर सोलोमन जो है अपने ज्यूइश पेशेंट्स को प्रोवाइड करते थे। Next question, what was the name of Abraham Makhlis's doctor? अब अब्राहिम मखलीस, मखलीस कौन है? तो अब्राहिम मखलीस जो है वो किसके फ्रेंड है? डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन के फ्रेंड है, और इन्हीं की छोटी बेटी की शादी में इनवाइट करा था इन्होंने डॉक्टर सोलोमन को कि आप आइए ब्राउन्सविल में और मेरी बेटी की शादी अटेंड करिए। तो ये फ्रेंड थे डॉक्टर सोलोमन के। तो इनकी बेटी, इनकी डॉटर का क्या नाम था? तो ऑप्शंस है A Gretel, B Sylvia, C Rizel या डी मैरी। ए ग्रेटल हो नहीं सकती क्योंकि ग्रेटल तो कौन है? डॉक्टर सोलोमन की वाइफ है, ठीक। बी सिल्विया, यस सिल्विया उनकी डॉटर का नाम था, ये बिल्कुल राइट ऑप्शन है। राइजल, राइजल भी नहीं हो सकती क्योंकि राइजल तो, अ, सो कॉल्ड बिलव्ड थी डॉक्टर सोलोमन की, यानी कई साल पहले डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन एक लड़की को लाइक करते थे जिससे उनकी शादी अनफॉर्चुनेटली नहीं हो पाई थी, तो वो थी राइजल। और मैरी तो कोई कैरेक्टर है ही नहीं आपके <laughs> इस चैप्टर में। So option number B Sylvia is the right option to this question.
Next question, why was Gretel not interested to attend the wedding? अब ग्रेटल कौन है? ग्रेटल डॉक्टर सोलोमन की वाइफ है। तो जैसे डॉक्टर सोलोमन के अपने रीजंस थे वेडिंग ना अटेंड करने के लिए, ग्रेटल के भी अपने कुछ रीजन या रीजंस थे कि उसको भी ये वेडिंग अटेंड नहीं करनी थी। तो वो क्या रीजंस थे कि जिससे ग्रेटल इंटरेस्टेड नहीं थी कि मुझे ये शादी अटेंड नहीं करनी? तो ऑप्शंस है because she didn't like Jews, क्योंकि वो जूस को पसंद नहीं करती थी। अब यहाँ पे डिडंट लाइक जूस क्यों लिखा है? इसीलिए लिखा है कि ग्रेटल एक जर्मन थी। कौन थी? जर्मन। वो जर्मनी से बिलोंग करती थी और जो उसके हस्बैंड डॉक्टर सोलोमन है, मार्गलिन, सोलोमन मार्गलिन, वो एक जू थे। तो क्या, लेकिन अब शादी हो गई उसकी डॉक्टर सोलोमन से, तो ऑब्वियसली उसका धर्म परिवर्तन हो गया, यानी रिलीजन उसने अपना चेंज कर लिया, जर्मन से वो ज्यू बन गई है, कंप्लीटली ज्यू बन गई है। तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं था कि वो ज्यूज को पसंद नहीं करती थी, क्योंकि उसने तो शादी ही एक ज्यू कम्युनिटी के आदमी से करी थी। उसके बाद उसने बहुत सारी चीजें चेंज करी, अपना कुकिंग स्टाइल, अपने फ्रेंड्स, सब जो उसने ज्यूज बना लिए थे। तो ऐसा कभी नहीं था कि वो ज्यूज को पसंद नहीं करती थी और इस रीजन से एक ज्यू वेडिंग अटेंड नहीं करना चाहती थी। तो ये तो रीजन बिल्कुल भी नहीं है। Next, because it will be too late, क्योंकि रात में वेडिंग अटेंड करके घर आते में बहुत लेट हो जाएगा। शायद ये एक रीजन है कि ग्रेटल को ये वेडिंग अटेंड नहीं करनी थी। Yes, we can say that कि ये एक रीजन हो सकता है, क्योंकि हमने क्लियरली ऐसा चैप्टर में पढ़ा भी है। Because she wanted to attend a German party, क्योंकि ग्रेटल एक जर्मन थी शादी से पहले, तो उसको एक दूसरी कोई जर्मन पार्टी, कोई जर्मन फंक्शन एक अटेंड करना था, इसलिए वो जूस की पार्टी में नहीं जाना चाहती थी। तो ये भी ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि अब ग्रेटल जो है वो कन्वर्ट हो चुकी है, वो खुद भी एक ज्यू बन चुकी है, दिल से और मन से, पक्के मन से बन चुकी है। तो ऐसा कभी नहीं था कि उसको कोई जर्मन की वेडिंग अटेंड करनी जानी थी, इसीलिए वो डॉक्टर सोलोमन के साथ उनके फ्रेंड की बेटी की शादी में नहीं जा रही, जो कि एक ज्यू है। तो ये भी एक रीजन नहीं था। नन ऑफ द अबव, यानी इनमें से कोई ऑप्शन नहीं, तो ये भी एक ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number B, क्योंकि रात में बहुत लेट हो जाता है, इसलिए ग्रेटल को ये वेडिंग अटेंड नहीं करनी थी। और वेड और अल्टीमेटली ग्रेटल गई भी नहीं थी, डॉक्टर सोलोमन अकेले गए थे। Next, why did Doctor Solomon Margolin feel ashamed to take Gretel to any Jewish ceremony? अब डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन को बहुत अशेम्ड फील होता था, यानी बहुत शर्मनाक फील होता था कि वो ग्रेटल को अपने साथ किसी ज्यूइश सेरेमनी, यानी अपने धर्म की किसी सेरेमनी में, किसी शादी में या किसी ओकेजन पे ले जाने में डॉक्टर सोलोमन को बहुत शर्म आती थी। क्यों आती थी भाई? भाई ग्रेटल तो जर्मन थी, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं ग्रेटल ने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया था और अपने आप को कन्वर्ट कर लिया था। तो क्यों डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन को शर्म आती थी कि उसको मैं किसी जूइश सेरेमनी में अपने साथ ले जाऊं? तो ऑप्शंस हैं, because Jewish laws and customs were completely distorted, क्योंकि जूइश लॉज एंड कस्टम्स, क्योंकि ज्यू कम्युनिटी के जो लॉज हैं, जो रूल्स हैं, जो कस्टम्स, जो उनके कल्चर्स हैं, जो बिलीव्स हैं, वो कम्प्लीटली डिस्टॉर्ट हो गए हैं, यानी कि बर्बाद हो गए हैं। लोग अपने ही धर्म को भूलते जा रहे हैं और फॉरेन कल्चर को एक्सेप्ट कर रहे थे कहीं ना कहीं। तो इसलिए जूस के जो लॉज है, कस्टम्स है, वो सब डिस्टॉर्ट हो रहे थे। तो डॉक्टर सोलोमन को शायद ये लगता है कि अगर मैं अपनी वाइफ ग्रेटल को, जो कि एक जर्मन कम्युनिटी से बिलोंग करती है, जो वो मेरे साथ चलेगी किसी ज्यू कम्युनिटी के फंक्शन में, किसी ओकेजन में, तो उनको बहुत शर्म आती थी, क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि जर्मन्स तो कितने पक्के हैं अपने रिलीजन को लेके, अपने आ, अपने धर्म को लेके, लेकिन जब मेरी वाइफ ग्रेटल ये देखेगी कि ये जो जूज हैं ये अपने लिए तो बिल्कुल अपने धर्म के पक्के हैं ही नहीं, बिल्कुल फॉरेन कल्चर अपना रहे हैं अपनी लाइफ में, तो डॉक्टर सोलोमन को कहीं ना कहीं अशेम्ड, शर्मनाक फील होता था कि मेरे धर्म के लोग ऐसे कर रहे हैं, इसलिए उनको अपनी वाइफ के सामने बहुत शर्म आती थी। तो यस, ये एक ऑप्शन हो सकता है बिल्कुल सही। Next, Jewish, because Jewish cantors copied Christian ministers. Cantors कौन होते हैं? कैंटर्स वो लोग होते हैं चर्च में जो लोग भजन करते हैं, यानी कि जो गाने गाते हैं, भगवान के हिम्स, होली सॉन्ग्स गाते हैं, भजन करने वाले लोग बेसिकली, उनको हम कैंटर्स कहते हैं। तो दूसरा रीजन ये है कि जूइश कैंटर्स, जो जू कम्युनिटी के कैंटर्स हैं, यानी कि जो भजन कीर्तन करने वाले जो लोग थे, वो किसको कॉपी करते थे, किसकी नकल उतारते थे? क्रिश्चियन मिनिस्टर्स की, क्रिश्चियन धर्म के, ईसा ईसाई धर्म के जो मिनिस्टर्स होते हैं उनको कॉपी करते थे। तो उनको बहुत बुरा लगता था डॉक्टर सोलोमन को कि ये कॉपी क्यों कर रहे हैं, जब ज्यू कम्युनिटी के अपने कैंटर्स हैं, अपने खुद के भजन हैं, तो वो क्रिश्चियन कम्युनिटी को क्यों कॉपी कर रहे हैं। तो ये भी एक रीजन था कि उनको बहुत अशेम्ड लगता था कि मैं ले जाऊंगा अगर ग्रेटल को किसी भी ओकेजन में तो वो ये सब चीज़ें नोटिस करेगी, तो इसलिए उनको अशेम्ड फील होता था। Next, because people who have no regard for Jewishness wore skull caps, क्योंकि वो लोग उनको उन पार्टीज में, उन फंक्शंस में दिखते थे डॉक्टर सोलोमन को कि जिनको ज्यूइशनेस के लिए कोई रिगार्ड नहीं था, यानी कि उनको ज्यू कम्युनिटी के लिए, यहूदी धर्म के लिए कोई रिगार्ड, कोई अच्छी फीलिंग्स अपने दिल में नहीं थी ना, वो पक्के मन से और अच्छे दिल से इस कम्युनिटी को मानते थे, इस धर्म को मानते थे, जबकि खुद ज्यू हैं और फिर भी दुनिया को दिखावा करने के लिए स्कल कैप्स पहनते हैं, यानी छोटी सी ऐसे कैप्स पहनते हैं। अगर हमने मुस्लिम कम्युनिटी में देखा होगा तो व्हाइट कलर के एक छोटी सी कैप इस तरीके से पहनते हैं जब वो लोग नमाज ऑफर करते हैं अल्लाह को, तो एग्जैक्टली वैसे ही बस थोड़ी सी और छोटी साइज की कैप होती है, उसको स्कल कैप कहते हैं, जो ज्यू कम्युनिटी के मेन पहना करते हैं। तो ये सारी चीजें जब देखते हैं डॉक्टर सोलोमन मार्गुलिन, तो उनको ग्रेटल के सामने काफी अशेम्ड फील होता है कि मेरे धर्म के लोग दिखाते तो बहुत है कि हम ज्यू कम्युनिटी को बहुत मानते हैं, ये वो स्कल कैप पहन के खड़े हो जाएंगे कि हम तो पक्के यहूदी हैं, ज्यूइश हैं, लेकिन उनका उन, उनका कोई रिगार्ड, कोई मतलब ही नहीं है धर्म को लेके। और ऑप्शन नंबर डी है ऑल ऑफ दीज। तो yes, option number D all of these is the right option to this question, क्योंकि ये सारे वो रीजंस हैं जिनकी वजह से डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन को बहुत अशेम्ड फील होता था अपनी वाइफ ग्रेटल को किसी ज्यूइश सेरेमनी में ले जाने के लिए। Next, what was done with Doctor Margolin's family by the Nazi party? Doctor Solomon Margolin जो थे उनकी फैमिली, ऑब्वियसली जैसे डॉक्टर सोलोमन एक ज्यू है तो उनकी फैमिली भी ज्यू कम्युनिटी की होगी, तो नाजी पार्टी ने डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन की फैमिली के साथ क्या किया? अब नाजी पार्टी कौन सी पार्टी थी? नाजी पार्टी वही पार्टी थी जो जर्मनी में हिटलर ने बनाई थी। और क्यों बनाई थी? ताकि वो पार्टी, वो ग्रुप ऑफ पीपल जो है वो जूस का खात्मा कर सके, यानी कि उनको कम्प्लीटली भगा सके जर्मनी से, ताकि जर्मनी एक प्योर जर्मन कंट्री बन जाए जहाँ पे कोई जू लोग, कोई यहूदी लोग ना रहे। ओके, तो वहां पर डॉक्टर जब जब ये लोग सब जर्मनी में रहा करते थे, सेंसेमन में रहा करते थे डॉक्टर मार्गोलिन और उनकी फैमिली सालों पहले, तो इस नाजी पार्टी ने क्या किया डॉक्टर मार्गोलिन की फैमिली के साथ? तो ऑप्शंस हैं, his family was kept in concentration camps. इसकी फैमिली को इन लोगों ने कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में रखा, जिसको ऑस्विट्स भी कहते हैं। यहाँ पे क्या होता है, छोटे छोटे कमरे होते हैं, बिल्कुल अंधेरा होता है, और यहाँ पे इन लोगों को, बहुत सारे लोगों को एक साथ बंद कर दिया जाता है, जिसकी वजह से सफोकेशन में उनकी डेथ हो जाती है अंदर ही अंदर। His family was tortured, burned and gassed. और इन्हीं कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स के अंदर उसकी फैमिली को बहुत टॉर्चर किया गया, यानी कि बहुत बदसलूकी से उनको डेथ दी गई, बर्न यानी जिंदा जला दिया गया था, एंड गैस्ड यानी उस कमरे में जहरीली गैस छोड़ दी गई थी ताकि वो लोग सब लोग अंदर छोटे छोटे कैंप्स में सफोकेट होके मर जाए। बोथ ए एंड बी यानी option number A and option number B दोनों, तो यस मुझे तो ये दोनों ऑप्शन सही लग रहे हैं क्योंकि यही हमने पढ़ा है, तो option number C is right option. Option D देखते हैं, the Germans helped his family. जो जर्मन्स थे उन्होंने डॉक्टर सोलोमन की फैमिली की बहुत हेल्प करी, बहुत मदद करी थी। तो ऐसा तो बिल्कुल ही नहीं था क्योंकि जर्मन्स तो चाहते थे कि जूज यहाँ से चले जाएं, इसलिए वो लोग नाजी पार्टी को सपोर्ट करते थे। So option number C is the right option to this question. Next, what did Gretel do after being converted into a Jew community? Gretel कौन थी? ग्रेटल डॉक्टर सोलोमन की वाइफ थी, और डॉक्टर सोलोमन खुद एक ज्यू थे, एक यहूदी थे, लेकिन उनकी वाइफ एक जर्मन थी, यानी जर्मन कंट्री की उसकी पैदाइश थी और उसका धर्म भी जर्मन था। तो जब जर्मन जब ग्रेटल की शादी डॉक्टर सोलोमन मार्गुलिन से हुई तो वो कन्वर्ट हो गई थी ज्यू कम्युनिटी में। जाहिर सी बात है जो हस्बैंड का उसका रिलीजन था उसमें वो कन्वर्ट हो गई। तो उसने क्या क्या किया? सो ऑप्शंस है, she made friends with Jewish women. जितने भी ज्यूइश वुमेन थी, जितनी भी यहूदी औरतें थी, उसने उन सबके साथ फ्रेंडशिप करना धीरे धीरे स्टार्ट करी। तो यस, ये एक ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि ऐसा बिल्कुल हुआ था। नेक्स्ट, she joined हद्दासा। उसने ना हद्दासा नाम का एक कम्युनिटी ज्वाइन कर ली। अब हद्दासा क्या होता है? हद्दासा ज्यूइश विमेन यानी कि यहूदी औरतों का एक ग्रुप होता था जिसमें वो जो लेडीज होती हैं वो ज्यू कम्युनिटी के कल्चर्स को, उनकी बिलीफ्स को प्रमोट करती हैं और हर जगह जगह फैलाती है। तो उसने ये हद्दासा ग्रुप जो था जूस का, वो भी उसने ज्वाइन कर लिया था। Next, she learn to to cook Jewish dishes. तो यहूदी डिशेस यानी खाने की चीजें उसने बनाना सब सीख ली क्योंकि वो कंप्लीटली कन्वर्ट हो चुकी थी ज्यू कम्युनिटी में। Option number D all of the above. तो yes, option number D all of the above is the right option to this question. Next, Doctor Solomon was a successful doctor. Still he felt that he has failed in his life. Why? तो डॉक्टर सोलोमन जो थे वो एक सक्सेसफुल डॉक्टर थे, बचपन से ही काफ़ी जीनियस उनको लोग कंसिडर करते थे क्योंकि उन्होंने अपने बचपन में वो सारी चीज़ें कर ली थी जो नॉर्मली कोई बच्चा नहीं कर पाता था। लेकिन फिर भी मतलब एक एक सक्सेसफुल डॉक्टर होने के बावजूद भी, इतना बड़ा उनका आ, मतलब नाम होने के बावजूद भी सोसाइटी में, फिर भी उनको ऐसा लगता था कि वो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में फेल हो गए, फेल हो गए। तो ऐसा उनको क्यों फीलिंग आती थी, ऐसा वो क्यों फील करते थे? सो ऑप्शंस है because he couldn't save his family, क्योंकि वो अपनी फैमिली को बचा नहीं पाए नाजी पार्टियों द्वारा, ऐसा था कुछ। जब ज्यू कम्युनिटी को आ, निकालने की कोशिश कर रहे थे नाजी पार्टी वाले, तो उनकी फैमिली को मार डाला गया था। डॉक्टर सोलोमन मार्गुलिन खुद वहां से कैसे बड़ी मुश्किल से बच निकले थे वहां से, अदरवाइज उनकी भी वहीं पे डेथ हो जाती। तो क्या ये एक रीजन है because he couldn't save his family, वो अपनी फैमिली को बचा नहीं पाए, क्या ये एक रीजन उनको लगता था कि मैं लाइफ में फेल हो गया? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। उनको दुख जरूर था कि जो उनकी फैमिली के साथ हुआ, लेकिन क्योंकि वो अपनी फैमिली को बचा नहीं पाए, इसका इनको कोई दुख नहीं था कि मैं लाइफ में फेल हो गया, ऐसा कोई रीजन नहीं था उनका। Because he wasted his time and money in continually changing his field of study, क्योंकि वो अपना बचपन से लेके आज तक काफी ज्यादा टाइम और मनी इन्वेस्ट कर चुके हैं अपनी फील्ड ऑफ स्टडी चेंज करने में। कभी कुछ पढ़ने लगते हैं, कभी कोई लैंग्वेज पढ़ने लगते हैं, कभी किसी कंट्री में चले जाते हैं कुछ सीखने के लिए। तो उनको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि शायद मैं इसलिए फेल हो गया अपनी लाइफ में क्योंकि मैंने अपना बहुत कीमती टाइम और मनी बहुत ज़्यादा मैंने यूज़ कर लिया है अलग अलग चीज़ें बार बार फील्ड ऑफ स्टडी बदल बदल के, कभी ये पढ़ने लगता हूँ, कभी वो पढ़ने लगता हूँ। तो इससे क्या हुआ, इससे उनका काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट हुआ। तो यस, ये एक रीज़न हो सकता है।
Option number C, because he wasted years in learning different languages and wandering from country to country. ये एक और रीजन हो सकता है जो हमने पढ़ा था ऑफकोर्स, जो कि था भी, कि उन्होंने अपने बहुत सारे साल, कई सारे इयर्स उन्होंने वेस्ट कर दिए wandering from country to country, यानी कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री में भटकते भटकते, कभी इस कंट्री कभी उस कंट्री, जिस कंट्री में जहाँ जहाँ पे भी जाते थे अलग अलग लैंग्वेजेस उनकी भाषाएं सीखने लगते थे। तो उनको ऐसा लगता है कि शायद मैंने बहुत सारा अपना टाइम और मनी इस पे वेस्ट कर लिया है, इस वजह से मैं अपनी लाइफ में शायद सक्सेसफुल नहीं हूँ, नहीं तो मैं शायद और अच्छा लाइफ में कुछ और बेटर कर सकता था। Option number D both B and C. तो yes, option number D both B and C is the right option, क्योंकि यही दो वो रीजन है जिसकी वजह से डॉक्टर सोलोमन को लगता था कि मैं लाइफ में फेल हो गया, क्योंकि मैंने अपना बहुत टाइम और पैसे वेस्ट कर दिए। Next, doctor Solomon was suffering with which kind of disease? अब डॉक्टर सोलोमन कहने को तो एक डॉक्टर थे, लेकिन वो खुद एक डिजीज, एक बीमारी से जूझ रहे थे। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए हाइपोकॉन्ड्रिया। क्या उनको हाइपोकॉन्ड्रिया था? हाइपोकॉन्ड्रिया यानी कि एक वो मेंटल स्टेट होती है जिसमें इंसान को लगता है कि मैं ठीक नहीं हूँ, मुझे मे, मेरे साथ कुछ सही नहीं चल रहा, जबकि कुछ नहीं है, वो बिल्कुल सही है, वो बिल्कुल परफेक्ट है वो इंसान, लेकिन कहीं ना कहीं दिमाग में बस ऐसा लग रहा है मैं सही नहीं हूँ, मुझे मैं मैं ठीक नहीं हूँ, मैं सही नहीं हूँ, मैं ठीक नहीं हूँ, बस ऐसी फीलिंग्स आती हैं। तो यस, हम कह सकते हैं कि वो हाइपोकॉन्ड्रिया नाम की बीमारी से जूझ रहे थे। नेक्स्ट, हार्ट डिसीज, क्या उनको कोई दिल की दिल के मरीज थे क्या वो? नहीं, ऐसा कुछ नहीं, बल्कि वो तो बहुत डाइट फ्री खाना खाने में प्रेफर करते थे, काफी ज्यादा उनका रूटीन सब सेट था डॉक्टर होते हुए। हेमोफीलिया, क्या उनको हेमोफीलिया था? हेमोफीलिया नहीं था उनको, बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं था। हेमोफीलिया का ये मतलब होता है कि जब आपके अंदर कोई ऐसी बीमारी होती है कि अगर थोड़ी सी भी इंजरी, थोड़ी सी भी चोट लग गई आपको, तो ब्लड एकदम बहुत ज्यादा क्वांटिटी में आपकी बॉडी से बाहर निकलता है। जब हमें कोई चाकू छोटा सा लग जाता है या कुछ लग जाती है तो थोड़ा सा ब्लड निकलता है, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में नहीं निकलता। लेकिन वो लोग जिनको ये हेमोफीलिया नाम की बीमारी होती है, उनकी बॉडी से लार्ज अमाउंट ऑफ ब्लड निकल जाता है एक छोटी सी ही कट से या छोटे से ही चोट से। ऑप्शन नंबर डी है हाइपोथर्मिया। हाइपोथर्मिया भी उनको नहीं था। हाइपोथर्मिया वो बीमारी होती है जिसमें अगर आपकी बॉडी बहुत देर तक कोल्ड टेम्परेचर में, बाहर ठंड में एक्सपोज्ड है, यानी कि ठंडी ठंड में आप खड़े हो, तो आपकी बॉडी का टेम्परेचर एकदम से गिरता है और बहुत ठंड आपको लगने लगती है, आपकी हालत बहुत खराब हो जाती है। तो ये हाइपोथर्मिया वो बीमारी होती है। तो ऐसा कुछ नहीं था उनको, सिर्फ ये मेंटल स्टेट हाइपोकॉन्ड्रिया था जिसमें उनको लगता था कि मैं ठीक नहीं हूँ, पर जबकि वो बिल्कुल ठीक थे। और ऐसा उनको इसलिए लगता था क्योंकि शायद उन्होंने अपनी फैमिली को, पूरी फैमिली को मरते हुए देखा है नाजी पार्टियों के, पार्टी के लोगों के द्वारा, तो शायद उनको मन में कहीं डर बैठ गया है कि शायद मतलब मैं मैं भी मर जाता, मुझे भी कुछ हो जाता, लेकिन मैं तो बच निकला। Okay, Next, why did Doctor Solomon Margolin decide to go in a taxi to the wedding? Doctor Solomon Margolin ने पहले सोचा कि मैं नहीं जाता हूँ शादी में, अब्राहम मैकलीस की बेटी सिल्विया की शादी में, लेकिन क्योंकि अब्राहिम मैकलीस उनके काफ़ी अच्छे फ्रेंड थे और डॉक्टर ने ऑलरेडी गिफ्ट भी पहुंचा दिया था एडवांस में उनको, तो उन्होंने सोचा कि चलो ठीक है मैं चला जाता हूँ, ये वाली वेडिंग अटेंड कर लेता हूँ। तो डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन ने क्यों डिसाइड किया कि मैं शादी में जाऊंगा तो टैक्सी में जाऊंगा, जबकि उनके पास तो बहुत अच्छी कार थी। तो ऑप्शन देखते हैं। Because he had no car, क्योंकि डॉक्टर के पास कोई कार नहीं थी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, डॉक्टर के पास बहुत अच्छी कार उनकी पार्किंग, घर की पार्किंग में थी। Because he was unfamiliar with Brooklyn, क्योंकि वो ब्राउन्सविल जा रहे थे और ब्राउन्सविल जाने के लिए ब्रुकलिन की गलियों को क्रॉस करके जाना था, तो डॉक्टर मार्गोलिन जो थे वो ब्रुकलिन के जो गलियां हैं, ब्रुकलिन की जो लेन्स हैं, उससे अनफेमिलियर थे, उन्हें वो वहां के रास्ते पता नहीं थे, इसीलिए उन्होंने सोचा कि चलो मैं टैक्सी से जाता हूँ। तो यस, ये बिल्कुल एक ऑप्शन था, उनको रास्ते नहीं पता थे ब्रुकलिन के। Because he didn't know how to drive, क्योंकि डॉक्टर को ड्राइविंग करने नहीं आती थी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं, उनको आती थी ड्राइविंग करना और उनके पास उनकी एक पर्सनल कार भी थी उनके घर में। नन ऑफ द अबव, यानी इनमें से कोई ऑप्शन नहीं, तो ये भी ऑप्शन हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया, which is option number B. Next, when Doctor Margolin saw dash in the wedding, he was extremely shocked. Fill in the blank. जब डॉक्टर मार्गोलिन शादी में उधर वेडिंग में पहुंचे तो उन्होंने ही सॉ डैश, उनको कौन मिला वहां वेडिंग में, और इस इंसान को देख के वो एक्सट्रीमली शॉक हो गए थे, बहुत ज्यादा उनका दिमाग खुल गया था कि अरे ये मुझे कैसे मिल गया शादी में, या ये पर्टिकुलर इंसान मुझे कैसे मिल गई मैरिज में। सो ऑप्शंस है अब्राहिम मैकलीस, क्या अब्राहिम मैकलीस को देख के वो बहुत शॉक हो गए थे? अरे भाई क्यों शॉक होंगे, इसी की तो बेटी की शादी अटेंड करने जा रहे हैं, तो अब्राहिम मैकलीस तो होगा ही, तो इनको देख के शॉक क्यों होंगे? तो अब्राहिम मैकलीस आंसर नहीं है। जीसिल, जीसिल एक उनका पुराना जानने पहचानने वाला फ्रेंड था जो सेंसिमिन में जब डॉक्टर सोलोमन रहते थे और जीसिल भी रहता था पोलैंड में, तब ये वहां पे मिलता था। आज इतने सालों बाद यहाँ ब्राउन्सविल में वेडिंग में ये लोग मिले हैं, तो इसको देख के ये शॉक तो नहीं हुए, खुश हुए थे कि, कि पुराना दोस्त इतने सालों बाद मिला, इससे इतनी बातें करने को मिले, तो जीसुल को देख के वो शॉक्ड नहीं थे। हमसे क्या पूछा गया है कि शॉक्ड हुए थे इस इंसान को देख के, तो जीसिल को देख के ही वाज हैप्पी कि चलो पुराना दोस्त मिला है, he was not shocked. Raisel, yes Raisel is the right option, क्योंकि राइजल वो लड़की थी जिसको डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन लाइक करते थे सालों पहले, जब वो यंग थे तब वो इस लड़की को पसंद करते थे, लेकिन इससे अनफॉर्चुनेटली शादी नहीं हो पाई डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन की, किसी और से शादी हो गई इस राइजल की, और फिर नाजी पार्टी ने इन इसको भी गन से शूट कर दिया और इसकी इसके हस्बैंड को भी। तो जब ये मिली डॉक्टर को वेडिंग में तो डॉक्टर बहुत ज्यादा शॉक हो गए थे कि क्योंकि ये तो मर चुकी थी।
Option number D Sylvia. Sylvia को देख के क्यों शौक होंगे भाई, सिल्विया की तो शादी है, खुद सिल्विया तो होएगी ना भाई। So Reizel, option number C is the right option, क्योंकि राइजल वो लड़की थी जिसको डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन प्यार करते थे, उससे शादी करना चाहते थे, लेकिन इस, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसकी फैमिली ने इसकी शादी किसी और से करवा दी थी और फिर नाजी पार्टियों के लोगों ने इसको शूट कर दिया। तो अब इतने साल फिर, फिर डॉक्टर सोलोमन की शादी ग्रेटल से हो गई, वो जर्मन लड़की से। तो इतने सालों बाद जब डॉक्टर सोलोमन ने राइजल को देखा वेडिंग में कि राइजल यहाँ आई है, तो वो बहुत शॉक्ड थे क्योंकि राइजल तो मर चुकी थी, इसको और उसके हस्बैंड को मार दिया गया था नाजी पार्टी के लोगों ने। तो जब वो दिखी वेडिंग में डॉक्टर को तो डॉक्टर बहुत ज्यादा शॉक्ड थे, एंड इसीलिए भी शॉक्ड थे क्योंकि राइजल इतने सालों में बूढ़ी हो जानी चाहिए थी, लेकिन वो आज भी वैसी ही यंग थी जैसी एग्जैक्टली पहले दिखती थी या उनके यंग एज के टाइम पे। Next question, what was needed in a Jewish community to get married? अगर जूइश कम्युनिटी में, यहूदी कम्युनिटी में अगर आपको शादी करनी है तो किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है शादी करने के लिए? तो ऑप्शंस हैं ओनली अ पेनी, सिर्फ एक सिक्का, आपसे एक सिक्का दो चर्च में एंड आपकी वो लोग शादी करा लेंगे, तो येस ओनली अ पेनी की ही ज़रूरत पड़ती है वहाँ, और कुछ नहीं चाहिए। बिग अमाउंट ऑफ मनी, आपको बहुत सारा पैसा देना पड़ता है चर्च वालों को, तब जाके वो आपकी शादी कराते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा भी नहीं है बिल्कुल। और रिंग, आपको एक रिंग की ज़रूरत पड़ती है एंगेजमेंट करने के लिए, तभी यहूदी कम्युनिटी में आप मैरिड कहलाओगे, तो ऐसा भी नहीं है, यहाँ तो रिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ एक सिंगल पेनी, एक सिक्का चाहिए बस। मंगलसूत्र एंड सिंदूर, तो मंगलसूत्र एंड सिंदूर यहूदी कम्युनिटी में नहीं चलता भाई, ये हिंदू कम्युनिटी में, हिंदू धर्म में चलता है। तो option number A is the right option to this question. ये क्वेश्चन हम इसीलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जब राइजल मिली थी डॉक्टर सोलोमन मार्गुलिन को, तो वो एकदम से अपनी वाइफ ग्रेटल के बारे में सब कुछ भूल गए और वो सोचने लगे कि मैं, मुझे राइजल मिल गई, खुश होने लगे और उनको लगने लगा कि मैं शादी कर लेता हूँ राइजल से यहाँ पे, क्योंकि ग्रेटल से जब शादी हुई थी डॉक्टर सोलोमन मार्गुलिन की, तो उन्होंने एक कोर्ट मैरिज करी थी, यानी कि सिर्फ साइन किया था। तो उस हिसाब से डॉक्टर सोलोमन कहते हैं कि मेरी शादी यहूदी धर्म के हिसाब से तो काउंट ही नहीं होगी क्योंकि मैं तो कोर्ट मैरिज करके आया था। लेकिन चर्च वाली जो ये शादी होती है, एक पेनी एक सिक्का देके शादी जो होती है, वो जू कम्युनिटी में शादी मानी जाती है, तो हम दोनों शादी कर लेते हैं, ऐसा उन्होंने राइजल से कहा। एंड फिर धीरे धीरे उनको रियलाइज हुआ कि मैं इतने सालों बाद तो बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी पीठ पूरी झुक गई है, लेकिन राइजल अब भी वो यंग लड़की है, वही दस बीस बाईस साल की लड़की दिख रही है जो इतने साल पहले दिखती थी। तो क्या ये राइजल एक्चुअली एग्जिस्ट कर भी रही है कि नहीं, या ये इसकी एस्ट्रल बॉडी, इसकी आत्मा भटक रही है? तो ये सारे क्वेश्चंस उनके दिमाग में आ रहे थे।
Next question, were Reizel and Doctor Margolin alive in the wedding? जब वेडिंग में डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन ने राइजल को देखा तो क्या राइजल और खुद डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन अलाइव थे, जिंदा थे? यहाँ बात सिर्फ राइजल की नहीं, यहाँ बात डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन की भी हो रही है कि क्या वो भी अलाइव थे, क्या वो भी जिंदा थे? तो इसका आंसर ये है कि डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन जब टैक्सी में बैठ के ये शादी अटेंड करने आ रहे थे तो रास्ते में उन्होंने किसी और का एक्सीडेंट देख लिया एकदम से, और एक्सीडेंट जिसका हुआ था वो एग्जैक्टली डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन को खुद के जैसा ही दिख रहा था। वही उसने कोट पहना था, वैसे ही पूरी वाइट शर्ट थी, लेकिन पूरा ब्लड लग रहा था उस पर क्योंकि उसका एक्सीडेंट हो गया था। तो डॉक्टर सोलोमन का वहीं पर ही एक्सीडेंट हो गया था और उन्हें पता ही नहीं चला कि उनकी डेथ हो गई है और उनकी एस्ट्रल बॉडी यानी उनकी सिर्फ आत्मा इस शादी में आई है। और जब वो वहाँ पहुँचे तो उनको वहाँ पर राइजल की आत्मा भी भटकती हुई दिखी, क्योंकि राइजल की सडनली डेथ हो गई थी इतने साल पहले, उनको नाजियों ने शूट कर लिया था। तो जब उसको शूट किया तो उसको पता ही नहीं चला और एकदम उसकी बॉडी से उसकी सोल निकल गई, तो उसको शायद रियलाइज ही नहीं हुआ इतने सालों में कि उसकी डेथ हो गई और उसकी आत्मा शायद भटक रही है। तो इसीलिए Reizel and doctor Solomon Margolin दोनों ही अलाइव नहीं थे, जिंदा नहीं थे, उनकी एस्ट्रल बॉडी यानी उनकी आत्मा वहां पर भटक रही थी। और उन, उन दोनों को ही ये चीज़ बाद में रियलाइज होती है कि सब वो लोग लोगों के सामने खड़े हुए और सब लोग उनको कोई देख ही नहीं पा रहे थे। वहाँ पे सिल्विया की शादी होके लोग चले गए तो क्या लोगों ने उनको देखा ही नहीं, वो तो वहीं खड़े थे, तो उनको तब रियलाइज हुई ये चीज़। सो ऑप्शंस है no they were not alive, नहीं वो लोग अलाइव नहीं थे, यस ये बात बिल्कुल सही है। Their astral body was wandering, उनकी एस्ट्रल बॉडी यानी कि उनकी भटकी हुई आत्मा इस दुनिया में वॉन्डर कर रही थी, यानी कि भटक रही थी, घूम रही थी, तो यस ये बात भी बिल्कुल सही है। Both A and B, A and B option दोनों, तो yes both A and B भी सही है। ऑप्शन नंबर डी कांट से, कह नहीं सकते, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि क्लियरली हमने जब ये चैप्टर पढ़ा है तो हम इस बात को कांट से नहीं बोल सकते, हम बिल्कुल क्लियरली बोल सकते हैं, we can say this thing कि yes they both were not alive and their astral body was wandering in this world. So option number C is the right option to this question. Question number 1, who is the poet of the poem Trees? ये जो हमारी पोम है जिसका नाम है ट्रीज, इसके पोएट कौन है? तो आपके सामने 4 ऑप्शंस दिए हुए हैं और जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा आपको उसे करना है tick. Option number A, A K Ramanujan, option number B Emily Dickinson, option number C W B Yeats, या option number D John Milton. So जब हमने ये पोम कवर करी थी, पढ़ी थी हमने ये पोम, तो हमने क्लियरली पढ़ा था option number B Emily Dickinson के बारे में, जो कि इस पोम की पोएटेस है।
एमिली डिकिंसन एक दिन समर डे में जाती हैं, गर्मी का दिन होता है, एक, एक गार्डन या एक फील्ड में जाती हैं और फिर देखती हैं कि कैसे एक ब्यूटीफुल समर डे में अलग-अलग साउंड्स आते हैं, लीव्स की, बर्ड्स की, फ्लावर कैसे ब्लूम होता है। तो उन्होंने इस पोम में ब्यूटीफुली बहुत अच्छे से एक समर डे को डिस्क्राइब किया है। So option number B, Emily Dickinson is the right option to this question. Next, what kind of the day is described in the poem? किस तरीके का डे, कैसा दिन इस पोम में डिस्क्राइब करा गया है, यानी कि क्लियरली बताया गया है। तो जैसे कि अभी अभी मैंने आपको बताया कि एक समर डे, गर्मी के दिन को बहुत अच्छे से इस पोम में एमिली डिकिंसन ने डिस्क्राइब किया है। सो ऑप्शंस है विंटर डे, क्या सर्दियों के दिन को डिस्क्राइब किया है? नो। रेनी डे, बारिश के डे को? नो। समर डे, गर्मी के दिन को? यस। विंडी डे यानी एक ऐसा दिन जिसमें बहुत तेज हवा ही हवा चल रही है, तो ऐसा भी कोई दिन उन्होंने डिस्क्राइब नहीं किया। So option number C, summer day is the right option to this question. Next, what does psalteries of summer refer to? Psalteries of summer ये एक फ्रेज है जो आपकी पोम में दिया हुआ है। तो पूछ रहे हैं ये psalteries of summer refer to यानी कि इसका क्या मीनिंग है। तो सबसे पहले तो मैं आपको सैल्ट्री का मीनिंग बता दूं कि सैल्ट्री क्या होता है। इस तरीके का एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है सैल्ट्री। पी जो है साइलेंट होता है सैल्ट्री में, इसलिए हम पी सैल्ट्री नहीं सैल्ट्री पढ़ रहे हैं। तो ये एक सैल्ट्री है जो एंशंट पुराने ज़माने में जो भजन कीर्तन करने वाले जो लोग होते थे वो इस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करते थे। इसको बोलते हैं सैल्ट्री। जब भी इसका म्यूजिक सुनते थे लोग तो वो उनके कानों को सुकून पहुंचाता था, यानी कि ये इंस्ट्रूमेंट बहुत सुनने में अच्छा लगता था लोगों को। तो सैल्ट्रीज ऑफ समर का मतलब ये है कि समर डे के दिन वो क्या सारी चीज़ें आप उस गार्डन में सुन रहे हो और आपको अच्छी लग रही हैं। तो बेसिकली जो भी आवाज़ें, जो भी साउंड्स आप वहाँ पे सुन रहे हो समर डे वाले दिन गार्डन में या फिर उस फील्ड में खड़े होके, वो सैल्ट्री की तरह काम कर रही है, यानी कि सारे साउंड्स को सैल्ट्री से कंपेयर किया गया है। सो ऑप्शंस है सैल्ट्रीज ऑफ समर का मतलब होता है म्यूजिक ऑफ द सैल्ट्री, इस सैल्ट्री का म्यूजिक। तो इस सैल्ट्री के म्यूजिक की बात नहीं करी गई है, सैल्ट्री के म्यूजिक को कंपेयर किया गया है उन अलग-अलग साउंड से जो वहां पर समर डे के दिन हमें या एमिली डिकिंसन को वहां पर सुनाई दे रही थी। Music of the summer, summer के टाइम जो भी म्यूजिक, जो भी संगीत जैसा आ, निकलने वाला जो म्यूजिक आप सुनते हो, क्या उसे सैल्ट्रीज ऑफ समर कहा गया है? Yes, we can say that कि ये एक आंसर हो सकता है। Music which bring in summer, ऐसा म्यूजिक, ऐसा संगीत जिससे समर आए। तो ऐसा कोई संगीत तो है नहीं कि जिससे समर आएगी। तो समर आने के बाद धूप आने के बाद, सूरज निकलने के बाद जो साउंड, अलग अलग छोटे छोटे इंसेक्ट्स की आवाज़ें, बर्ड्स की आवाज़ें, लीव्स के आपस में टकराने की आवाज़ें, उन सबको सैल्ट्रीज ऑफ समर कहा गया है। Blessings of summer, summer season के आने के बाद हम इंसानों के लिए क्या क्या ब्लेसिंग्स, क्या क्या चीज़ें आशीर्वाद जैसा प्रतीत होती हैं, क्या उनके बारे में बोला गया है? नहीं। क्लियरली इसमें म्यूजिक ऑफ समर की बात करी गई है, यानी कि बर्ड्स का साउंड, लीव्स का आपस में रसलिंग का, टकराने का साउंड, अलग अलग छोटे छोटे इंसेक्ट्स, हनी बी की आवाज़ जो धूप के टाइम पे आती है हमको गार्डन्स में यूजुअली वो। तो म्यूजिक ऑफ द समर को कंपेयर किया गया है सैल्ट्रीज ऑफ समर से। So option number B is the right option to this question. Next, what is the theme of the poem? ये जो पूरी आपकी पोम है ट्रीज, इसकी थीम क्या है? बेसिकली क्या इसमें पूरी पोम में डिस्क्राइब किया गया है? सो ऑप्शन है ब्यूटी ऑफ नेचर, क्या नेचर की ब्यूटी बताई गई है एक समर डे को डिस्क्राइब करते हुए? तो yes we can say that बोला गया है। सेव आवर एनवायरनमेंट, क्या इस तरीके का पोम है कि जिसमें एनवायरनमेंट को बचाओ, पेड़ मत काटो, क्या इस तरीके की बातें कही गई हैं? ऐसा कुछ भी नहीं बताया है पोम में। पोम में तो क्लियरली एक ब्यूटीफुल समर डे को डिस्क्राइब करा गया है, यानी कि नेचर की ब्यूटी, सुंदरता को, कुदरत की सुंदरता को डिस्क्राइब किया गया है। सनशाइन, क्या सनशाइन को बताया गया है? सन की सनशाइन जो धूप है उसको जरूर बताया गया है, लेकिन ये पर्टिकुलरली सिर्फ सनशाइन के ऊपर पोम नहीं थी। जो सनशाइन की बात है वो ब्यूटी ऑफ नेचर में इंक्लूड हो जाती है। जब नेचर की बात करोगे तो आप sunshine, birds, insects, garden, trees सबको इंक्लूड करोगे, लेकिन पर्टिकुलरली सिर्फ सनशाइन की बात नहीं हुई है, सबकी ओवरऑल बात हुई है। Option number D none of these, यानी इनमें से कोई नहीं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्लियरली ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर है, जिसमें ब्यूटी ऑफ नेचर यानी कुदरत की सुंदरता को इस पोम में डिस्क्राइब किया गया है एंड वही हमारी थीम है। Next, what kind of sound does the poetess can hear on a summer day? जब समर डे पे वहां पे उस फील्ड में घूम रही है हमारी poetess Emily Dickinson, what kind of sounds, कौन से काइंड ऑफ साउंड जो है वो सुन पा रही हैं, अलग अलग उनको आवाजें उस फील्ड में से आ रही हैं। तो ऑप्शंस है साउंड्स ऑफ मिनिएचर क्रीचर्स। ये मिनिएचर क्रीचर्स क्या होते हैं? मिनिएचर क्रीचर्स यानी बहुत छोटे छोटे इंसेक्ट्स, जैसे हनी बी, हनी बीज, बग्स, छोटे छोटे ग्रास हॉपर, तो ये सारे मिनिएचर क्रिएचर्स होते हैं। तो जब आप, आपने नोटिस किया होगा कि कभी भी आप इसके गार्डन में जा रहे हो तो आपको हनी बी की आवाज़ आ रही है, बग्स की आवाज़ आ रही है, बहुत हल्की हल्की आवाज़। तो ये जो मिनिएचर क्रिएचर्स का साउंड है, ये एक उनको आवाज़ आ रही थी, यस, इसके बारे में क्लियरली आपकी पोम में मेंशन्ड भी है। Sound of the birds, yes, birds की चॉप करने की जो आवाज़ है वो बिल्कुल आ रही है, वो भी क्लियरली मेंशन्ड है आपकी पोम में। Sound of the leaves when hitting each other, पेड़ की जो पत्तियां हैं, जो डालियां हैं, जो एक दूसरे को हिट कर रही हैं, हवा चल रही होगी हल्की फुल्की तो वो पत्तियां एक दूसरे को हिट कर रही हैं, तो वो जो पेड़ की पत्तियों के सूखी लीव्स के आपस में एक दूसरे को जो टकराने की आवाज़ है वो भी आ रही है यहाँ पे पोएटेस को। तो यस, ये option number D all of the above, ये सारे ऊपर के, तो yes option number D all of the above is the right option to this question. ये सारे साउंड्स हमारी पोएटेस ने उस समर डे पे सुने थे उस फील्ड में। Next, why was sun shown whole at intervals? ये जो सन था, जब वहां पे एमिली डिकिंसन खड़ी हुई थी तो सन उनको होल यानी पूरा, फुल, होल बोले तो फुल, इंटरवल्स में यानी हर थोड़ी थोड़ी देर में दिख रहा था, यानी कि उनको क्लियरली पूरा सन एक साथ वहां पे नहीं दिख रहा था, उनको पूरा सन जो है हर थोड़ी थोड़ी देर में दिख रहा था कि हाँ पहले सन ये रहा, फिर वो बादलों के पीछे छुप जा रहा था, फिर थोड़ा आधा दिख रहा था, फिर पूरा दिख रहा था। तो ये जो सन है ये इंटरवल्स में यानी कि थोड़ी थोड़ी देर में होल पूरा क्यों दिख रहा था, एक बार में ही कंप्लीटली पूरा क्यों नहीं दिख रहा था हमारी पोएटिस को। सो ऑप्शंस हैं because it was a rainy day, क्योंकि वो रेनी डे था, बारिश का मौसम था इसलिए काले बादल छाए हुए थे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं, वो तो समर डे को डिस्क्राइब कर रही थी। Because it was a windy day, क्योंकि बहुत विंडी डे था, बहुत हवा चल रही थी, आसमान साफ नहीं था, क्लियर नहीं था, इस वजह से सन उनको होल यानी पूरा एक बार में नहीं दिख रहा था, तो ऐसा भी नहीं, विंडी डे भी नहीं, वो तो समर डे को डिस्क्राइब कर रही थी, क्लियरली बताया। Because it was a cloudy day, क्योंकि वो क्लाउडी डे था, यानी कि समर डे तो था ही था, लेकिन जो स्काई था, जो आसमान था, पूरा क्लाउड से यानी कि बादलों से ढका हुआ था, तो इस वजह से बादलों के पीछे सन बार बार छुप जा रहा था, फिर आ रहा था, फिर छुप जा रहा था। Not mentioned in the poem, poem में मेंशन्ड ही नहीं है, तो बिल्कुल गलत है ये, बिल्कुल क्लियरली पोम में मेंशन्ड है कि क्योंकि बहुत सारे क्लाउड, बहुत सारे क्लाउड्स जो थे आसमान में छा गए थे, इस वजह से सन हमारी पोएटेस को होल एक बार में नहीं दिख रहा था, इंटरवल्स में दिख रहा था, यानी थोड़ी थोड़ी देर रुक रुक के। So option number C is the right option to this question. Next, except it were a whim of his, what does these lines refer to in the poem? आपकी पोम में एक लाइन, एक फ्रेज ये दिया हुआ है, except it were a whim of his, इस लाइन का क्या रेफरेंस है, यानी कि क्या मीनिंग है। अब ये हिज कौन है इस लाइन में? हिज है सन। हिज किसको बोला गया है यहाँ पे? ये प्रोनाउन यूज करा गया है सन के लिए। विम का मतलब क्या होता है? विम का मतलब होती है जिद। तो यहाँ पे पोम में ये एक्सप्लेन करा गया था इस लाइन में कि पोएटिस को एक बार में पूरा नहीं दिख रहा था सन, क्यों? क्योंकि बहुत सारे बादल छाए हुए थे आसमान में, लेकिन सन जो थोड़ी थोड़ी देर में इंटरवल्स में दिख रहा था वो भी सिर्फ इसीलिए दिख रहा था क्योंकि ये उसकी विम थी, ये सन की जिद थी कि वो बाहर आए। क्यों? क्योंकि सन के बिना ये धरती नहीं चल पाएगी। धरती में ट्रीज को, सबको क्या चाहिए? सनलाइट चाहिए इंसानों को, एनिमल्स को, सबको। तो क्योंकि फलों के बागान जो ऑर्चर्ड्स होते हैं, ये सन की जिद थी कि, कि भाई मैं आऊंगा बाहर तो ही तो ये बागान उगेंगे, इसमें से फल निकलेंगे। ट्रीज को फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के लिए भी सनलाइट की जरूरत पड़ती है। तो इन सारी चीजों की अगर जिद ना होती सन को, सन के अंदर, तो वो बाहर नहीं आता, नहीं तो वो ऐसा लगता है कि हमेशा के लिए अंदर ही छुप जाएगा, इतने सारे बादल थे क्योंकि, ठीक है। तो आंसर है, ऑप्शंस है sun's whim to let the orchards grow, क्योंकि सन की विम थी, उसकी जिद थी कि उसको ऑर्चर्ड्स यानी कि फलों के बागानों को ग्रो करना है, इसीलिए वो बार बार बाहर आ रहा था ताकि उनको सनलाइट पहुंचा सके। यस, बिल्कुल क्लियरली ऐसा मेंशन्ड है आपकी पोम में। Sun's whim to provide sunlight, वो बाहर आ ही इसीलिए रहा था क्योंकि उसकी जिद थी कि उसको वो दुनिया को सनलाइट प्रोवाइड करनी है, क्योंकि सनलाइट के बिना ये दुनिया नहीं चल सकती। Sun's whim to contribute in the process of photosynthesis, ये सन की विम थी, ये जिद थी कि इसको कंट्रीब्यूट करना था प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस में। फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस होती है जिसमें एक प्लांट को अपना खुद का फूड बनाने के लिए एयर, वाटर, सनलाइट की जरूरत पड़ती है। अब एयर वाटर तो मिल जाएगा, सनलाइट नहीं होगी तो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस आगे कैसे बढ़ेगा, खाना कैसे बनेगा, पेड़ हम लोगों के लिए खाना कैसे बनाएंगे। तो ये सन की कहीं ना कहीं जिद थी कि भाई फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के लिए उसको अपनी सनलाइट देनी है, इसीलिए बाहर आ रहा था, नहीं तो बादल तो इतने छाए हुए थे कि वो तो अंदर छुप ही गया था। तो this is also an option. ये option number D all of the above, तो yes option number D all of the above is the right option to this question. यही वो तीनों जिद थी हमारे सन की, नहीं तो वो तो छुपा ही रहता बादलों के पीछे। Next, what is the meaning of the word calyx? आपकी पोम में एक वर्ड यूज किया गया कैलिक्स, इसका मतलब क्या होता है? जब छोटी सी फूल की, फ्लावर की कली होती है तो वो कली को ऊपर से उसकी जो छोटी छोटी ग्रीन कलर की लीव्स होती हैं वो उसको ढक के रखती है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए इट्स ये रोज रोज प्लांट है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, दिस इज रोज, ये पूरा फ्लावर है, ये फ्लावर कंप्लीट फ्लावर है, ठीक। अगर यही एक कोई कली होती, ये कली इस तरीके से बंद होती, ये कली इस तरीके से बंद होती, तो जो ये ग्रीन कलर की कली ढकी हुई है इसको हम बोलते हैं कैलिक्स।
Okay, तो ये होता है calyx and it is a part of your flower. Okay, तो ये कैलिक्स का यहाँ पे क्या मीनिंग बोला गया है? तो कैलिक्स का ये बोला गया है कि समर डे में शायद एमिली डिकिंसन <laughs> वहाँ पर एक फ्लावर देख रही हैं या छोटी सी कली देख रही हैं जो कैलिक्स से ढकी हुई है, यानी कि जब कैलिक्स कटेगा, यानी जब कैलिक्स खुलेगा तो उसमें से एक ब्यूटीफुल फ्लावर ब्लूम होएगा, यानी खिल के बाहर आएगा। तो इस कैलिक्स वर्ड का क्या मतलब है? तो small green leaves that protect a flower before it opens. तो छोटी छोटी ग्रीन लीव्स जो एक फ्लावर को प्रोटेक्ट करके रखती है। अभी फ्लावर जो है खिला नहीं है, ब्लूम नहीं हुआ। ब्लूम होने से पहले यानी खिलने से पहले जब वो कली होती है और कली के ऊपर जो वो ग्रीन कलर की लीव्स होती है जो अंदर पूरे फ्लावर को प्रोटेक्ट करके रखती है, उसे हम कहते हैं calyx. Stem of the flower, flower की जो स्टेम होती है, टहनी, ये पोर्शन, क्या ये कैलिक्स होता है? नहीं, ये तो स्टेम होता है, टहनी होती है। Petals of the flower, flower की पेटल्स, कलियाँ, कलियों को कैलिक्स क्यों बोलेंगे? कलियों को तो पेटल्स बोलते हैं ना, तो ये भी नहीं होगा। नन ऑफ दीज, यानी इनमें से कोई ऑप्शन नहीं, तो ये भी हो नहीं सकता क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. ये जो ग्रीन लीव्स होती है इसी को कैलिक्स कहते हैं। Next, what does the phrase hindered flags refer to from the poem? Poem में एक फ्रेज, एक लाइन में हिंडर्ड फ्लैग्स वर्ड यूज हुआ है, इसके क्या रेफरेंस है, यानी कि what does this refer to, इसका मीनिंग क्या है हिंडर्ड फ्लैग्स का? सो हिंडर्ड फ्लैग का बेसिक मीनिंग ये होता है कि जब एक फ्लैग होता है, जब एक झंडा जो होता है, जब हम फहराते हैं तो वो बिल्कुल खुल जाता है, लेकिन जब उस झंडे को बंद करके रखते हैं, अभी उसको फहराया नहीं गया है, अभी वो झंडा बंद है, तो उस बंद फ्लैग को हिंडर्ड फ्लैग कहते हैं। तो यहाँ पर हिंडर्ड फ्लैग को कंपेयर करा गया है उस कली से जिसका फ्लावर अभी ब्लूम नहीं हुआ है, वो कली है अभी बंद है, जैसे झंडा अभी फहराया नहीं गया वैसे कली अभी खुल के फ्लावर नहीं बनी, अभी अंदर ही है। तो उस हिंडर्ड फ्लैग को कंपेयर करा गया उस कली से जो अभी खुला नहीं है। जैसे ही फ्लैग को फहराएँगे तो वो कितना ब्यूटीफुल दिखेगा, उसी तरह जब फ्लावर भी कली से बाहर निकलेगा, ब्लूम हो जाएगा, तो वो कितना ब्यूटीफुल दिखेगा। तो वहाँ पर जो पोएटेस हैं गार्डन में हिंडर्ड फ्लैग्स की तरह यानी कलियों के फॉर्म में उन छोटी-छोटी फ्लावर्स को देख रही हैं। तो यहाँ हिंडर्ड फ्लैग्स का क्या मतलब है? फ्लैग्स दैट आर हॉइस्टेड, वो फ्लैग्स, वो झंडे जो हॉइस्ट कर दिए गए हैं यानी फहरा दिए गए हैं, बिल्कुल भी नहीं, ये तो एक इनकरेक्ट मीनिंग होगा। Flags that that are not yet hoisted, वो फ्लैग्स जो अभी तक हॉइस्ट नहीं हुए हैं यानी फहराए नहीं गए हैं, तो yes we can say that कि एक आंसर हो सकता है। Flowers that are not yet bloomed, इनको कंपेयर करा गया है उन फ्लावर्स से जो अभी तक ब्लूम नहीं हुए यानी कि खिले नहीं हैं, तो यस बिल्कुल यही कंपैरिजन हमारी पोम में बताया गया है। ये option number D, both B and C, यानी कि बी एंड सी दोनों ही सही है, तो yes option number D is the right option to this question.
Next, how mean to those that see dash delineation of nature's summer day. Complete the sentence from the poem. तो ये जो लाइन है how mean to those who see dash, तो ये जो है ये कुछ लाइंस हैं जो आपकी पोम की लाइंस हैं, तो हमको ये कंप्लीट करना है एंड जो सही आंसर है वो आपका इन चार ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन है। सो, ये जो लाइंस हैं ये आपकी पोम की लास्ट लाइंस हैं जिसमें ये बोला जाता है, सबसे पहले तो आप एक डेलिनिएशन का मतलब समझिए। डेलिनिएशन यानी कि कोई भी डिस्क्रिप्शन जो एक आर्टिस्ट या जो एक पेंटर अपनी पेंटिंग्स में दिखाता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कोई पेंटिंग बनाई, मैं एक पेंटर हूँ, एक आर्टिस्ट हूँ, मैंने एक पेंटिंग बनाई, तो उस पेंटिंग में जो भी चीज़ें मैंने दर्शाई हैं, डिस्क्राइब करी हैं, पब्लिक को या फिर व्यूअर को समझाने की कोशिश करी है, वो डेलिनिएशन होता है। तो यहाँ पे किसी बेसिकली पेंटर का नाम यहाँ पर आएगा जिसके डेलिनिएशन की बात हो रही है, यानी जिसके पेंटिंग्स के डिस्क्रिप्शन की बात हो रही है, और वो हमेशा यूजुअली समर डे या नेचर से रिलेटेड कुछ अपनी पेंटिंग्स बनाता है। ओके, सो ऑप्शन देखते हैं सबसे पहले तो विंसेंट्स, क्या विंसेंट वो पेंटर था? नहीं, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है आपकी पोम में। वैंडीक्स, यस वैंडीक्स वो पेंटर है जिसके बारे में आपकी इस पोम में मेंशन किया गया है। Pablo Picasso's no, Peter Paul's no, इन दोनों के बारे में ही कुछ मेंशन नहीं है आपकी पोम में। That means option number B is the right option to this question. In lines का ये मतलब है कि उन लोगों के साथ कितना मीन, कितना बुरा हो रहा है जो वैंडीक नाम के पेंटर की डेलिनिएशन और पेंटिंग्स देख के ये समझने लगते हैं कि वाह यही नेचर है, नेचर कितना खूबसूरत है, कितनी खूबसूरत पेंटिंग बनाई है। लेकिन उन लोगों के साथ कितना बुरा हो रहा है क्योंकि वो लोग तो लाइव पेंटिंग देख ही नहीं पा रहे या लाइव इस दुनिया को एक गार्डन में या फील्ड में आके देख ही नहीं रहे। अगर वो आएंगे लाइव देखेंगे गार्डन को, इस समर डे को, तो वो फील कर पाएंगे कि ये दुनिया जो रियलिस्टिक दुनिया है, ये जो रियलिस्टिक नेचर है, जो दुनिया नेचर की ब्यूटी है वो कितनी ज़्यादा है इस पेंटिंग से, तो कहीं ज़्यादा है इस नेचर की ब्यूटी। तो यहाँ पर हमारी एमिली डिकिंसन कहती है कि उन लोगों के साथ बहुत बुरा हो रहा है जो ये समझते हैं कि वेंडिक की जो नेचर से रिलेटेड पेंटिंग्स होती हैं वो सबसे अच्छी होती हैं। ऐसा कुछ नहीं होता, एग्जैक्टली जब रियल नेचर को आप अनुभव करते हो, एक्सपीरियंस करते हो, वो ज़्यादा ब्यूटीफुल है। Okay, next, what kind of poetic device is used in the poem? इस पोम में किस तरीके का पोएटिक डिवाइस यूज किया गया है? बेसिकली पोम में अलग अलग पोएटिक डिवाइसेस यूज होते हैं, लेकिन एक कॉमन पोएटिक डिवाइस जो हर जगह पोम में यूज हुआ है वो है इमेजरी। क्या यूज हुआ है? इमेजरी। इमेजरी वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें पोएट यूजुअली इमेजिन करता है चीजों को, कल्पना करता है और समझता है कि अच्छा यहाँ ऐसा हुआ होगा, वैसा होगा। तो काफी पूरी जो पोम है यूजुअली इमेजिनरी है, क्योंकि वो सन को इमेजिन कर रही है कि सन तो ऐसा हो रहा है, हिंडर्ड फ्लैग्स को इमेजिन कर रही है किससे, उन फ्लावर से जो अब तक कली हैं और फ्लावर के फॉर्म में ब्लूम नहीं हुए हैं। तो कहीं ना कहीं पूरी पोम में ओवरऑल इमेजरी यानी इमेजिनेशन काफ़ी यूज हुई है। ऑक्सीमोरॉन, ऑक्सीमोरॉन क्या होता है? जब दो ऑपोजिट वर्ड्स एक साथ यूज होते हैं पोम में, यानी इन एंड आउट, ये इन एंड आउट दोनों क्या है, एक दूसरे से ऑपोजिट है और दोनों साथ में किसी लाइन में फॉर एग्जांपल यूज होने चाहिए। तो ऐसा कोई दो ऑपोजिट वर्ड्स एक साथ यूज नहीं हुए हैं कहीं पोम में। थर्ड है ऑलिट्रेशन। ऑलिट्रेशन वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें एक ही लाइन में जो वर्ड्स दिए हैं उनके फर्स्ट लेटर्स कॉन्सोनेंट वर्ड्स हैं। जैसे वावल्स क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू, ये हमारे वावल्स होते हैं। इनको छोड़ के जितने भी सारे लेटर्स होते हैं जैसे बी सी डी एफ, ये सारे कॉन्सोनेंट्स होते हैं। तो किसी लाइन में जो सारे वर्ड्स यूज हुए हैं या दो वर्ड्स भी आपस में अगर साथ में यूज हुए हैं और उन फर्स्ट वर्ड्स के जो लेटर्स हैं वो कॉन्सोनेंट वर्ड्स हैं, यानी सेम होने चाहिए, इसका भी बी तो इसका भी बी, तो उसे हम ऑलिट्रेशन कहते हैं। तो ऐसा भी कहीं पर भी यूज नहीं हुआ है। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया which is option number A, imagery. Next, which pronouns are used in the poem to refer the sun? पूरी पोम में सन को रेफर करने के लिए यानी सन को दर्शाने के लिए कौन कौन से प्रोनाउंस यूज हुए हैं? तो सबसे पहला प्रोनाउन समझो कि प्रोनाउन क्या होता है। प्रोनाउन वो वर्ड्स होते हैं, वो शब्द होते हैं जो किसी नाउन की जगह पर लगाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला Anisha is a good girl, Anisha is a teacher, Anisha is wearing a black T shirt. तो फर्स्ट लाइन में मैं अनीशा यूज कर लूंगी कि ठीक है Anisha is a good girl, लेकिन मैं बार बार अनीशा अनीशा थोड़ी बोलूंगी। I will say she is a good girl, she is wearing a black T shirt, या her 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 books are so many, she has so many books, कुछ भी। तो ये हर, हर सेल्फ, शी और इट, ये सारी चीजें जो भी होती हैं ये सारे प्रोनाउंस के वर्ड्स होते हैं। तो सन के लिए यहाँ पे कौन से प्रोनाउंस यूज करे गए हैं? तो क्लियरली यहाँ पे हिम यूज हुआ है, यस, हिज भी यूज हुआ है पोम में और हिमसेल्फ भी यूज हुआ है। बेसिकली तीनों ही प्रोनाउंस यूज हुए हैं। That means option number D, all of the above is the right option to this question. Next, when the wind blows what happens to the leaves? Poet जब वहां गार्डन में खड़ी हुई है तो उन्होंने नोटिस किया कि जब विंड ब्लो हो रही है यानी कि जब हवा चल रही है तब लीव्स के साथ या लीव्स को क्या होता है। तो जब वहाँ हल्की फुल्की हवा चल रही थी तो जो लीव्स थी वो आपस में एक दूसरे से टकरा रही थी, जैसे सूखी पत्तियां होती है या फिर जो भी लीव्स वहाँ पे ब्रांच में या फिर ट्री में वहाँ हैंग कर रही है वो एक दूसरे को टकरा रही थी और उनके टकराने की जो साउंड निकलता है वो उनको बहुत अच्छा लगता है। तो ये हो रहा था वहां पे लीव्स के साथ। तो दे फॉल डाउन, लीव्स गिर गई टूट के, नहीं ऐसा तो कुछ नहीं था। दे आर ब्लोन अवे, उड़ के कहीं और चली गई, लीव्स टूटी उड़ के कहीं चली गई, तो ऐसा तो कुछ भी मेंशन नहीं है आपकी पोम में।
They hit and swing with each other, यानी सारी लीव्स आपस में हिट कर रही थी और स्विंग हो रही थी, यानी झूले जैसी पूरी ब्रांच पर झूल रही थी। तो यस, ये बिल्कुल क्लियरली ऐसा मेंशन्ड है आपकी पोम में। They make a rustling sound. Rustling यानी जब दो चीजें आपस में बहुत टकराती तो रसल की आवाज आती है। तो लीव्स की आवाज हल्की फुल्की हो सकती है, लेकिन रसल एक दूसरे से बहुत जोर से टकराए ऐसी कोई साउंड वहां पे नहीं थी। So option number C is the right option to this question. Question. Question number 1. Who is the poet of the poem The Wild Swans at Coole? ये जो हमारी पोम है The Wild Swans at Coole, इसके पोएट कौन है? आपके सामने 4 ऑप्शंस दिए हुए हैं और इनमें से जो करेक्ट ऑप्शन होगा उसे आपको करना है tick mark. So option number A is Kamala Das, B John Milton, C W B Yeats या डी विलियम ब्लेक। तो क्लियरली जब हमने ये पोम कवर करी थी तो हमने पढ़ा था option number C W B Yeats के बारे में और इनके बारे में थरो इंट्रोडक्शन भी हमने कवर किया था। That means option number C is the right option to this question. Next, what is the theme of the poem? ये जो पोम है the wild swans at Coole, इसकी थीम क्या है, यानी किस पर्टिकुलर चीज के ऊपर पूरी पोम रिवॉल्व कर रही है। सो ऑप्शंस हैं ए ह्यूमन लाइफ, यानी इंसानों की लाइफ जो कभी रुकती नहीं है, यानी कि अगर एक इंसान पैदा हुआ है तो वो बड़ा होगा, फिर वो एक अडल्ट होगा, धीरे धीरे उसकी उम्र घटेगी, घटती उम्र के साथ उसकी एनर्जी, लाइफ में उसका एंथुजियाज्म, सब कुछ घटते घटते और फाइनली एंड में उसकी डेथ हो जाएगी। तो बेसिकली ह्यूमन लाइफ इस ग्राफ के साथ शुरू होती है और फिर धीरे धीरे डिक्रीजिंग ऑर्डर में जाती है, क्योंकि इंसान की एनर्जी, हैप्पीनेस, फ्रीडम, एंथुजियाज्म सब उम्र के साथ घटता है। B beauty of nature, nature की ब्यूटी के बारे में यहाँ पे बेसिकली छोटी मोटी नेचर की ब्यूटीफुल चीज़ों को डिस्क्राइब जरूर किया गया है, लेकिन जो पूरी पोम की थीम है वो नेचर की ब्यूटी को नहीं डिस्क्राइब कर रही, वो डिस्क्राइब कर रही है ह्यूमन लाइफ को। क्यों ह्यूमन लाइफ को? क्योंकि क्योंकि जितने भी स्वॉन्स हैं जो वहाँ पे झील के किनारे, लेक के किनारे स्विम कर रहे हैं, तो पोएट जब उनको देखते हैं तो उनको काउंट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है। जितनी स्वॉन्स यानी हंसों के जोड़े हैं सब सब वहाँ पे एनर्जेटिक हैं, एंजॉय कर रहे हैं, कभी हवा में उड़ने लगते हैं, कभी वाटर में वहीं पे स्विमिंग कर रहे हैं, जो उनका मन कर रहा है वो कर रहे हैं। 19 साल बाद, 19 इयर्स बाद जब पोएट वापस उसी झील के किनारे आते हैं तो वो देखते हैं कि उनमें उनकी उम्र कितनी ढल चुकी है, उनमें एनर्जी कितनी कम है, उनमें उनके अंदर वो फ्रीडम नहीं बची कि उनको जहाँ जाना है वो वहाँ जाएं। लेकिन वहीं अगर वो कंपेयर करें खुद को उन स्वॉन्स से, उन हंसों से, तो वो आज भी उतनी ही एनर्जेटिक है, आज भी उतनी ही हैप्पी दिख रही थी पोएट को। So it was all about human life. Animal life, सिर्फ एनिमल्स की जिंदगी के बारे, जिंदगी के बारे में मेंशन किया गया क्या कुछ ऐसा सच? नहीं। सेव वाटर, पानी बचाओ, क्या इसके बारे में कुछ मेंशन करा गया है क्या पोम में? ऐसा कोई सा भी स्लोगन या थीम नहीं मेंशन है। That means option number A is the right option to this question, human life.
Next, which season is mentioned in the beginning of the poem? जब आपकी पोम बिगिन होती है, यानी कि जब आपकी पोम स्टार्ट होती है, स्टार्टिंग में कौन से सीजन को मेंशन किया गया है यहाँ पे? सो ऑप्शंस है A summer season, B autumn season, C winter season या डी रेनी सीजन। तो बिल्कुल क्लियरली ऑटम सीजन को मेंशन करा गया है पोम के स्टार्टिंग में कि, कि ऑटम सीजन वो सीजन होता है जिसको पतझड़ का महीना भी कहते हैं, जिसमें क्या होता है, पेड़ की सारी लीव्स सूख के येलो कलर की हो जाती है और गिर जाती है। तो ये बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया गया है कि जो फॉरेस्ट के जो पाथ है, जो वुडलैंड का जो जंगल का जो रास्ता है, वो बिल्कुल सूखी हुई पत्तियों से ढक गया था। तो वो इसीलिए ढका था क्योंकि वो ऑटम सीजन के बारे में यानी पतझड़ के महीने को डिस्क्राइब कर रहे थे। That means option number B is the right option to this question. Next, under the October twilight the water dash, complete the lines of the poem. आपकी पोम की एक लाइन यहाँ पे गिवन है और आपको बोला गया है कि आपको इस लाइन को कंप्लीट करना है। सबसे पहले तो ट्वाइलाइट का मतलब समझो कि ट्वाइलाइट क्या होता है। जब सूरज ढल जाता है शाम में और उसके बाद अब भी सन के सेट होने के बाद अब भी आसमान हल्का हल्का येलोइश ऑरेंजिश कलर का होता है और अभी अंधेरा नहीं हुआ होता है, तो वो जो लाइट होती है उसे हम ट्वाइलाइट कहते हैं। तो यूजुअली अक्टूबर के महीने की यहाँ पे बात करी गई है कि अक्टूबर का महीना है और ट्वाइलाइट यानी कि उस, अ, लाइट के बारे में मेंशन करा गया है कि जो सूरज के ढलने के बाद हल्की हल्की आसमान में थी। तो कह रहे हैं कि आसमान में वैसी ट्वाइलाइट थी, द वाटर डैश और नीचे वाटर था यानी कि वो लेक था। तो हमने जैसे कि पोम पढ़ी हुई है तो हमें मालूम होना चाहिए कि यहाँ पे क्या आंसर आएगा। फिर भी हम एक बार ऑप्शंस पढ़ते हैं। The water was very cool, पानी बहुत ठंडा था, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है आपकी पोम में। हैड मेनी स्वॉन्स, उसके अंदर बहुत सारी स्वॉन्स थी, ये स्वॉन्स तो थी लेकिन ये लाइन आपकी पोम में नहीं है ऐसी। लुक्ड मिस्टीरियस, पानी बहुत मिस्टीरियस यानी रहस्यमयी दिख रहा था, तो ऐसा कुछ भी मेंशन्ड नहीं है आपकी पोम में। Mirrors a still sky, yes exactly यही वो लाइंस हैं जो आपकी पोम में है कि अक्टूबर ट्वाइलाइट पे, यानी कि वो जो लाइट है आसमान में, उस आसमान की लाइट में जब नीचे पा-, जो पानी है नीचे उस पे वो रिफ्लेक्शन आ रहा है, यानी कि mirrors a still sky, sky बिल्कुल स्टिल है यानी बिल्कुल काम है, बहुत शांत है, हल्की हल्की येलो येलो लाइट्स है और नीचे पानी है और आसमान को मिरर कर रहा है नीचे वाटर, यानी कि आसमान की रिफ्लेक्शन नीचे वाटर में आ रही है। That means option number D is the right option to this question.
Next, how many swans did the poet count? Poet ने दो बार काउंटिंग करी थी सारी स्वॉन्स की जो उधर झील किनारे तैर रही थी। सबसे पहले पोएट ने जब काउंट करी थी सारी स्वॉन्स को तो वो नहीं काउंट कर पाए थे क्योंकि सारी जो स्वॉन्स थी एकदम उड़ उड़ के उनके सर के ऊपर से निकल गई। फिर 19 साल बाद, 19 इयर्स बाद जब पोएट ने पूरी स्वॉन्स काउंट किया, बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करी एक एक स्वॉन को, तो उन्होंने टोटल कितनी स्वॉन्स काउंट करी थी? ऑप्शंस है 49 स्वॉन्स, बी 59 स्वॉन्स, सी 39 स्वॉन्स या डी 79 स्वॉन्स। तो बिल्कुल क्लियरली आपकी पोम में दिया हुआ है कि नाइन, अ, की 59 स्वॉन्स जो है पोएट ने काउंट करी। 9 एंड 50 यानी 9 एंड 50 स्वॉन्स यानी 9 प्लस 50 यानी 59 स्वॉन्स थी। तो option number B is the right option to this question. Next, after how many years did the poet count the swans again? Clearly जैसे मैंने अभी अभी आपको बताया था कि पोएट ने जब पहली बार स्वॉन्स काउंट करी थी तो वो पूरी अपनी काउंटिंग कर नहीं पाए थे क्योंकि स्वॉन्स एकदम उड़ने लग गई, इधर उधर दौड़ने भागने लग गई। लेकिन फिर दोबारा 19 साल बाद यानी 19 इयर्स के बाद उन्होंने अपनी काउंटिंग वापस करी कि मैं पूरी काउंट करूं कितनी स्वॉन्स है। तो जब उन्होंने काउंट की थी सेकेंड टाइम तो नाइनटीन स्व-, अ, 59 स्वॉन्स थी। तो 19 इयर्स बाद उन्होंने सेकेंड टाइम काउंट की थी। सो ऑप्शन है 20 इयर्स, बी 90 इयर्स, 90 साल, नो 90 तो बिल्कुल भी नहीं थी, 10 इयर्स नो, 19 इयर्स यस। तो 19 साल बाद उन्होंने काउंट की थी। So option number D is the right option to this question. Next, was poet successful in counting all the swans in his first attempt? जो हमारे पोएट हैं, जब उन्होंने अपने फर्स्ट अटेम्प्ट यानी पहली बार में जब सारी स्वॉन्स को काउंट करने की कोशिश की थी तो क्या वो सक्सेसफुल थे? क्या वो पहली बार में सारी स्वॉन्स काउंट कर पाए थे? नहीं, वो नहीं कर पाए थे। क्यों? क्योंकि सारी स्वॉन्स जो थी वो एकदम से उठी और उड़ने लग गई, वहीं पे अपने विंग्स को बहुत तेज तेज बीट करने लगी, कुछ आसमान में उड़ने चली गई, तो वो फर्स्ट टाइम में अपने सारी स्वॉन्स को काउंट नहीं कर पाए थे। सो ऑप्शंस हैं यस, नो, मे बी यानी शायद, कांट से यानी कह नहीं सकते। तो बिल्कुल क्लियरली पोम में बोला है पोएट ने कि फर्स्ट टाइम में वो काउंट नहीं कर पाए थे क्योंकि all the swans they mount यानी थोड़े से उठे और उड़ने लग गई, बेल बीटिंग्स करने लग गई थी अपनी विंग्स से। सो आंसर है ऑप्शन नंबर बी नो, यानी कि वो नहीं कर पाए थे पहली बार में। Next, what kind of sound did poet mention for swans? जब पहली बार में पोएट ने अपनी सारी स्वॉन्स को काउंट कर रहे थे तो क्या साउंड पोएट ने मेंशन किया है स्वॉन्स के बारे में कि कैसा साउंड स्वॉन्स जो थी वो निकाल रही थी। सो ऑप्शंस है बेल बीट ऑफ विंग्स, यानी जैसे ही पहली बार 19 साल पहले जब पोएट सारी स्वॉन्स को काउंट कर रहे थे तब वो फटाफट एकदम उठी और बेल बीट ऑफ विंग्स करने लग गई, यानी कि ऐसा लग रहा था अपने सारे विंग्स, अपने पंख को जोर जोर से फड़फड़ाने लग गई, जैसे कि कोई बेल बजना स्टार्ट हो गई हो। तो ये चीज बिल्कुल क्लियरली आपकी पोम में मेंशन्ड है। चॉपिंग साउंड, चॉपिंग साउंड बोला था क्या स्वॉन्स को लेके हमारे पोएट ने? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि चॉप तो बर्ड्स करती हैं, जो छोटी छोटी बर्ड्स आसमान में होती हैं वो चॉप करती है, तो उनका ये साउंड यहाँ पे मेंशन नहीं हुआ है। विस्लिंग साउंड यानी सीटी बजाने वाला साउंड, क्या कुछ ऐसा साउंड मेंशन किया है पोएट ने हमारी स्वॉन्स के लिए? No, not at all. None of the above यानी इनमें से कोई नहीं, तो ये तो बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A, bell beat of wings. Next, why is the poet's heart sore now? अब 19 साल बाद जब पोएट वापस उस झील किनारे, उस लेक के किनारे खड़े हुए हैं, तो पोएट का हार्ट सोर क्यों हो गया है? सोर यानी फिल्ड विथ पेन, यानी पोएट का दिल दर्द से, तकलीफ से, पेन से क्यों भर गया है? सो ऑप्शंस हैं because his counting was incorrect, क्योंकि उन्होंने जो काउंटिंग करी थी पूरी स्वॉन्स की वो इनकरेक्ट थी, यानी कि गलत थी। तो ऐसा तो कुछ नहीं है, उन्होंने बिल्कुल क्लियरली काउंट की थी, 59 काउंट्स, 59 स्वॉन्स थी, बस इसमें दिल में दुख दर्द करने वाली कोई बात ही नहीं थी। Because these swans are energetic and with decreasing age poet has lost his energy, this can be an answer. Poet का दिल बहुत ज़्यादा पेन से इसीलिए भर गया है क्योंकि 19 साल पहले जब पोएट वहाँ खड़े हुए थे तो उन्होंने सारी स्वॉन्स को काउंट किया, वो भी बहुत एंजॉय कर रही थी, खुद भी वो काफ़ी एनर्जेटिक फील कर रहे थे। लेकिन 19 साल बाद उसी झील किनारे जब पोएट वहाँ खड़े हुए तो उन्होंने सारी इस बार स्वॉन्स काउंट तो कर ली, लेकिन उनको ऐसा फील हुआ कि ये जो पोएट, ये जो स्वॉन्स हैं, ये कितनी एनर्जेटिक हैं, जब इनका मन कर रहा है आसमान में उड़ रही हैं, जब मन कर रहा है पानी में स्वे कर रही हैं, इन ये लोग कितनी खुश और कितनी एनर्जेटिक दिख रही हैं। मैं यहाँ 19 साल बाद कितना बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी ढलती उम्र के साथ मेरे अंदर एनर्जी, मेरे अंदर फ्रीडम कहीं भी जाने आने की सब खत्म हो रही है, इसलिए पोएट का दिल जो है सोर हो गया, यानी पेन से भर गया है। Because the swans have left the place, poet इस पोएट का दिल इसलिए दर्द से भर गया है क्योंकि 19 साल बाद जब वो यहाँ आए हैं तो स्वॉन्स ने वो जगह छोड़ के चले गए, यानी जो स्वॉन्स थी उन्होंने अपनी जगह बदल ली। तो ऐसा कुछ था नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था, वो तो आए 19 साल बाद, उन्होंने देखा वहां पे स्वॉन्स थी और उन्होंने इस बार पूरी काउंट भी करी। ऑल ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया which is option number B.
Next, in the wild swans at Cool trod with a lighter tread refers to the time. अब ये जो पोम है आपकी the wild swans at Cool, इसमें एक लाइन है trod with a lighter tread refers to the time, यानी जब ये लाइन यूज हुई है पोम में trod with a lighter tread, तब ये कौन सा समय, कौन सा टाइम, कौन सा वक्त दर्शा रहे हैं हमारे पोएट। तो trod with a lighter tread का मतलब ये होता है कि जब आप ट्रॉड कर रहे हो, यानी कि आप किसी के ऊपर पैर रख के आगे निकल जा रहे हो, ट्रेड कर रहे हो, बेसिकली कहीं ना कहीं लाइटर यानी हल्का सा, लाइटर यानी हल्का सा सामने वाले को कुचल के जैसे चले जाते हो, उसे हम ट्रेड कहते हैं। तो पोएट बेसिकली यहाँ पर उस टाइम को रेफर कर रहे हैं, उस टाइम को दर्शा रहे हैं जब 19 साल पहले वो पहली बार इस झील के किनारे आए थे और यहाँ पे स्वॉन्स काउंट कर रहे थे। और जब उन्होंने अपनी काउंटिंग स्टार्ट करी तब अभी उनकी काउंटिंग खत्म भी नहीं हुई थी और सारी स्वॉन्स उठी और झट अपने विंग्स झटपटाने लगी, उधर उधर व्हीलिंग करने लगी, यानी गोल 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 घूमने लगी, पानी में फड़फड़ाने लगी। तो उनकी काउंटिंग कंप्लीट नहीं हुई। तो बेसिकली ये वो टाइम है पोएट की लाइफ का जब वो काफ़ी यंग थे, काफ़ी एनर्जेटिक थे, उनमें काफ़ी एंथुजियाज्म था, लाइफ को जीने की काफ़ी इच्छा थी। ये वो टाइम दर्शा रहे हैं, तब का टाइम है, क्योंकि तभी तो ये टाइम था जब स्वॉन्स के बारे में ये बात उन्होंने बताई थी कि वो ट्रॉड करके, यानी कि जब मैं अपनी काउंटिंग कंप्लीट भी नहीं करी तो वो, वो सब झटपटाने लगी अपनी विंग्स और मेरे सर के ऊपर ट्रॉड करके, जैसे मेरे सर को लाइट लाइटर फॉर्म में हल्का सा मेरे को जैसे कुचल के मेरे सर के ऊपर से उड़ के निकल गई। तो ये तब का टाइम है जब पोएट काफी यंग थे, काफी एनर्जेटिक थे, ये वो टाइम रेफर हो रहा है। तो ऑप्शंस देखते हैं। When the poet was confined up in his house, ये वो टाइम है जब पोएट अपने घर में कन्फाइंड यानी बंद के अंदर ही एक ही घर में एक ही जगह रहते थे, क्या ये वो टाइम है? नहीं, ये वो टाइम नहीं था और ऐसा कुछ मेंशन भी नहीं है आपकी पोम में। When the poet was young and carefree, जब पोएट काफी यंग थे 19 साल पहले, केयरफ्री यानी दुनिया की कोई चिंता नहीं, कोई फिक्र नहीं, क्या ये वो टाइम है? Yes, we can say that. When the poet's children counted the swans, क्या ये वो टाइम है जब हमारे पोएट के चिल्ड्रन, पोएट के बच्चे स्वॉन्स काउंट कर रहे थे? तो ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है, पोएट के बच्चों के बारे में कुछ मेंशन नहीं है आपकी पोम में। When the swans flew energetically, या ये वो टाइम है जब स्वॉन्स एनर्जेटिकली उड़ के चली गई थी। तो एनर्जेटिकली उड़ी तो थी लेकिन ट्रॉड करके, यानी उनके सर को कुचल के, उनके सर पे जैसे उनको हल्का सा कुचल के निकल गई। तो बेसिकली ये वो टाइम है पोएट की लाइफ का जब वो काफी यंग एंड काफी केयरफ्री थे, उनको कोई फिक्र नहीं थी, काफी यंग और एनर्जेटिक फील करते थे। That means option number B is the right option to this question. Next, who are the two companions of the swans? Swan के दो कंपेनियंस यानी कि फ्रेंड्स कौन है?
कौन सी ऐसी दो चीजें जो स्वान की कंपेनियंस हैं यानी फ्रेंड्स हैं? तो बेसिकली स्वान दो जगह रहती है, एक तो पानी में यानी लेक में या उस स्ट्रीम में रहती है, या उड़ती है कहाँ, एयर में, हवाओं में, आसमान में। तो बेसिकली पोम में बोला गया है कि स्वान के दो कंपेनियंस हैं यानी दो फ्रेंड्स हैं जिनके साथ वो रहती है, या तो पानी यानी वाटर जिसमें वो स्विमिंग करती है, या तो एयर यानी जिस हवा में वो आसमान में उड़ती है। तो दो फ्रेंड्स कौन है उसकी? स्ट्रीम यानी कि रिवर या लेक या वाटर, ये वाटर की बात हो रही है जिसमें वो स्विमिंग करती है, यस। एयर जहां पे वो क्या करती है, फ्लाई करती है जब उसका मन करता है, yes. Both A and B, A and B दोनों, यस, ए एंड बी दोनों की बात हो रही है। डी नोबडी यानी कोई भी नहीं, तो ऐसा तो कोई भी उसका फ्रेंड नहीं है, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है पोम में। तो basically answer is option number C, both A and B, यानी कि स्वान की जो फ्रेंड्स है वो स्ट्रीम एंड एयर दोनों हैं, यानी वो पानी जिसमें वो तैरती है और वो हवा जिसमें वो उड़ती है। इससे क्या दर्शा रहे हैं पोएट, यहाँ पे दर्शा रहे हैं फ्रीडम यानी कि आजादी जो स्वान के पास है कि जब उसका मन करे वो स्ट्रीम में यानी वाटर में स्विम करेगी और जब उसका मर्जी करेगी वो हवा में उड़ेगी। ये फ्रीडम आज 19 साल बाद, क्योंकि ढलती उम्र हो चुकी है, उम्र इतनी बूढ़ी हो गई है पोएट की, ये फ्रीडम अब पोएट के पास नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीजें देख के उनका दिल काफी ज्यादा सोर यानी पेन से भर जाता है। Next, what does rushes mean in the poem? Poem में एक वर्ड यूज हुआ है रशेज, इसका मीनिंग क्या है? तो बेसिकली रशेज जो होती है ना वो पानी के पास या झील के किनारे बड़ी बड़ी ऐसे लॉन्ग ग्रीन कलर की ग्रास होती है। यूजुअली जो स्वॉन्स होते हैं, जो हंस होते हैं, वो इन रशेज में यानी कि इन बड़ी बड़ी घास में अपना घोंसला, अपना नेस्ट बनाते हैं। ओके, तो ये रशेज क्या होता है? ऑप्शंस हैं a type of tall grass that grows near water, एक लंबी सी ग्रास जो वाटर के पास ग्रो होती है, यस। रश का मतलब एक चीज होता है कि रश करो यानी हरी अप, जल्दी करो, लेकिन क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया है, what does rushes mean in the poem. Poem में जो वर्ड रशेज यूज हुआ है, पोम में क्या मीनिंग निकाला गया है उसका हमें वो बताना है। तो हरी अप यानी जल्दी करो, ये भी एक मीनिंग है रशेज का, एक सिनोनिम है रश का, लेकिन पोम में जो रश यूज हुआ है वो ये रश यूज हुआ है, ये रश नहीं हुई। तो रन वेरी फास्ट, जल्दी तेज भागना, तो यस रश करना यानी जल-, जल्दी भागो, ये भी एक सही मीनिंग निकल सकता है, लेकिन पोम के हिसाब से सही नहीं है। नन ऑफ द अबव यानी इनमें से कोई नहीं, तो ये तो ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. Next, what kind of anxiety arises in the poet's mind? Anxiety का मतलब क्या होता है? टेंशन या फिर वरी, किसी चीज की चिंता।
तो क्वेश्चन है कि किस तरीके की एंजाइटी यानी किस तरीके की टेंशन और वरी पोएट के माइंड में अराइज हो रही है यानी कि आ रही है। तो पोएट के माइंड में कहीं ना कहीं ये टेंशन आती है, ये झील के किनारे इतनी ब्यूटीफुल स्वॉन्स को देख के, इतनी नेचर की सुंदरता देख के उनको ऐसा लगता है कि मैं कितना लकी हूँ कि मैं अपनी आंखों के सामने इतने ब्यूटीफुल स्वॉन्स, इन हंसों को देख पा रहा हूँ। क्या कभी ऐसा तो नहीं होगा कि मैं सोकर उठूं और मैं बाहर आके देखूं तो ये स्वॉन्स यहाँ से गायब हो चुकी होंगी, यानी यहाँ से कहीं जाके कहीं और रहने लगे, अपने रहने का जगह, अपना ठिकाना बदल दें, कहीं ऐसा तो नहीं होगा। तो इस तरीके की टेंशन और तकलीफ और वरी जो है वो पोएट के माइंड में आती है। तो आप ऑप्शंस है एंजाइटी ऑफ अप्रोचिंग डेथ, क्या पोएट के मन में ये एंजाइटी, ये टेंशन है कि मैं बूढ़ा हो रहा हूँ तो मेरी डेथ कभी भी अप्रोच हो सकती है, यानी मुझे कभी भी मौत आ सकती है? तो ऐसा तो डर उनको कभी नहीं था। उनको दुख जरूर होता था कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, लेकिन अपनी डेथ आने का उनको कोई डर या टेंशन नहीं था। Anxiety of swans, what if they fly away from here someday? क्या उनको स्वॉन्स की एंजाइटी थी, उसकी टेंशन थी कि क्या कभी ऐसा तो नहीं होगा कि वो किसी दिन समडे यहाँ से फ्लाई अवे यानी उड़ के कहीं और चली जाए, कहीं और रहने लगे और मेरा ये खूबसूरत नज़ारा मुझसे दूर छिन जाए? यस, ये एक टेंशन उनके माइंड में थी। Anxiety of not able to count swans properly, क्या उनके अंदर ये एंजाइटी थी कि मैं पहली बार में स्वॉन्स अच्छे से काउंट नहीं कर पाया? नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, वो तो फन के लिए वहां खड़े होते काउंट कर रहे थे और फिर सेकंड टाइम में तो उन्होंने पूरी 59 स्वॉन्स काउंट भी करी थी। ऑल ऑफ द अबव, सारे ऑप्शंस, तो सारे ऑप्शंस तो हो नहीं सकते क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number B. Next question, since I first made my count, which poetic device is used in the line? ये जो लाइन है ये आपकी पोम में लाइन यूज हुई है, since I first made my count, कि पहली बार जब मैंने अपने, अ, अपना काउंट करने स्टार्ट की थी सारी स्वॉन्स, ये वो लाइन है। इस लाइन में कौन सा पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है? तो ऑप्शंस हैं ऑक्सीमोरॉन। ऑक्सीमोरॉन वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें दो ऑपोजिट वर्ड्स एक साथ एक ही लाइन में आते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोल दिया नियर फार, यानी पास में और दूर, तो नियर एंड फार ये दो ऑपोजिट वर्ड्स हैं जो एक ही लाइन में एक साथ यूज हुए। क्या यहाँ पर कहीं भी आपको, अ, ऐसा दिखाई दे रहा है कि दो ऑपोजिट वर्ड्स एक साथ यूज हुए? नहीं हुए। दैट मीन्स ऑक्सीमोरॉन नाम का ये, अ, लिटरेरी डिवाइस, पोएटिक डिवाइस यहाँ यूज नहीं हुआ है। ऑप्शन नंबर बी है हाइपरबोल। हाइपरबोल का मतलब होता है एग्जैजरेशन, यानी कोई चीज बढ़ा चढ़ा के बोलना। जब किसी लाइन में आप कोई चीज बहुत बढ़ा चढ़ा के बोलते हो किसी नॉर्मल सी चीज के बारे में, तो यानी कि आप उस लाइन को एग्जैजरेट कर रहे हो ताकि उस लाइन की इंपॉर्टेंस दिखे कि ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आपने इसमें बहुत बढ़ा चढ़ा के बोला है। अब इसमें सिंपल ये लिखा है कि since I made my first, since I first made my count, यानी पहली बार जब मैंने काउंट की थी 19 साल पहले, वो swans. तो इसमें कोई बढ़ा चढ़ा के वाली तो बात है नहीं, दैट मीन्स हाइपरबोल नाम का भी यहाँ पर पोएटिक डिवाइस यूज नहीं हुआ है। सी है ऑलिट्रेशन। ऑलिट्रेशन वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें फॉर एग्जाम्पल जैसे वावल्स होते हैं तो ए ई आई ओ यू ये सारे होते हैं वावल्स। इन पांच वावल्स को छोड़ के जितने भी लेटर्स होते हैं जैसे B C D F G, ये सारे होते हैं कॉन्सोनेंट्स। जब किसी एक लाइन में दो शब्द या दो से ज्यादा शब्द एक साथ हैं और उनके पहले लेटर कॉन्सोनेंट साउंड के हैं तो दैट मीन्स उस लाइन में ऑलिट्रेशन नाम का पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। तो हम चेक करते हैं इस लाइन में, तो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि मेड माई, मेड माई, ये दो ऐसे शब्द साथ में लिखे गए हैं जिनके पहले लेटर्स हैं एम, ये रहा एम और यहाँ भी ये रहा एम, और दोनों ही क्या है, कॉन्सोनेंट साउंड है। दैट मीन्स इस लाइन में ऑलिट्रेशन यूज करा गया है। Option number D personification. Personification वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें एक नॉन लिविंग थिंग को आप कनेक्ट करते हो किसी ह्यूमन क्वालिटी से। तो आई डोंट थिंक सो कि इस लाइन में कुछ भी नॉन लिविंग चीज को कंपेयर कर रहे हैं, करा है हमने किसी ह्यूमन बीइंग की क्वालिटी से। यहाँ तो सिंपल लिखा है कि जब पहली बार मैंने काउंट की थी वो स्वॉन्स, तो पर्सोनिफिकेशन भी यहाँ पे यूज नहीं हुआ है। That means option number C alliteration is the right option to this question. Question number one, who is the poet of the poem time and time again? ये जो आपकी पोम है टाइम एंड टाइम अगेन, इसके पोएट कौन है, किसने ये पोम लिखी है? आपके सामने फोर ऑप्शंस गिवन है एंड जो करेक्ट ऑप्शन होगा उसको करना है आपको tick mark. So option number A John Milton, option B Emily Dickinson, option C A K Ramanujan या option number D Kamala Das. So so, हमने बिल्कुल क्लियरली पढ़ा था जब हमने ये पोम पढ़ी थी और बुक में भी क्लियरली गिवन है कि option number C A K Ramanujan इस पोम के पोएट हैं। So option number C is the right option to this question. Next question, in the beginning of the poem poet wants the readers to listen to the dash. Question का मीनिंग है कि जब पोम की बिगिनिंग होती है, जब पोम की शुरुआत होती है, कि पोएट क्या चाहते हैं हम रीडर्स को, कि हम किस बारे में सुने, किस चीज को हम सुने। सो ऑप्शंस हैं, option number A clock towers, option number B bells, option C birds या option D none of the above, यानी इनमें से कोई भी नहीं। क्लॉक टावर्स यानी कि वो टावर्स जिनको हम हिंदी में घंटा घर भी बोलते हैं, यानी कि जो बड़े बड़े टावर्स होते हैं उसमें ये पब्लिक टावर्स होते हैं और इसमें बड़ी बड़े घड़ियां बनी रहती है और हर आधे घंटे में जो ये क्लॉक टावर होता है ये एक बीप देता है, यानी कि एक साउंड प्रोड्यूस करता है, और हर वन आवर कंप्लीट होने पर एक बड़ा साउंड प्रोड्यूस करता है जब पूरा वन आवर कंप्लीट हो जाता है। तो that is a clock tower. Bells यानी कि घंटियां, ओके, बर्ड्स यानी कि एवरीबॉडी नो चिड़िया, नन ऑफ द अबव यानी इनमें से कोई नहीं। तो क्लियरली जब हमने पोम पढ़ी थी और बिगनिंग में स्टार्टिंग की लाइंस यही है कि listen to the clock towers, तो पोएट हमसे कहते हैं कि इन क्लॉक टावर्स की अलग अलग आवाज़ों को सुनो जो हर आधे घंटे में और हर एक घंटे में साउंड प्रोड्यूस करता है, यानी कि उसमें से जो बीप की साउंड आती है, यानी कि जो टिंग करके ऐसे आवाज़ आती है, उसको सुनो और ध्यान से सुनो। So option number A clock towers is the right option to this question. Next question. The sound from different clock towers is slightly different from each other. Why? अब हर शहर में कोई एक क्लॉक टावर तो होता नहीं है, हर एरिया में या हर ट्रैफिक सिग्नल पर आपको एक बड़ा सा क्लॉक टावर दिखेगा। तो पोएट कहते हैं कि डिफरेंट क्लॉक टावर्स, जो अलग अलग क्लॉक टावर्स होते हैं किसी भी शहर में, उसमें से जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, जो हर आधे घंटे और एक घंटे बाद जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है वो डिफरेंट क्यों है ईच अदर से, यानी कि हर क्लॉक टावर में से अलग साउंड, थोड़ा सा डिफरेंट साउंड क्यों आ रहा है, सब क्लॉक टावर्स में से सेम साउंड क्यों नहीं आ रहा है। सो ऑप्शंस हैं because there may be some mistake out of alloy, हो सकता है कि एलॉय में कोई मिस्टेक हो गई हो। अब ये एलॉय क्या है? एलॉय जो होता है वो एक मेटल होता है, ये वो मेटल होता है जो कोई भी दो मेटल से मिलके बनता है। ओके, कोई भी दो मेटल जब हम मिक्स करते हैं तो उसमें अगर कोई नया मेटल बनता है तो उसको हम कहते हैं एलॉय। तो ऑथर कह रहे हैं कि ऑब्वियसली ये जो क्लॉक टावर है पूरा ये मेटल से बना हुआ है, एलॉयज यानी अलग अलग मेटल से मिलके बना हुआ है, तो हो सकता है कि कुछ मिस्टेक बनाते वक्त कुछ मिस्टेक, कुछ गलती हो गई होगी, जिस वजह से एलॉय की इस गलती की वजह से हर क्लॉक टावर में से कुछ डिफरेंट साउंड आ रहा है। Option number B, because the gongs are deeper और लाइटर इन इट्स ब्रॉन्ज। अब ब्रॉन्ज क्या है? तो ब्रॉन्ज एक तरीके का मेटल है, और कौन सा मेटल है? ये है एलॉय। जिस एलॉय मेटल की बात हो रही है पोम में वो है ब्रॉन्ज। अब ब्रॉन्ज एक तरीके का मेटल है जो दो मेटल्स को मिलके बनता है, और कौन से दो मेटल्स को मिलके बनता है? कॉपर और टिन। इन दो मेटल्स को मिलके बनता है ब्रॉन्ज। तो ब्रॉन्ज मेटल से ये क्लॉक टावर्स बने हुए हैं, और वो बोल रहे हैं कि हो सकता है कि जो गोंग्स है, जो जिनको हिंदी में बोलते हैं कि जो घंटे बने हुए हैं इन, इन घंटा घरों के, इन क्लॉक टावर्स के, वो डीपर या लाइटर है, यानी कि बहुत हैवी है या तो अपने कॉम्पोजिशन में, या लाइट यानी काफ़ी कम वजन के हैं अपने कॉम्पोजिशन में। तो हो सकता है इस वजह से अलग अलग क्लॉक टावर्स में से अलग अलग साउंड स्लाइटली डिफरेंट आता है। Option number C, because makers hands were shaking. Maker कौन है? जो ये क्लॉक टावर का मेकर है, जिसने ये क्लॉक टावर मेक करी यानी कि बनाई है। तो हो सकता है कि जो क्लॉक टावर के का जो मेकर है, जिसने ये बनाई है क्लॉक टावर, बनाते वक्त उसके हाथ शेक कर रहे हों यानी कि कांप रहे हों, इस वजह से क्लॉक टावर्स अलग-अलग तरीके से बन गए और उनमें से हर क्लॉक टावर में से एक डिफरेंट साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी है ऑल ऑफ द अबव, यानी कि ये सारे ही options. So according to the poem और जिस तरीके से हमने पढ़ा हुआ है, हमें क्लियरली पता है कि सारे options option number A B C are correct और एग्जैक्टली यही पोम में गिवन भी है और यही तीन रीजंस भी पोम में गिवन है कि क्यों हर क्लॉक टावर में से अलग-अलग साउंड आ रहा है। तो ये तीन रीजंस दिए हुए हैं या ये तीन अनुमान लगाए हुए हैं पोम में कि हो सकता है इन तीन वजह से हर क्लॉक टावर में से अलग-अलग साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। तो yes, option number D all of the above is the right option to this question. Next, who are the donors of the clock towers? In clock towers के, इन घंटा घरों के डोनर्स कौन है? अब who are the donors? अब डोनर यानी वो इंसान जो कुछ डोनेट करता है, यानी जो कुछ चैरिटी में कुछ दान देता है। यूजुअली ये जो हर शहर में बड़े-बड़े क्लॉक टावर्स होते हैं, ये गवर्नमेंट नहीं बनवाती, इनके डोनर्स बनवाते हैं, यानी कि कुछ बड़े पॉलिटिशियंस होते हैं या कुछ रिलीजियस लोग होते हैं या कुछ मंदिर के पुजारी होते हैं, ये सब मिलके भाई इनकी हो सकता है जिद होती है या इनका होता है कि चलो हम, हम इस क्लॉक टावर के लिए पैसे देंगे तो हमारा नाम बढ़ेगा सोसाइटी में, सोसाइटी में सब हमें जानेंगे, तो इस वजह से ये लोग डोनेशंस देते हैं। तो बेसिकली बड़े-बड़े लोग होते हैं, है ना, जो ये इन क्लॉक टावर्स के लिए डोनेशंस देते हैं। तो इसके ऑप्शंस क्या दिए? Option number A religious people, बहुत सारे रिलीजियस लोग, कोई रिलीजियस समुदाय या कोई कम्युनिटी से जुड़े हुए लोग, या सब मंदिर के, अ, प्रीस्ट, पुजारी, ये सब मिलके। पॉलिटिशियंस, बड़े-बड़े नेता, मंत्री, दिग्गज लोग जो सोचते हैं कि हाँ ये क्लॉक टावर हमारे, न, हम दान देंगे, इसके लिए हम डोनेशन देंगे, आप क्लॉक टावर बनाइए और उस पर बड़ा-बड़ा हमारा नाम आना चाहिए ताकि जब भी लोग इसको देखेंगे तो हमारे नाम से इसको याद करें। तो बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस इस रीजन से भी, अ, हम, अ, क्लॉक टावर के लिए डोनेशन देते हैं। Option number C both A and B, यानी option number A and option number B दोनों, या ऑप्शन नंबर डी नोबडी, कोई भी, कोई भी डोनर नहीं है, कोई भी नहीं है इस क्लॉक टावर का डोनर। तो ऐसा नहीं होता, कोई ना कोई डोनर्स तो या ग्रुप ऑफ डोनर्स तो रहते ही हैं क्लॉक टावर्स के लिए। So as per the poem religious people and politicians दोनों are the right options. That means option number C both A and B is the right option to this question. Next question, What signals are these clock towers trying to give to different communities of the society? अब हमारी सोसाइटी में डिफरेंट कम्युनिटीज़ रहती हैं, यानी कि ऐसा तो नहीं कि सिर्फ हिंदू रहते हैं या सिर्फ मुस्लिम्स या सिर्फ क्रिश्चियंस रहते हैं, ऐसा तो है नहीं। इस सोसाइटी में अलग-अलग कम्युनिटी के लोग रहते हैं, मिक्स, यानी हिंदू, मुस्लिम, पंजाबीज, क्रिश्चियंस, जैन, एवरीबडी। तो ये जो क्लॉक टावर है और इन अलग-अलग क्लॉक टावर्स में जो अलग-अलग साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, पोएट कहते हैं कि ये क्लॉक टावर्स का जो अलग-अलग साउंड है ये कहीं ना कहीं एक सिग्नल दे रहा है, एक, एक, एक संकेत दे रहा है हमारी सोसाइटी के अलग-अलग कम्युनिटी के लोगों को कि आपस में ब्रदरहुड में रहो, भाईचारे से रहो, लड़ाई मत करो, रायट्स यानी दंगे मत करो। तो ये सारे सिग्नल्स एक क्लॉक टावर जो है वो हमारी सोसाइटी के अलग-अलग कम्युनिटीज को देता है। तो अब ऑप्शंस देते हैं, देखते हैं। Option A, to stay in harmony amongst each other, आपस में हार्मनी यानी प्यार से, भाईचारे से रहो। Not to quarrel and do not do riots, not to quarrel, quarrel मत करो यानी कि फाइट, क्वारल का मतलब होता है फाइट, लड़ाई, कि भाई आपस में क्वारल मत करो, लड़ाई मत करो, और कोई रायट्स यानी जिसको हिंदी में हम कहते हैं दंगे, दंगे मत करो। Option number C, to maintain brotherhood in the society, society में एक ब्रदरहुड यानी भाईचारे से रहिए, आपस में सब भाई बन के रहिए। ये option number D, all of the above, ये सारे ही ऑप्शंस। तो जिस तरीके से हमने पोम पढ़ी है, हमने क्लियरली ये चीज समझा था कि जो क्लॉक टावर्स होते हैं ये हर एक कम्युनिटी जो है सोसाइटी में उसको ये संकेत दे रही है कि भाई आपस में हार्मनी में रहो, आपस में क्वारल मत करो, राइट्स यानी दंगे मत करो, और ब्रदरहुड यानी भाईचारे से रहो, which means option number D, all of the above is the right option to this question. Next, is there any specific reason for fighting among these different communities? ये जो डिफरेंट कम्युनिटीज हैं, जो अलग-अलग रिलीजन के लोग यहाँ रहते हैं इन सोसाइटी में, जैसे हिंदू, मुस्लिम, पंजाबी, जैन, क्रिश्चियन, जो भी सब रहते हैं, क्या इनका कोई फाइट करने का, आपस में लड़ाई करने का कोई स्पेसिफिक रीजन है, कोई स्पेसिफिक वजह है? तो एज पर दी पोम मुझे लगता है कि कोई स्पेसिफिक वजह नहीं है, मतलब ये लोग बस एक दूसरे से नफरत करते हैं और इन ये लोग का लड़ाई का कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है। अगर दो लोगों की सड़क के पीछे किसी भी टॉपिक पे लड़ाई हो रही हो, फॉर एग्जांपल पार्किंग की बात पे अगर दो लोगों की लड़ाई हो रही हो, तो सडनली वो लड़ाई कन्वर्ट हो जाती है किसी रिलीजियस लड़ाई में, क्योंकि वो दो लोग दो अलग-अलग रिलीजन के हैं तो उनकी लड़ाई जो है एक रिलीजियस लड़ाई में कन्वर्ट हो जाती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है, बस इन लोगों को शायद एक दूसरे से हेट्रेड है शायद, जिस वजह से ये सब हो रहा है। और आपकी पोम में भी क्लियरली ऐसा ही मेंशन्ड है। सो ऑप्शंस हैं येस कि हाँ कोई स्पेसिफिक रीजन है इनके बीच लड़ाई का, ऑप्शन बी नो कि नहीं कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है, ऑप्शन सी मे बी हो सकता है शायद कोई हो, या ऑप्शन डी कांट से कह नहीं सकते कुछ। So as per the poem option number B no, यानी no there is no specific reason for fighting among these different communities of the society. कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है। तो पोम के according option number B is the right option to this question. Next question. One day you look up and see one of them eyeless, silent, a zigzag sky showing. Who will be eyeless in the above lines? अब ये जो लाइन गिवन है यहाँ से लेके पूरी यहाँ तक, ये जो लाइंस हैं ये आपकी पोम की लाइंस हैं और इसमें बोला गया है कि एक दिन आप ऊपर देखेंगे और देखेंगे कि इनमें से कोई एक आईलेस हो जाएगा, यानी किसी एक की आंख नहीं होगी, कोई साइलेंट हो जाएगा यानी बिल्कुल चुप हो जाएगा, और इसके थ्रू जिस भी चीज़ की यहाँ बात हो रही है उसके थ्रू एक जिग जैग स्काई दिखेगा, यानी आधा अधूरा पार्ट्स में स्काई दिखेगा। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है who will be eyeless in the above lines, in lines में आईलेस कौन है, यानी किसके बारे में बोला जा रहा है कि उसकी आंख चली गई। तो यहाँ पर क्लॉक टावर्स की बात हो रही है, वो क्लॉक टावर्स जो शायद दंगों में डिस्ट्रॉय कर दिए हैं अलग-अलग कम्युनिटी के लोगों में, लोगों ने, और बर्बाद कर दिए हैं बड़े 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 टॉल क्लॉक टावर्स। तो जब वो टूटे हुए बर्बाद क्लॉक टावर्स को आप ऊपर की तरफ देखते हो तो एक दिन आप देखोगे कि लड़ाई के बाद, दंगे के बाद वो आईलेस हो गए, यानी कि उसकी जो हैंड्स हैं, जो, जो हाथ हैं घड़ी के, वो टूट गए हैं, उसके नंबर्स टूट गए हैं, वो साइलेंट हो गई है क्लॉक टावर, यानी कि क्योंकि वो टूट गई है, बर्बाद हो गई है, वो साइलेंट हो गई है, यानी चलना बंद हो गई है। और वो पार्ट्स में टूटी हुई है, कहीं से आधी टूटी हुई है, कहीं से गिरी हुई है, क्योंकि दंगे में पूरी बर्बाद कर दी है अलग-अलग कम्युनिटी के लोगों ने, तो उसके थ्रू कहीं ना कहीं स्काई दिख रहा है। तो ऐसा जिगजैग पैटर्न स्काई का आप देख पा रहे हो उस टूटे हुए क्लॉक टावर के बीच में। तो यहाँ पर जो आईलेस है वो क्लॉक टावर के लिए बोला गया है। सो ऑप्शन है, option number A clock tower, जो कि फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें हमारा आंसर मिल गया है। दूसरे ऑप्शन देखते हैं, पीपल फ्रॉम डिफरेंट कम्युनिटीज, क्या अलग-अलग कम्युनिटी के लोगों के बारे में बोला जा रहा है कि उनकी आईलेस हो गई, आंख चले गए? नो, इन लोगों की वजह से तो रायट हुए हैं, यानी दंगे हुए हैं, जिसकी वजह से क्लॉक टावर्स टूटते हैं और सोसाइटी में डिस्ट्रक्शन होता है। पुलिस, क्या पुलिस के बात, बारे में बात हो रही है? नहीं, पुलिस तो जब दंगे हो जाते हैं उसके बाद पुलिस आती है और फिर पूरा माहौल शांत करने की कोशिश करती है। Option number D none of the above, यानी इनमें से कोई नहीं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है, which is option number A, clock towers. Next question, according to the poem what happens after a riot gets over? According to the, to the poem, यानी कि जब पोम हमने पढ़ी थी उसमें हमने ये पढ़ा था कि what happens, यानी क्या होता है जब कोई रायट गेट्स ओवर। रायट यानी जिसको हिंदी में हम कहते हैं दंगे, और ये कौन करता है दंगे, लड़ाई झगड़े? ये सोसाइटी के अलग-अलग कम्युनिटीज ही करती हैं आपस में।
तो ये पोम के अकॉर्डिंग जब कोई दंगा खत्म हो जाता है, जब लड़ाई झगड़ा डिस्ट्रक्शन सब खत्म हो जाता है, तो उसके बाद क्या होता है? तो ऑप्शंस है अ पीस मार्च। लोग यूजुअली जब दंगा खत्म होता है, बहुत सारे लोगों की इसमें डेथ भी हो जाती है, लोग मर जाते हैं, तो उसके बाद एक पीस मार्च होता है, यानी कि एक, एक शांति यात्रा पीस मार्च, जिसमें लोग कैंडल मार्च लेके निकलते हैं या फिर चुपचाप बस एक शांति दूत बन के एक मार्च निकालते हैं। क्या ऐसा होता है? Option B, different communities settle down peacefully. जो डिफरेंट कम्युनिटीज पहले लड़ाई कर रही थी वो अब सेटल डाउन हो गई हैं, यानी कि आपस में उन्होंने सेटल कर लिया है और अब पीसफुली शांति से रह रही है। तो ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता, कभी भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये लोग किसी न किसी, अ, बेतुके टॉपिक पे वापस, जिसका कोई मतलब ही नहीं होता, वापस लड़ाई स्टार्ट कर देते हैं और दंगा स्टार्ट कर देते हैं। अब peace march like a time bomb, यानी कि एक पीस मार्च तो होती ही है दंगे के बाद, लेकिन वो कैसी होती है? Like a time bomb. Time bomb कैसा होता है? जैसे फटता है एकदम। तो पोम में हमने क्लियरली ये चीज़ पढ़ी थी कि एक पीस मार्च होती है जब दंगे खत्म होते हैं, और उसके बाद जब पीस मार्च में अलग-अलग कम्युनिटी के लोग मार्च करते हैं, यानी कि वो चलते हैं, शांति यात्रा निकालते हैं, तो उसमें सडनली वो पीस मार्च एक टाइम बॉम्ब में कन्वर्ट हो जाती है, यानी कि फिर लोग उस पीस मार्च के अंदर, जिसमें ऑलरेडी इतना दंगा हुआ है जिस वजह से वो पीस मार्च होती है, फिर उसी पीस मार्च के अंदर ही क्या करते हैं लोग आपस में लड़ने लगते हैं और वहां पे एक टाइम, टाइम बॉम्ब जैसे फटते हैं आपस में एक दूसरे के ऊपर और एक नया दंगा स्टार्ट कर देते हैं। तो ये चीज़ एग्जैक्टली हमने पढ़ी थी कि पीस मार्च तो होती है लेकिन वो टाइम बॉम्ब जैसी होती है कि यानी कोई मतलब नहीं होता, दंगा हो गया, पीस मार्च हो रही है, फिर उसके अंदर एक टाइम बॉम्ब जैसे कोई नई लड़ाई आप स्टार्ट कर देते हो। Option number D, situation improves. तो सिचुएशन तो कोई इंप्रूव नहीं होती क्योंकि पीस मार्च होने के बाद एक नया टाइम बॉम्ब, फिर टाइम बॉम्ब जैसे, अ, लड़ने लगते हैं वो लोग आपस में, तो सिचुएशन तो इंप्रूव होती नहीं बल्कि और वर्स हो जाती है। So option number C is the right option to this question according to the poem. Next question, a precise act of nature, what does these lines refer to? ये जो लाइन है a precise act of nature, ये लाइन आपकी पोम में से है। वो पूछ रहे हैं कि इस लाइंस का मतलब क्या है। नेचर क्या होता है? नेचर यानी हमारी कुदरत, ओके, और प्रिसाइज का मतलब होता है बिल्कुल क्लियर, कोई ऐसी चीज जो क्लियरली बता दी गई है उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो जब नेचर एक्ट करता है, यानी इन सब, अ, सोसाइटी वालों ने जब डिस्ट्रक्शन कर लिया, दंगे कर लिए, लड़ाई झगड़े, इतना डिस्ट्रक्शन कर दिया है ह्यूमन काइंड का, मैन काइंड का और सारी प्रॉपर्टी का इस दुनिया का, तो नेचर अपने ऊपर आती है। फिर नेचर कहती है कि मैं तुम लोगों को इन क्लॉक टावर्स के थ्रू या इन चीज अलग-अलग चीज़ों के थ्रू बार-बार सिग्नल देने की कोशिश कर रही हूँ, कि आपस में शांति से रहो, भाईचारे से रहो, लेकिन लोग तुम लोग समझ ही नहीं रहे हो, इसलिए नेचर बोलते हैं, अगर हिंदी में बोले तो अपनी औकात पे आ जाएगी वो, और वो लिटरली प्रिसाइज एक्ट करेगी, यानी क्लियर एक्ट करेगी, अपना अपना एक्शन का समय दिखा देगी, यानी नेचर किसी को स्पेयर नहीं करेगी, नेचर किसी को छोड़ेगी नहीं। नेचर जो है वो बेसिकली आपको एक ना एक दिन सबक ज़रूर सिखाएगी, यानी प्रिसाइज एक्ट ऑफ नेचर, क्योंकि नेचर सबसे ज़्यादा पावरफुल है। हम इंसानों को लगता है कि हम कुछ भी कर सकते हैं और हम इस धरती को, इस धरती माँ को, इस मदर अर्थ को कितना भी हो तो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, बट ऐसा नहीं है। यानी कि सहन कर करके चीज़ें ले लेके फाइनली नेचर जो है अपना रूप दिखाती है, यानी अपना प्रिसाइज एक्ट, अपना क्लियर एक्ट दिखाती है कि देखो मैं सबसे ज़्यादा पावरफुल हूँ, एक ही बार में अर्थक्वेक आ जाएगा, एक ही बार में फ्लड आ जाएगा, सब कुछ खत्म। हम इंसानों का जितनी पावर और जितना घमंड, प्राउड, गुरूर है कि हम सबसे पावरफुल हैं, वो सब एक बार में खत्म। नेचर अगर एक बार अपने ऊपर आ गई तो हम सब कुछ नहीं कर सकते। इसीलिए बार बार नेचर हमको सिग्नल्स देने की कोशिश करती है अलग अलग चीज़ों के थ्रू कि शांति में रहो, आपस में सही से रहो, पीसफुली रहो, इस अर्थ को और उसके रिसोर्सेज को अच्छे से यूटिलाइज करो, वेस्ट मत करो। तो इन इन लाइंस का प्रिसाइज एक्ट ऑफ नेचर, इसका क्या मतलब है? तो ऑप्शंस देखते हैं। Nature has no role in these riots. ये जो रायट्स कर रहे हैं हम लोग, ये जो दंगे लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, नेचर का इसमें कोई रोल नहीं है। नेचर नहीं कह रही कि आपस में लड़ाई करो, नेचर ने तो ब्यूटीफुल अर्थ आपको दिया था और आपको इस दुनिया में भेजा। अब आपने आपस में अलग अलग कम्युनिटीज में खुद को सेग्रीगेट किया, डिवाइड किया और अब आप रायट्स यानी दंगे कर रहे हो, तो नेचर का इसमें कोई रोल नहीं है। तो ये एक सही ऑप्शन है as per the poem. Nature alone can bring darkness in the lives of the people. अगर लोग बहुत ज़्यादा बर्बादी क्रिएट कर रहे हैं इस दुनिया में, तो नेचर अलोन यानी ये जो कुदरत अकेले ही लोगों की लाइफ्स में, लोगों की ज़िंदगी में डार्कनेस यानी अंधेरा ला सकती है, इतनी ताकत रख सकती है, यानी कि सब कुछ खत्म कर देगी, लोगों की लाइफ एक बार में खत्म, डार्कनेस आ गई यानी अंधेरा छा गया लोगों की लाइफ में। तो this is also correct as per the poem, क्योंकि नेचर सबसे ज़्यादा पावरफुल है, नेचर के आगे कोई नहीं टिक सकता। Nature is the most powerful than any other power of the riots, यानी कि इन दंगों की पावर हम इंसानों की पावर से भी कई ज़्यादा नेचर जो है वो मोस्ट पावरफुल है, यानी कि हर चीज़ से जो कुदरत है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है। तो this is also a right option. Option number D all of the above, यानी सारे options which is right option, that means option number D is the right option, क्योंकि ए बी सी तीनों ही करेक्ट ऑप्शंस हैं इस लाइन के मीनिंग को लेके। Next question, who is the utmost powerful? Utmost यानी कौन सबसे ज्यादा पावरफुल है इस पूरी दुनिया में? तो ऑप्शंस हैं पीपल फ्रॉम डिफरेंट कम्युनिटीज, अलग अलग कम्युनिटीज के जो लोग हैं, हिंदू, मुस्लिम, पंजाबी, क्रिश्चियन, क्या ये लोग सब आपस में सबसे ज्यादा पावरफुल है? नो, नेचर सबसे ज्यादा पावरफुल है, नेचर के आगे किसी की नहीं टिकती। Donors of the clock towers, क्या वो बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, दिग्गज, रिलीजियस लोग पावरफुल हैं जिन्होंने क्लॉक टावर बनने के लिए कुछ डोनेशंस दिए थे? नहीं।
वो भी पावरफुल नहीं है, वो दिग्गज पॉलिटिशियंस भी पावरफुल नहीं है, नेचर के आगे कोई नहीं टिक सकता। Option C nature, yes nature सबसे ज़्यादा पावरफुल है, नेचर चाहे तो एक ही बार में सब खत्म कर सकती है। ऑप्शन नंबर डी पॉलिटिशियंस, क्या बड़े बड़े मिनिस्टर्स पॉलिटिशियंस पावरफुल हैं? ये लोग सब पावरफुल होंगे लेकिन सब अपने अपने घरों में रहे क्योंकि नेचर किसी के आगे नहीं रुकता। आपने नेचर को अगर चैलेंज किया तो नेचर एक ही बार में सब खत्म कर देगी। So option number C nature is the right option to this question. Next, what is the poem all about? ये जो पोम है time and time again, what is it all about? ये बेसिकली किस बारे में है ये पूरी पोम? तो ऑप्शंस है all the situations of the world will change with time, यानी कि वर्ल्ड में जितनी भी सिचुएशंस हैं, आपस में लड़ाई झगड़े, राइट्स की, दंगों की, आपस में नफरत की, ये सारी जो सिचुएशंस हैं इट विल चेंज, ये सब बदलेंगी लेकिन विथ टाइम, यानी कि वक्त आने पे, टाइम आने पर जब नेचर उनको अपना रूप दिखाएगा तो ये सारी बुरी चीज़ें जो है नेचर की सिचुए वर्ल्ड की जो सिचुएशन है ये सब चेंज होगी टाइम आने पर पर हमको सही वक्त का इंतज़ार करना है। Option B, the changes will end up and time will start again with the new world. जब ये वर्ल्ड चेंज होगा तो ये जो चेंजेस हैं दैट विल एंड अप, यानी कि ये जो चेंजेस है, जो बदलाव हो रहे हैं ये खत्म होंगे and time will start again with the new world, यानी नेचर इनको एक बार में सब खत्म कर देगी, यानी एक ही बार में पनिश कर देगी पूरे वर्ल्ड के लोगों को, पूरा फ्लड ले आएगी, या हो सकता है अर्थक्वेक आ जाए जिसमें सब दुनिया खत्म हो जाए, एक चेंज लेके आएगी and the new world will start, और फिर एक नई दुनिया स्टार्ट होगी जिसमें नेचर सबसे ज़्यादा पावरफुल एंड डोमिनेटिंग होगा और फिर धीरे धीरे वापस इंसान आएंगे। Option number C both A and B, यानी ऑप्शन ए एंड बी दोनों। Option D not mentioned in the poem, यानी पोम में मेंशनड ही नहीं है कि पोम है किस बारे में, तो ऐसा ऑब्वियसली पॉसिबल ही नहीं है। Option number A and option number B is the right option to this question, which means option number C is the right option to this question. और ए और बी दोनों अप्रोप्रिएट रीजंस हैं जिस वजह से option C both A and B is the right option. Next question, what kind of society is described in the poem? किस तरीके के सोसाइटी, कैसा समाज इस पोम में डिस्क्राइब किया गया यानी बताया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए है society in which people quarrel on irrelevant matters. एक ऐसी सोसाइटी के बारे में बताया गया है कि जिसमें लोग क्वारल कर रहे हैं, यानी फाइट कर रहे हैं, लड़ रहे हैं आपस में इररेलेवेंट मैटर्स पे, वो मैटर्स पे, वो इश्यूज पे लड़ रहे हैं जो इररेलेवेंट है, यानी रेलेवेंट ही नहीं है, सही ही नहीं है, जिन बेतुके रीजंस जिनका कोई मतलब ही नहीं है, फालतू की बातों में आपस में लड़ रहे हैं और सोसाइटी का माहौल खराब कर रहे हैं। तो यस, एक ऐसी सोसाइटी के बारे में बिल्कुल मेंशन किया है पोम में।
Society which has become burden on people due to its rules. एक ऐसी सोसाइटी के बारे में भी पोम में डिस्क्राइब करा गया है जो लोगों पर एक बर्डन, एक बोझ बन गई है, क्योंकि यहाँ पर इस सोसाइटी के अपने ही रूल्स हैं, अपने ही रेगुलेशंस हैं, अपने ही कुछ नियम कानून हैं। फॉर एग्जाम्पल, अ, मुझे अगर कोई ड्रेस पहनना है तो मैं अगर मुझे पहन के निकलना है घर से तो आई विल थिंक ट्वाइस या थ्राइस, मैं यहाँ जा रही हूँ, यहाँ मेरे रिश्तेदार हैं, वो लोग ऐसा कमेंट करेंगे, वो ये बोलेंगे, वो वो बोलेंगे। तो बेसिकली इस सोसाइटी ने हम ऐसे कुछ अपने ही रूल्स, अपने ही कुछ नियम कानून बना लिए हैं, जिस वजह से लोगों पे, हम इंसानों पे क्या हो गया, एक बर्डन, एक बोझा बन गया और हम लोग इस खुले नेचर में, इस खुले आसमान में सांस लेकर नहीं, खुली सांस लेके नहीं जी पा रहे हैं। तो यस, इस तरीके की एक बर्डन वाली सोसाइटी के बारे में भी मेंशन किया है। Option number C, both A and B, यानी दोनों ऑप्शन ए एंड बी। तो यस, हम कह सकते हैं क्योंकि दोनों ऑप्शन ही सही हैं। A good society in which people live in harmony with each other. एक ऐसी सोसाइटी के बारे में मेंशन किया गया है, एक ऐसी अच्छी सोसाइटी, गुड सोसाइटी के बारे में मेंशन किया गया है जिसमें जो पीपल हैं, जो लोग हैं, वो हार्मनी में एक दूसरे के साथ, ईच अदर के साथ हार्मनी में रह रहे हैं, यानी बहुत प्यार से, बहुत भाईचारे से और बहुत अच्छे से। तो ऐसा तो बिल्कुल मेंशन नहीं किया गया क्योंकि यहाँ पे तो राइट्स यानी दंगों के बारे में बात करी गई है और लोग कैसे एक दूसरे से इररेलेवेंट मैटर्स पे झगड़ा करते हैं और, अ, माहौल ख़राब करते हैं सोसाइटी का, वो मेंशन्ड है। तो ऑप्शन नंबर डी तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं है क्योंकि ऐसा कुछ भी पोम में मेंशन नहीं है। That means option number C is the right option to this question. Next, each slightly off the other's time, deeper और lighter, which poetic device is used in these lines? अब ये जो लाइन है, ये लाइन आपकी पोम की लाइन है कि each slightly off the other's time. ये ईच यानी किस चीज़ के बारे में बात हो रही है? यहाँ पर क्लॉक टावर्स की बात हो रही है कि हर क्लॉक टावर जो एक शहर में बना हुआ है वो slightly, uh, off the others time, यानी स्लाइटली थोड़ा सा टाइम में हल्का फुल्का एक आध दो सेकंड का डिफरेंस है एक दूसरे के, uh, अलग अलग क्लॉक टावर्स के टाइमिंग्स में। हो सकता है उनकी फ्रिक्वेंसी में कुछ चेंजेस हैं, या जो क्लॉक टावर्स हैं वो आपस में डीपर या लाइटर है, यानी कि वो, अ, जो है उनका कॉम्पोजिशन जो है वो डीपर या लाइटर है, यानी हो सकता है कुछ हैवी है कुछ लाइट है, इस वजह से हर क्लॉक टावर में से एक डिफरेंट, हल्का सा डिफरेंट साउंड सुनाई देता है। तो इस लाइन में कौन सा पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है? तो ऑप्शंस हैं, option number A imagery. Imagery वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें आप कुछ इमेजिन करते हो, आपको पढ़ के लगता है कि कुछ इमेजिनेशन हो रही है। तो आई डोंट थिंक सो यहाँ पर कुछ इमेजरी दिख रही है। क्यों? क्योंकि सिंपल यहाँ पर ये बोला गया है, एक, एक स्पेसिफिक रीजन दिया गया है कि क्लॉक टावर में से डिफरेंट साउंड्स इसलिए आते हैं क्योंकि वो डीपर या लाइटर है, यानी या तो वो हैवी है या तो लाइट है अपने मेटल में, जिस वजह से थोड़ा साउंड में डिफरेंस आ रहा है।
ऑक्सीमोरॉन, ऑक्सीमोरॉन एक वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें दो वर्ड्स साथ में आते हैं और वो दोनों वर्ड्स आपस में ऑपोजिट है, यानी उल्टे मीनिंग वाले शब्द हैं। तो अगर हम इस लाइन में देखें तो हमें ये दो वर्ड्स बिल्कुल दिख रहे हैं, डीपर और लाइटर। डीपर का मतलब होता है हेवियर एंड लाइटर। तो ये दो दो वर्ड्स हैं, यहाँ पे ऑक्सीमोरॉन नाम का पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है क्योंकि डीपर एंड लाइटर दो ऑपोजिट वर्ड्स हैं और साथ में यूज करेंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पे ऑक्सीमोरॉन नाम का पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। परसोनिफिकेशन, परसोनिफिकेशन वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें नॉन ह्यूमन चीज़ों को कोई ह्यूमन क्वालिटीज से कंपेयर किया जाता है या उनको उस ह्यूमन क्वालिटीज से एट्रीब्यूट करते हैं, यानी कि जोड़ा जाता है। तो ऐसा कुछ भी इस लाइन में नहीं दिख रहा है, तो पर्सोनिफिकेशन भी नहीं यूज हुआ। Option number D hyperbole. Hyperbole वो पोएटिक डिवाइस होता है जिसमें कोई चीज़ हाइप करके दिखाई जाती है, यानी कोई चीज़ बहुत एग्जैजुरेट करके बताई जाती है, बढ़ा चढ़ा के, ताकि उस लाइन की इंपॉर्टेंस ज़्यादा समझ में आए हम रीडर्स को। तो ऐसा कोई बढ़ा चढ़ा के यहाँ पे कुछ नहीं बताया, कुछ हाइप करके कुछ नहीं बताया है, दैट मीन्स हाइपरबोल नाम का भी ये पोएटिक डिवाइस यूज नहीं हुआ है। क्लियरली ऑक्सीमोरॉन यूज हुआ है, which means option number B is the right option to this question. First question, who is the author of the essay Why the Novel Matters? अब ये जो आपका चैप्टर है ये बेसिकली हमारे ऑथर ने एज एन एसे फॉर्म में लिखा है, यानी कि निबंध फॉर्म में लिखा है, इसीलिए हमने यहाँ पर एसे मेंशन किया है। तो ये जो एसे है व्हाई द नॉवल मैटर्स, इसके ऑथर कौन है, किसने ये एसे या ये चैप्टर लिखा है? सो ऑप्शंस हैं, option number A G B Shaw, B Amartya Sen, C D H Lawrence या डी जोसेफ कॉनराड। आपके सामने चार ऑप्शंस गिवन हैं और जो सबसे सही ऑप्शन या जो करेक्ट ऑप्शन है उसे आपको करना है टिक मार्क। सो, हमने क्लियरली ये जब चैप्टर हमने पढ़ा था और जब हमने इसकी समरी कवर करी थी, हर जगह हमने बिल्कुल क्लियरली पढ़ा था कि option number C D H Lawrence हमारे ऑथर हैं। That means option number C is the right option to this question. Next question, in the essay Why the Novel Matters, what does mens sana in corpore sano mean? अब ये जो आपका चैप्टर है या ये जो आपका एसे है why the, why the novel matters, इसमें कई सारे लैटिन वर्ड्स या लैटिन सेइंग्स गिवन हैं। तो यहाँ पर एक लैटिन सेइंग है कि मेंस सानो इन कॉर्पोरे सानो, इसका मीनिंग क्या है? तो ऑप्शंस हैं बायर्स बिवेयर ऑफ फ्रॉड, जो बायर्स हैं, जो खरीदार हैं, वो फ्रॉड करने वाले हैं, यानी कि झूठा मूठा सामान टिपाने वालों से सावधान रहिए। तो नहीं, बिल्कुल ये मीनिंग इसका नहीं है। हमने क्लियरली चैप्टर में पढ़ा है कि इस टर्म का या इस लैटिन वर्ड्स का क्या मीनिंग है। A healthy mind resides in a healthy body. अगर आपकी बॉडी हेल्दी है तो आपका माइंड भी हेल्दी रहेगा। So a healthy mind resides in a healthy body. अगर आपकी बॉडी अच्छी है, आपका माइंड अच्छा है तो आपकी बॉडी भी अच्छी है। तो यस, ये बिल्कुल इसका ऑप्शन सही है और हमने एग्जैक्टली यही पढ़ा था। Do well whatever you do, जो भी आपको कर रहे हो या जो भी आपको करना है, do well, अच्छा करो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। Not all men can do all things, इसका ये मतलब है कि सारे आदमी सारे काम नहीं कर सकते। तो ये भी इन लैटिन वर्ड्स का मीनिंग नहीं है। हमने क्लियरली हमारे चैप्टर में पढ़ा था कि a healthy mind resides in a healthy body, यानी कि एक अच्छा दिमाग, अगर आपका माइंड हेल्दी है तो आपकी बॉडी भी हेल्दी रहेगी। बेसिकली आपकी बॉडी हेल्दी होना चाहिए इन एनी कंडीशन, ताकि आपका माइंड भी स्वस्थ रहे, हेल्दी यानी स्वस्थ। That means option number B is the right option to this question. Next, who directs our whole body? Whole body, हमारे पूरी बॉडी को, हमारे पूरे शरीर को कौन डायरेक्ट करता है, यानी कौन डायरेक्शंस देता है और इंस्ट्रक्शंस देता है। तो ऑप्शंस है आर ब्रेन, हमारा दिमाग, बी आर हैंड्स, हमारे हाथ, option number C our heart यानी हमारा दिल, या option number D our lungs के हमारे लंग्स। तो ये बिल्कुल क्लियर है, अगर हम ये चैप्टर में भी ना पढ़ें तो एक ये जनरल क्वेश्चन भी है कि हमारा जो ब्रेन है वो हमारी पूरी बॉडी को क्या करता है, डायरेक्ट करता है, यानी इंस्ट्रक्शंस देता है। फॉर एग्जांपल, अगर कहीं पे कुछ बहुत गर्म चीज़ पड़ी और मैंने उसको टच किया तो सडनली मैं अपना हाथ विड्रॉ कर लूँगी, यानी कि पीछे कर लूँगी। क्यों? क्योंकि उतनी देर में विद इन नैनो सेकेंड्स मेरा जो ब्रेन है वो मेरे हैंड को, मेरे हाथ को एक इंस्ट्रक्शन, एक डायरेक्शन देगा कि अपना हाथ विड्रॉ कर लो क्योंकि आपको वहां पे गर्म लगेगा, आपका हाथ जल जाएगा। सो, आपका जो ब्रेन ही है वो आपकी पूरी बॉडी को डायरेक्ट करता है। So option number A our brain is the right option to this question. Next question, me alive ends at my dash, complete the line from the essay. अब आपके एसे में इस चैप्टर में एक लाइन है, me alive ends at my dash, तो इस लाइन को आपको कंप्लीट करना है, यानी कि मी अलाइव, मैं अलाइव हूं, मैं जिंदा हूं, और ये चीज एंड हो रही है मेरे डैश पे। ऑप्शंस हैं माइंड, आपका दिमाग, जहां तक आपका दिमाग है वहां तक आपका अलाइव होना, जिंदा रहना खत्म हो जाएगा, उसके बाद से सब चीजें नॉन लिविंग थिंग्स हैं। बी फिंगर टिप्स, ये जो आपके फिंगर के टिप्स होते हैं इनको हम फिंगर टिप्स कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी हेयर, आपके बाल, या ऑप्शन नंबर डी आपके नेल्स, आपके नाखून। सो क्लियरली हमने ये चैप्टर में पढ़ा है कि option number B finger tips is the right option, finger tips.
सो सेंटेंस बनता है me alive ends at my finger tips. Author कहते हैं कि जो मैं जिंदा हूँ, जो मेरा पूरा शरीर जिंदा है, ये चीज़ मेरे फिंगर टिप्स पे आके ख़त्म हो जाता है। यानी कि मेरे सर के बाल से लेके मेरे फिंगर टिप्स तक मैं पूरा जिंदा हूँ, लेकिन ये जो नाखून है ये मेरे, उनको, उनको ऑथर कहते हैं ये मेरे स्मॉल लिटिल वेपन्स हैं, यानी मेरे छोटे हथियारों की तरह हैं जो बढ़ते तो हैं लेकिन इनको कितना भी काटोगे इनको दर्द नहीं होगा, तकलीफ नहीं होगा, ये नॉन लिविंग पार्ट है मेरी बॉडी के। तो सिर्फ नाखून को, अपने नेल्स को अगर मैं एक्सक्लूड कर दूं तो सर के बाल से लेके पैरों के पैरों तक और मेरे फिंगर टिप्स तक मैं जिंदा हूँ, मैं एक अलाइव इंसान हूँ और ये मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे ज़्यादा आपको और क्या चाहिए। तो ऑथर ने इस पूरे ऐसे में सिर्फ एक ही बात पे बार बार फोकस किया है कि आप अलाइव, एक जिंदा इंसान सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हो इस दुनिया में और मैटर करते हो। So option number B, finger tips is the right option to this question. Next, people consider their body as dash. लोग अपनी बॉडी को क्या कंसिडर करते हैं, क्या मानने लगते हैं? ऑप्शंस हैं अ बॉटल, एक खाली बॉटल की तरह मानने लगते हैं जिसमें से हमने पानी पिया, खत्म किया और फिर फेंक दिया। यानी कि लोगों ने अपनी बॉडी को एक बॉटल से कंपेयर कर लिया है कि आपने पूरी ज़िंदगी जी और जब आपकी डेड हो डेथ हो जाएगी तो आपके शरीर को एक खाली बोतल की तरह, फालतू चीज़ की तरह दफना दिया जाएगा जिसका कोई महत्व, कोई इंपॉर्टेंस नहीं होगा। तो लोग अपने आप को एक बॉटल जैसे कंसिडर करते हैं। अ टिन या कैन, एग्जैक्टली जैसे बॉटल है वैसी कोई टिन या कोई कैन की तरह कि कैन में से जूस पिया, पूरा ख़त्म किया और पूरी आपने पूरी लाइफ अपनी बॉडी को यूज़ किया, शरीर को आपने इस्तेमाल किया अलग अलग काम करने के लिए, और जब आपकी डेथ हो जाएगी तो आपने जैसे एक खाली टिन का डब्बा या खाली कैन के डब्बे को फेंक देते हो, आपके शरीर को भी उस तरीके से फेंक दिया जाएगा। तो इसका मतलब ये बोला है ऑथर ने कि हमारा शरीर तब तक इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए जब तक हम जिंदा हैं, जब तक हमारे अंदर हमारी सांसें चल रही हैं। एक बार हमारी डेथ हो जाएगी तो एक बॉटल की तरह हमारे शरीर को फेंक दिया जाएगा। जैसे खाली बॉटल यूजलेस है, हमारे किसी काम की नहीं, हमारे शरीर को भी फेंक दिया जाएगा। इसलिए अगर जी रहे हो, आप जिंदा रह रहे हो, तो आप खुशी से रहो <coughs> क्योंकि मरने के बाद कुछ नहीं है, जो है तब तक है जब तक आप अलाइव हो। अ वेसल ऑफ क्ले, लोग अपने आप को मिट्टी का पुतला भी कहते हैं। वेसल ऑफ क्ले, क्ले यानी मिट्टी, तो और वेसल यानी कि मिट्टी का पुत-, मिट्टी का बर्तन। तो लोग अपने आप को मिट्टी का घड़ा, मिट्टी का बर्तन भी बोलते हैं कि भाई हम तो मिट्टी के बर्तन जैसे हैं, एक दिन मिट्टी में ही मिल जाएंगे, ऑल दीज थिंग्स। तो ये सारी चीज़ें लोग अपने आप को कंसिडर करते हैं, लेकिन ऑथर कहते हैं कि ये सब नॉनसेंस है, ये सब फालतू चीज़ें। अपने आप को एक अलाइव मैन कंसिडर करो, ये ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सब तो नॉनसेंस है। सो बेसिकली ये सब कंसिडर करते हैं लोग अपने आप को, और ऐसी कहावतें भी लोग बातों बातों में बोलते हैं, which means option number D, all of the above is the right option to this question.
Next, our body alive is a complete thing in itself, that's what you learn when you are a. तो वो कह रहे हैं कि आपकी बॉडी अलाइव है, यानी आपका शरीर जिंदा है, आपके अंदर साँसें चल रही हैं, आप हर चीज़ फील कर सकते हो, देख सकते हो, और ये अपने आप में ही एक कंप्लीट बात है, एक संपूर्ण बात है कि आप जिंदा हो। आप जिंदा हो तो आप कुछ भी कर सकते हो, आप अपने दुश्मन को गोली भी मार सकते हो, आप अपने दोस्त से हाथ भी मिला सकते हो, आप अच्छे के साथ अच्छा, बुरे के साथ बुरा, आपको जैसा करना है आप वैसा कर सकते हो जब तक आप अलाइव हो और आप जिंदा हो। क्या ये बात अपने आप में कंप्लीट नहीं है, संपूर्ण नहीं है? बिल्कुल है, it's a complete thing in itself. और ये बात कि आप अलाइव हो और ये अपने आप में संपूर्ण बात है, ये वाली जो बात है ये आप सिर्फ तभी समझ सकते हो जब आप क्या हो। ऑप्शंस है फिलोसोफर, फिलोसोफर्स वो लोग, फिलोसोफर वो लोग होते हैं जो डीप थिंकर्स होते हैं, यानी बहुत गहरा गहरा तक, गहराइयों तक सोचते हैं, इन्फिनिटी यानी कि अनंतता तक उनकी सोच चली जाती है। Option number B parson, parson यानी कि प्रीस्ट, यानी कोई मंदिर का पुजारी। जब आप पुजारी हो या कोई प्रीस्ट हो किसी चर्च के, ये सब बातें आप सिर्फ तभी समझ सकते हो। Option number C novelist, novelist वो इंसान यानी जो नॉवेल्स लिखता है, जो उपन्यासकार होता है, यानी कि उपन्यास लिखता है, नॉवेल्स लिखता है। ये ऑप्शन नंबर डी साइंटिस्ट, या अगर आप वैज्ञानिक हो तभी आपको ये सारी चीजें समझ आती हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी नॉवेलिस्ट। अगर आप नॉवेलिस्ट हो तो आप ये चीज बिल्कुल क्लियरली समझ सकते हो कि आप जिंदा हो तो आप कुछ भी कर सकते हो, यानी कि जब तक आपके दिमाग चल रहा है, आप अलाइव हो, तो आप कुछ भी इमेजिन कर सकते हो, कहीं भी कुछ भी सोच के लिख सकते हो, यानी नॉवेल्स लिख सकते हो। लेकिन अगर आप एक फिलोसोफर हो तो आप इतनी डीप थिंकिंग में चले जाओगे, इतनी अनंतता, इतनी इन्फिनिटी तक चले जाओगे कि वहां तक इंसानों का समझना, नॉर्मल ह्यूमन बींग्स की चीजों को समझना ईजी नहीं है। अगर आप पार्सन हो, अगर आप प्रीस्ट हो, तो आप सिर्फ मरने के बाद की लाइफ यानी आफ्टर लाइफ के बारे में बात करोगे कि यानी जब इंसान मर जाते हैं तो उनकी सोल, उनकी आत्मा यहाँ भटकती है, वहां चली जाती है, दूसरी बॉडी में चली जाती है, तब ये सब बातें करोगे, आप अलाइव इंसान के बारे में बात नहीं करोगे। और ये सब बातें जो पार्सन कहता है, ये बातें हमारे नॉवेलिस्ट जो हमारे ऑथर हैं वो कहते हैं फालतू बातें। क्यों? क्योंकि मरने के बाद किसी ने आके आपको बताया नहीं कि उनकी सोल कहाँ जा रही है। जो है जैसा है, जितना सच आपके सामने तब तक है जब तक आप अलाइव इंसान हो यानी जिंदा हो, उतना ही पता है मुझे, तो ऑथर कहते हैं। साइंटिस्ट यानी वैज्ञानिक, आप जिंदा एक वैज्ञानिक के सामने खड़े रहोगे, आप इतने इंपॉर्टेंट नहीं हो उनके लिए, इतने इंपॉर्टेंट नहीं हो आप, लेकिन आपकी डेड बॉडी में से वो आपका हार्ट, आपका ब्रेन, आपके लंग्स, अलग अलग ऑर्गन्स निकाल के माइक्रोस्कोप के अंदर रखेंगे और फिर बोलेंगे हाँ ये बॉडी पार्ट जो है इस पर्टिकुलर डेड बॉडी का है। वो भी आप, आप उनके लिए, एक साइंटिस्ट के लिए तभी एक जरूरत की चीज हो जब आपकी डेथ हो, डेथ हो जाएगी। जब तक आप अलाइव हो तब तक आप उनके किसी काम के नहीं हो। तो इसीलिए ऑथर कहते हैं कि जब तक आप, आपकी बॉडी एक अलाइव चीज है और ये अपने आप में कंप्लीट बात है, ये संपूर्ण बात है, ये सब चीजें आप सिर्फ तभी समझ सकते हो जब तक आप एक नॉवेलिस्ट नहीं हो। तो ऑथर नॉवेलिस्ट को या नॉवेल्स लिखने वालों को सबसे सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। So option number C is the right option to this question. Next, if a person is a parson he only talks about. अगर कोई इंसान पार्सन है यानी कि प्रीस्ट है, यानी कि मंदिर का पुजारी या चर्च का फादरी है, तो वो सिर्फ किस बारे में बात करेगा? प्रीस्ट जो है, ऑप्शन है सोल्स इन हेवन, यानी उन आत्माओं की बात करेगा जो हेवन में चली गई हैं, स्वर्ग में गई, नर्क में गई, उन सारी चीजों के बारे में बात करेगा जो आफ्टर लाइफ यानी मरने के बाद के बारे में बात करेगा। एक जिंदा इंसान के बारे में वो कभी बात नहीं करेगा। Option number B after life, वही चीज जो मैंने आपको बताई कि डेथ के बाद भी एक लाइफ होती है जिसको हम इंसान कहते हैं कि वो आफ्टर लाइफ होती है। उस वक्त इंसान स्वर्ग में जाता है, नर्क में, कोई हेल में जाता है, कोई हेवन में, किसी किसी की सोल वॉन्डर करती है इस दुनिया में यानी भटकती है। तो ऑल दीज थिंग्स एक पार्सन ही बात करता है, एक साइंटिस्ट या नॉवेलिस्ट इस बारे में बात नहीं करेगा। तो ये दोनों चीजें कर सकते हैं। That means option number C both A and B is the right option, क्योंकि दोनों ही ये बोल रहा है। Option number D alive person, जिंदा इंसान। एक पार्सन यानी कि एक प्रीस्ट जिंदा इंसान के बारे में बात नहीं करता, वो तो सोल्स इन हेवन यानी कि मरने के बाद आत्माओं के बारे में बात करेगा कि वो कहाँ जाती हैं, कोई हेल में जाएंगी, कोई हेवन में जाएंगी, तो वो एक अलाइव पर्सन के बारे में कभी बात नहीं करता। That means option number C both A and B is the right option to this question. Next, if a person is a philosopher he only talks about. अगर एक इंसान, एक, एक पर्सन फिलोसोफर है यानी कि बहुत ज़्यादा डीप थिंकर है, बहुत ज़्यादा गहरी सोच सोचता है, ये इंसान इन्फिनिटी तक पहुंच सकता है यानी अनंतता तक पहुंच सकता है, इसकी सोच इतनी डीप होती है, तो वो सिर्फ हमेशा किस बारे में बात करेगा? Option A organs of our body, आपके बॉडी के अलग अलग ऑर्गन्स के बारे में। नो, ये तो साइंटिस्ट बात करेगा। साइंटिस्ट लोग आपके बॉडी के अलग अलग ऑर्गन्स के बारे में बात करेंगे, उनका एक्सपेरिमेंट करेंगे, टेस्ट करेंगे उनका। ओके, इन्फिनिटी, इन्फिनिटी का मतलब अनंतता, जहां तक सोच जा सकती है उनकी वहां तक जाएगी। तो yes, they will definitely talk about infinity. और आइडियोलॉजीज के बारे में बात करते हैं, इन फिलोसोफर्स की अपनी आइडियोलॉजीज होती है, अपने खुद के आइडियाज होते हैं। रिलीजन, क्या रिलीजन के बारे में बात करेगा एक फिलोसोफर? नो, ये रिलीजन के बारे में तो पार्सन यानी कि जो प्रीस्ट है, जो पुजारी है, वो बात करेगा। हर प्रीस्ट या हर पार्सन जो है अपने रिलीजन के बारे में बात करेगा। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number B, infinity. Next, what are the things that fly out of a person as tremulations in the ether?
अब ये जो टर्म्स हैं ट्रेमुलेशंस इन दी एथर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार आपकी पूरा जो चैप्टर है जो ऐसे उसमें यूज भी हुआ है और उसके ऊपर सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आ सकता है, तो ध्यान रखिए। ट्रेमुलेशंस इन दी एथर क्या होता है? जब एक इंसान जिंदा होता है तो उसके अंदर उसके विचार होते हैं, उसके थॉट्स होते हैं, उसकी सांसें चलती हैं, दैट मीन्स साइज, उसके अंदर उम्मीदें होती हैं लाइफ में कुछ आगे करने की, एस्पिरेशंस एंड होप्स होती हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन जैसे ही उस इंसान की डेथ होती है, वो मर जाता है, तो ये सारी चीज़ें उसके अंदर से निकल जाती हैं ट्रेमुलेशंस इन दी एथर के फॉर्म में। यानी एथर यानी कि खुला आसमान और ट्रेमुलेशंस यानी कि कुछ वाइब्रेशंस या कुछ हवा में कंपन जैसी चीज़। तो ये डेड इंसान, जब एक इंसान मर जाता है तो उसके अंदर की सारी चीज़ें ट्रेमुलेशंस इन दी एथर हो जाती है, यानी वाइब्रेशंस के फॉर्म में खुले आसमान में चली जाती है। और ये सारी चीज़ें कोई दूसरा अलाइव इंसान, अगर एक जिंदा इंसान है तो इन सब चीज़ों को अपने अंदर अब्जॉर्ब कर सकता है। वो ये क्यों कर सकता है? क्योंकि वो अलाइव है। एक डेड इंसान के अंदर या एक डेड बॉडी के अंदर एक कैपेबिलिटी है ही नहीं कि वो किसी और के ट्रेमुलेशंस को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले। ये क्वालिटी एक अलाइव इंसान, एक जिंदा इंसान के अंदर ही हो सकती है। तो ये जो ट्रेमुलेशंस इन दी एथर है, जो ये सारे क्वालिटीज एक इंसान के अंदर में से फ्लाई आउट होके चले जाते हैं, एक इंसान के अंदर से बाहर होके चले जाते हैं, ये वो क्या होते हैं? तो ऑप्शंस हैं उसके वर्ड्स एंड थॉट्स, जो उसके शब्द हैं, जो उसके थॉट्स, जो उसके विचार हैं, उसके मरने के बाद उसके अंदर से निकल जाते हैं। यस, बिल्कुल ये है। साइज, साइज यानी ब्रीदिंग, जो आपके अंदर एक एक सांस है आपकी, वो भी जब एक इंसान मर जाता है तो उसके अंदर की सारी ब्रीदिंग, जो साइज हैं यानी उसकी सांसें हैं, वो भी उसके अंदर से बाहर निकल जाती है। तो yes, this is also right option. Aspirations, हर एक इंसान के अंदर कुछ एस्पिरेशंस यानी कुछ एस्पायर करता है, वो एक होप रहती है, एक उम्मीद रहती है कि मैं अपने लाइफ में आगे ये करूंगा या वो करूंगा या ये इस करियर में जाऊंगा। तो ये एस्पिरेशंस एंड होप्स भी एक इंसान के अंदर होती हैं, लेकिन डेड, उसकी डेड, डेथ होने के बाद उसकी ये सारी चीज़ें ट्रेमुलेशंस इन दी एथर यानी खुले आसमान में वाइब्रेशंस के तौर पे बाहर निकल जाती है। वो इंसान खाली होता है, किसी यूज का नहीं होता, खत्म होता है। तो यस, एस्पिरेशंस भी बहुत सारी चीज़ें हैं। बेसिकली ये तीनों चीजें हैं, which means option number D, all of the above is the right option to this question. Next, in the essay why the novel matters, what does siesta la vie mean? अब मैंने जैसे कि आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि आपके इस एसे में बहुत सारे लैटिन वर्ड्स का यूज किया गया है, तो एक और लैटिन टर्म है यहाँ पे सिएस्ट ला वीव, इसका मीनिंग क्या है? तो ऑप्शंस हैं a healthy mind resides in healthy body, तो ये तो हो नहीं सकता क्योंकि इसका क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, उसके लिए different set of Latin words use हुए हैं। ऑल इज वेल, सब कुछ बढ़िया है, तो ये भी इसका मीनिंग नहीं है, हमने बिल्कुल क्लियरली चैप्टर में इन वर्ड्स का मीनिंग पढ़ा है, ऑल इज वेल नहीं है।
That's life and that's how things happen. यही लाइफ है, दैट्स हाउ, दैट्स लाइफ, ऐसी ही लाइफ होती है, and that's how things happen, और ऐसे ही चीजें चलती हैं। तो एग्जैक्टली इन वर्ड्स का यही मीनिंग है और हमने चैप्टर में भी यही पी-, पढ़ा है। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C. That's life and that's how things happen, ऐसी ही लाइफ है और ऐसा ही सबके साथ होता है। सभी जिंदा हैं, जब तक जिंदा है उनके अंदर उनके लिए एस्पिरेशंस, उनकी साइज, उनके वर्ड्स एंड थॉट्स अलाइव रहते हैं। डेथ होने के बाद सब कुछ खत्म। Okay, so option number C is the right option to this question. Next, the author considers a dash better than any other profession. जो हमारे ऑथर हैं वो डैश को, यानी जो भी इन ऑप्शन दिए, इस पर्टिकुलर प्रोफेशन को किसी भी दूसरे प्रोफेशन से सबसे बेस्ट मानते हैं, सबसे सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। तो किसको वो मानते हैं? ऑप्शंस हैं ए नॉवेलिस्ट, यानी उपन्यासकार जो नॉवेल्स लिखता है, जो किताबें लिखता है, फिलोसोफर यानी जो डीप थिंकिंग करता है, बहुत ज़्यादा इन्फिनिटी तक सोच लेता है, पार्सन यानी प्रीस्ट के बारे में जो सोल्स और आफ्टर लाइफ के बारे में बात करता है, या उस साइंटिस्ट के बारे में, अ, बोल रहे हैं हमारे ऑथर जो वैज्ञानिक है, जो एक किसी डेड इंसान के बॉडी पार्ट्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट करता है। तो ऑथर जो है वो सबसे ज़्यादा बेस्ट कंसिडर करते हैं नॉवेलिस्ट को, और किसी भी प्रोफेशन से वो नॉवेलिस्ट को सबसे बेस्ट मानते हैं, और हम लोगों को नॉवेल्स की तरफ टर्न होने के लिए या नॉवेलिस्ट, अ, लिखने का जो प्रोफेशन है, नॉवेल्स लिखने का प्रोफेशन, उसकी तरफ टर्न होने के लिए यानी अपना झुकाव देने के लिए बोल भी रहे हैं इस चैप्टर में। That means option number A is the right option to this question. Next, the whole is greater than a part. Tick the correct option. अब ये जो लाइन है ये आपके चैप्टर में से ही लाइन है। The whole is greater than part, एक पूरी चीज, एक कंप्लीट चीज सबसे ज्यादा ग्रेट है उस छोटी-छोटी, उस चीज की छोटे-छोटे पार्ट से अगर कंपेयर करो तो। यहाँ पर ऑथर ने कंपेयर किया है हमारी बॉडी को। ऑथर ने बोला है कि मेरा जो पूरा अलाइव बॉडी है, मेरा जो पूरा जिंदा शरीर है, वो बहुत ग्रेट चीज है अपने आप में। और अगर मैं कंपेयर करूं अपनी बॉडी के एक हार्ट से, एक लंग से, एक ब्रेन से, या एक हाथ से, या एक पैर से, अपने बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स को अगर मैं बोलूं तो मेरे बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स इतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होंगे। अगर मैं उन सारी चीज़ों को जोड़ के as a whole alive body बना लूँ अपनी, तो वो अपने आप में ही एक ग्रेट चीज़ है। मैं ग्रेट थिंग्स कर सकता हूँ अपनी सब चीज़ों को इस्तेमाल करके। तो ऑथर हमारी बॉडी के लिए चीज़ कहते हैं, तो हमें इसमें से ऑप्शन टिक करना है। ऑप्शन है ए फॉल्स यानी ये बात गलत है, बी ट्रू यानी ये बात सही है, सी मे बी हो सकता है ये बात सही है, या डी कांट से कह ही नहीं सकते, पता नहीं क्या है ये बात। तो क्लियरली ये बात हमारे चैप्टर में ऑथर ने कही भी है और ये बात ट्रू भी है।
अगर आप अगर आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ा है तो भी आप इस चीज़ को पढ़ के बिल्कुल कह सकते हैं कि ये चीज़ बिल्कुल सही है। Whole is greater than whole, whole is greater than a part, यानी कि पूरी चीज़ उसके अलग-अलग पार्ट से कई ज़्यादा ग्रेट है और बेटर है। That means option number B true is the right option to this question. Next, as per the essay dash is a great novel. इस एसे के मुताबिक डैश यानी इन ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन एक बहुत ग्रेट नॉवेल है। तो ऑप्शंस हैं A Ramayan, B Bhagavad Gita, C Quran या डी बाइबल। रामायण और जो भगवत गीता है वो हिंदुओं की होली बुक है यानी ग्रंथ किताब है, कुरान मुस्लिम धर्म की और बाइबल क्रिश्चियन धर्म की। तो वो ये कहते हैं कि एज पर द एसे, इस एसे के मुताबिक इनमें से कौन सी ऐसी होली बुक है जो एक ग्रेट नॉवेल के तौर पे कंसिडर करी गई है। तो बिल्कुल क्लियरली हमने चैप्टर में पढ़ा है कि ऑथर बाइबल को एक ग्रेट नॉवेल कहते हैं। अब बेसिकली बाइबल नॉवेल कैसे हो सकती है, एक किताब कैसे, एक स्टोरी बुक कैसे हो सकती है, हम उसको स्टोरी बुक नहीं कंसिडर कर सकते। लेकिन उसका रीजन हमारे ऑथर ने ये दिया है कि Bible is considered as a great novel क्योंकि बाइबल भी किसके ऊपर है, एक इंसान, एक अलाइव इंसान थे यानी एक जीवित व्यक्ति थे जिन्होंने अपने प्रवचन और अपनी सिखाई हुई शिक्षक शिक, अ, अ, जो, अ, लोगों को शिक्षा दी, और वो थे जीसस क्राइस्ट। जीसस क्राइस्ट ने दुनिया पे इंसान के तौर पे जन्म लिया है, जन्म लिया था और वो एक इंसान थे यानी कि अलाइव, एक जिंदा व्यक्ति थे जिन्होंने अपने प्रवचन दिए, अपने अच्छे विचार लोगों में प्रकट किए और उन्हीं की सारी चीजें अब बाइबल के फॉर्म में कन्वर्ट हुई। तो बेसिकली ये रीजन बताया कि एक अलाइव इंसान ही ये सारी अच्छी अच्छी चीजें बता सकता है और इसीलिए बाइबल एक ग्रेट नॉवेल कंसिडर करी गई है क्योंकि नॉवेल सिर्फ इंसान लिख सकता है अपनी सोच से, अपने इमेजिनेशन से, अपने विचारों से, जैसा जीसस क्राइस्ट ने किया, क्योंकि वो भी एक इंसान ही थे, एक अलाइव इंसान थे, उन्होंने धरती पे एक इंसानी रूप में जन्म लिया था। That means option number D, Bible is the right option to this question. Next, in the essay why the novel matters, what does cul de sac mean? जैसे कि मैंने आपको बताया था इस चैप्टर में बहुत सारे लैटिन टर्म्स का यूज हुआ है, तो एक और लैटिन टर्म है कल डे सैक, इसका मीनिंग क्या है? तो ऑप्शंस है a route leading to a closed end, एक ऐसा रास्ता जिसको अपनाने के बाद आप एंड में जब पहुंचोगे तो आपको दरवाजा क्लोज ही मिलेगा, यानी उसके आगे कुछ नहीं है, यानी कि वन डायरेक्शन में। Alive body in a sack, sack यानी कि बोरा इंग्लिश में, तो बोरे के अंदर एक अलाइव बॉडी, तो ये तो फालतू है, ये बिल्कुल भी ऑप्शन नहीं है। अ डेड बॉडी, एक मरा हुआ इंसान, no. All of the above, यानी सारे option, so all of the above हो नहीं सकते क्योंकि क्लियरली हमने ये मीनिंग पढ़ा था चैप्टर में कि a route leading to a closed end, यानी कि इससे मतलब ये है हमारे ऑथर का कि जब आप कोई रास्ता पकड़ते हो, किसी रूट की तरफ, किसी डायरेक्शन की तरफ जाते हो, तो कोशिश करो कि आप एक डायरेक्शन में नहीं, आप हर डायरेक्शन में जाओ, ताकि आपका ओवरऑल डेवलपमेंट हो। अगर आप एक ही रास्ता पकड़ोगे या एक रूट ऐसा प-, <coughs> पकड़ोगे तो जब उसका एंड आएगा तो वो क्लोज्ड होगा, यानी कि अंत उसका खाली होगा, खत्म होगा, उसके आगे आपके डेवलपमेंट नहीं होगा। तो यहाँ पे ये मीनिंग यूज हुआ है। That means option number A is the right option to this question. Who is the author of the chapter film making? ये जो चैप्टर है हमारा फिल्म मेकिंग, उसके ऑथर कौन है, किसने लिखा है ये चैप्टर? आपके सामने फोर ऑप्शंस गिवन है और उसमें से, उसमें से जो सबसे सही या जो करेक्ट ऑप्शन है उसे आपको टिक करना है। Option number A D H Lawrence, option B Amartya Sen, option C Ingmar Bergman या option number D G B Shaw. तो जब हमने ये चैप्टर पढ़ा था तो हमने क्लियरली पढ़ा था कि option number C Ingmar Bergman हमारे ऑथर हैं और ये वही इंसान हैं जिनके बारे में ये पूरा चैप्टर है और इन्होंने फिल्म मेकिंग करी है, यानी कि फिल्में बनाना इनका काम है और ये एक डायरेक्टर थे, बहुत ग्रेट डायरेक्टर स्वीडन कंट्री के। So option number C Ingmar Bergman is the right option to this question. Next question, which movies shooting was going on in Sweden? Sweden नाम की जगह पर कौन सी मूवी की शूटिंग चल रही थी और शूटिंग जो थी वो इंगमार बर्गमैन हमारे जो ऑथर हैं वही कर रहे थे, तो कौन सी मूवी थी? सो ऑप्शंस हैं option number A the seventh seal, option B the virgin spring, option C the passion of Anna या option number D the silence. क्योंकि जैसे हमने कि चैप्टर पढ़ा है, चैप्टर के स्टार्टिंग में ही क्लियरली मेंशन्ड है कि ऑथर स्वीडन नाम की जगह पर द वर्जिन स्प्रिंग की शूटिंग कर रहे थे, जहां पर बहुत ठंड थी और उनकी पूरी प्रोडक्शन कंपनी बहुत ज़्यादा मुश्किल से अपनी मूवी की शूटिंग कंप्लीट करने की कोशिश कर रही थी क्योंकि वहां पर बहुत ज़्यादा ठंड थी। So option number B is the right option to this question. उसके अलावा ऑप्शन नंबर ए, सी और डी पे जो मूवीज मेंशन्ड है ये भी हमारे ऑथर इंगमार बर्गमैन की ही मूवीज हैं, बट जिस मूवी की शूटिंग की बात हुई है इस चैप्टर में वो है the virgin spring. So option number B is the right option to this question. Next question, which birds were flying in the sky during the shooting of the movie? जब मूवी की शूटिंग चल रही थी, द वर्जिन स्प्रिंग नाम की मूवी की, उस वक्त स्काई में, आसमान में कौन सी बर्ड्स फ्लाई कर रही थी? जैसे कि मैंने आपको बताया था इस मूवी की शूटिंग के टाइम पर बहुत ज़्यादा ठंड थी और ऑथर और उनकी जो पूरी प्रोडक्शन कंपनी थी वो बहुत मेहनत और मशक्क़त, बड़ी मुश्किलों से इस मूवी की शूटिंग कंप्लीट करने की कोशिश कर रही थी। और इस टेंशन में और इस ठंड के डिफ़िकल्ट माहौल में शूटिंग करना बहुत इम्पॉसिबल हो रहा था उनके लिए। और सडनली आसमान में उन्होंने देखा कि चार क्रेन्स, क्रेन्स एक तरीके की बर्ड्स हैं जिनके लॉन्ग लेग्स होते हैं, यूजुअली वाइट कलर की होती हैं, ये फोर क्रेन्स जो हैं वो बिल्कुल इस तरीके से राउंड राउंड सर्कल्स में वहाँ पे आसमान में फ्लाई करने लग गई। और इतने डिफिकल्ट सिचुएशन में जब सबने वो देखा तो सब छोड़ छाड़ के उसको देखने लग गए और सब अपनी प्रॉब्लम्स और ठंड को भूल गए और एंजॉय करने लग गए स्वीडन में, और इन क्रेन्स को उन्होंने देखा। तो इन्हीं क्रेन्स नाम की बर्ड्स की बात हो रही थी क्योंकि इनको देखकर सब लोग अपनी प्रॉब्लम्स को भूल गए और उस मोमेंट को एंजॉय करने लगे। सो ऑप्शन है option number A cranes, B pigeons, C sparrows या डी ईगल्स। तो जैसे कि मैंने आपको बताया clearly, option number A cranes is the right option to this question. Next, what kind of clothing the company was wearing during the time of shoot? जब शूट हो रहा था, यानी कि जब शूटिंग हो रही थी द वर्जिन स्प्रिंग नाम की मूवी की, तो जो कंपनी थी, जो पूरी हमारे ऑथर की, जो हमारे डायरेक्टर हैं इंगमार बर्गमैन, उनकी जो पूरी प्रोडक्शन कंपनी थी जो वहाँ शूटिंग में लगी थी, उन्होंने व्हाट काइंड ऑफ क्लोथिंग यानी किस तरीके के कपड़े पहने थे। अब क्योंकि ठंड बहुत खतरनाक थी, स्नोफॉल हो रहा था, बर्फ जमी हुई थी, तो जाहिर सी बात है उस तरीके या उस वेदर के हिसाब से ही कुछ कपड़े पहने होंगे। सो ऑप्शंस हैं रेनकोट्स, यस उन्होंने रेनकोट्स पहने थे, क्यों? क्योंकि स्नोफॉल हो रहा था और उनके कपड़े गीले ना हो जाए इस वजह से रेनकोट्स पहने थे। So this is the right option. Icelandic sweater jackets, Icelandic sweater jackets यानी कि स्वेटर्स भी, जैकेट्स भी, और आइसलैंडिक यानी long Icelandic jackets and sweaters पहने थे जिससे आपकी बॉडी वार्म रहे ठंड में, तो यस ये भी उन्होंने पहना था। मिडाइवल रोब्स, मिडाइवल रोब्स यानी कि एक प्री हिस्ट्री होती है, एक मॉडर्न हिस्ट्री होती है और एक मिडाइवल यानी मिडिल एज की जो हिस्ट्री होती है। उस टाइम पर लोग बड़े-बड़े रोब्स, बड़े-बड़े गाउन्स पहनते थे जो लिटरली उनको ऊपर से लेके नीचे तक पूरा कवर करता था और ठंड से बचा के रखता था। तो उस तरीके के मिडाइवल रोब्स भी वहाँ के लोगों ने पहने थे। तो basically option number D all of the above, उन्होंने ये सारे ही टाइप के कपड़े पहने हुए थे और क्लियरली पोम में आपके चैप्टर में मेंशन भी है। So option number D all of the above is the right option to this question. Next question, from where can author hear different kind of sounds in Uppsala? Uppsala एक जगह है स्वीडन नाम की कंट्री में। यहाँ पर हमारे ऑथर इंगमार बर्गमैन की ग्रैंड मदर का अपार्टमेंट था, यानी घर था, और उनके बचपन में ऑथर वहां पर जाया भी करते थे। तो तो क्वेश्चन हमसे ये पूछा गया है कि जब उपसला वो अपनी ग्रैंड मदर के घर बचपन में गए थे तो हमारे ऑथर ने कौन से डिफरेंट काइंड ऑफ साउंड्स उस अपार्टमेंट में बैठ के कौन से अलग-अलग तरीके के साउंड्स सुने थे। तो ऑप्शंस हैं फ्रॉम वेयर यानी कहाँ से, कौन से और कहाँ से, फ्रॉम वेयर बेसिकली उन्होंने पूछा कहाँ से वो उनको साउंड्स आ रहे थे जब वो उपसला में अपनी ग्रैंड मदर के अपार्टमेंट में वहां पर बैठे हुए थे।
तो फ्रॉम द नेक्स्ट अपार्टमेंट, जिस अपार्टमेंट में वो थे ग्रैंड मदर के, उसके पास में जो नेक्स्ट अपार्टमेंट था वहां से उनको कुछ आवाजें सुनाई दे रही थी? नहीं। उनको लगा कि जो भी वो आवाज़ें सुन रहे हैं, पानी की या बर्ड्स की या बेल्स की या पियानो की, जो भी वो आवाज़ें सुन रहे हैं, उनको लगा कि वो नेक्स्ट अपार्टमेंट से आ रही है, लेकिन वो वहाँ से नहीं आ रही थी। फ्रॉम द म्यूजिक प्लेयर, जो वहाँ म्यूजिक प्लेयर रखा था, क्या वहाँ से उनको आवाज़ें आ रही थी? नहीं। ये भी उनका एक तरीके का शायद गेस ही था कि जितना साउंड या गाने बजाने की आवाज़ आ रही है वो वहाँ से आ रही है, लेकिन वहाँ से भी नहीं आ रही थी। From a large picture of Venice. अब वेनिस क्या है? वेनिस एक शहर है इटली में। तो वो जो जगह है वो पूरा पानी से भरा हुआ है, वहाँ पे रोड और रास्ते नहीं है, हर जगह आपको बोट से ट्रैवल करना पड़ता है क्योंकि हर जगह पानी भरा हुआ है। तो वहाँ ग्रैंड मदर के जो अपार्टमेंट में बड़ी सी वॉल थी, वहाँ पे एक पिक्चर, एक बड़ी सी पेंटिंग लगी थी वेनिस नाम की जगह की। उसमें उन्होंने देखा, उसमें ना जो पेंटिंग थी उसमें वहाँ पे ऐसा लग रहा था पानी बह रहा है और बर्ड्स घूम रही हैं और बेल्स हैं, क्रिश्चियन, मतलब वहाँ पे ना एक चर्च थी जिसमें से क्रिश्चियन, क्रिश्चियंस जब सॉन्ग्स या हिम्स गाते हैं, भगवान के भजन गाते हैं, तो बेल्स की जो आवाज़ है वो सारी चीज़ें, सनलाइट ऐसा लग रहा था जिसमें धूप दिखा रहे हैं, वो सनलाइट भी उनको ऐसा लग रहा था मूव हो रही है। तो बेसिकली वो पूरी जो पेंटिंग थी वेनिस की वो उनको अलाइव लगने लगी। तो ये जो उनको आवाज़ें आ रही थी ये सब उनकी इमेजिनेशन में थी, जो वो उस पिक्चर को देख के, वेनिस की पेंटिंग या सीनरी को देख के इमेजिन कर रहे थे, और उस वेनिस के पेंटिंग्स में से उनको वो इमेजिनेशंस में से सारी साउंड सुनाई दे रही थी। तो यहीं से ऑथर को समझ में आने लगा कि उनका इमेजिनेशन पावर बहुत अच्छा है और शायद बड़े होके वो फिल्म मेकिंग यानी कुछ पिक्चरें बना सकते हैं। तो यहीं से उनको अपने बारे में समझ में आने लगा। Not mentioned in the story, story में मेंशन्ड ही नहीं है कि उनको कहाँ से सारे साउंड्स आए, ऐसा बिल्कुल नहीं है, उनको पिक्चर में से आए थे वेनिस की, और क्लियरली पोम में, चैप्टर में मेंशन्ड भी है। So option number C is the right option to this question. Next, Ingmar Bergman was brought up in a dash family. जो इंगमार बर्गमन है, जो कि ऑथर है हमारे चैप्टर के, he was brought up in a dash family, यानी कि वो बड़े हुए और पैदा हुए कौन सी फैमिली से? सो ऑप्शंस हैं विकरेज, विकरेज फैमिली यानी कि एक रिलीजियस फैमिली, एक ऐसी फैमिली जो काफ़ी ज़्यादा रिलीजियस है, पूजा पाठ भगवान में बहुत ज़्यादा बिलीव करती है। तो यस, ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि उनके जो फादर हैं वो प्रीस्ट थे, वो लोगों के फ्यूनरल्स, मैरिजेस, बैप्टिज्म्स, अलग अलग सेरेमनीज जो होती हैं वो सब करवाते थे। तो yes, he was brought up in a vicarage family, यानी कि एक रिलीजियस टाइप की फैमिली में। काफ़ी मॉडर्न फैमिली थी क्या उनकी? नॉट एट ऑल, वो लोग तो बहुत ज़्यादा रिलीजियस थे। पुअर, बहुत गरीब लोग थे क्या? नहीं, ऐसा कोई गरीब नहीं थे, बट या दे वर रिलीजियस। वेल्दी क्या बहुत वेल्दी, बहुत अमीर लोग थे, रिच लोग थे क्या? तो ऐसा कुछ मेंशन नहीं है चैप्टर में, क्लियरली मेंशन है कि वो लोग विकरेज लोग फैमिलीज में बड़े हुए थे, which means option number A is the right option to this question. काफी रिलीजियस फैमिली थी उनकी।
Next, at the age of 10 the author received his first toy which was dash. जब ऑथर 10 इयर्स की एज के थे उनको उनका पहला टॉय मिला था। वो क्या था टॉय? ऑप्शंस हैं रैटल यानी एक झुंझुना जो छोटे बच्चे खेलते हैं, नहीं वो तो बिल्कुल न्यू बॉर्न पैदा हुए वाले बच्चे झुंझुना रैटल से खेलते हैं, 10 साल का बच्चा थोड़ी खेलेगा। अ फिल्म प्रोजेक्टर, एक ऐसा टॉय जो फिल्म प्रोजेक्टर जैसा दिखता है, तो यस उनको एक फिल्म प्रोजेक्टर मिला था, यानी फिल्म प्रोजेक्टर नहीं था, एक खिलौना था जो फिल्म प्रोजेक्टर था। It was a toy film projector, real film projector नहीं था। अ कार, उनको कार मिली थी क्या? नो। अ कैमरा, एक कैमरा मिला था क्या? नो। क्लियरली मेंशन था कि उनको एक फिल्म प्रोजेक्टर मिला था। Option number B is the right option to this question. और यहीं से उनका इंटरेस्ट डेवलप होना स्टार्ट हो गया था फिल्म मेकिंग के बिजनेस में या फिल्म मेकिंग के करियर को लेके। Next, what is the meaning of the term conjurer? Poem में, चैप्टर में बार बार कॉन्जूरर वर्ड यूज किया है, कॉन्जूरिंग ट्रिक्स, ये सारे टर्म्स बार बार यूज हुए हैं। ये इस पर क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। तो इस कॉन्जूरर वर्ड का मीनिंग क्या है? बेसिकली कॉन्जूरर एक वो इंसान होता है जो अलग-अलग मैजिक ट्रिक्स खेलता है और लोगों को बेवकूफ़ बनाता है। तो यहाँ पर ऑथर कहते हैं कि हम जो डायरेक्टर्स होते हैं, जो हम लोग फिल्म मेकर्स होते हैं, हम लोग कॉन्जूरर्स हैं, यानी कि हम लोग अपने बड़ी-बड़ी मशीनरी से, बड़े-बड़े इक्विपमेंट्स से फिल्म में सामने स्क्रीन पर ऐसे ग्राफिक्स दिखाते हैं कि हम लोगों को बेवकूफ़ बना देते हैं। यानी कि कार भले छोटी सी टॉय कार दिखाएंगे, लेकिन ग्राफिक्स ऐसे दिखाएंगे अलग-अलग इक्विपमेंट्स की मत-, मदद से कि लोगों को बड़ी कार, बड़ा क्रेन दिखेगा। ऐसे अगर कोई भूत दिखा रहे हैं तो कोई बड़ा भूत दिखाएंगे, लोगों को सच में डर लगने लगेगा। कोई इमोशनल सीन है तो इतना उसको इमोशनल बना देंगे, इतना लोगों को बेवकूफ़ बना देंगे कि लोग लिटरली रोने लगे। कॉमेडी इतनी दिखा देंगे कि लोग हंस हंस के लोगों के आंखों से आंसू आ जाए। तो यहाँ पर ऑथर के कहने का मतलब है कि हम जो फिल्म मेकर्स हैं, हम जो डायरेक्टर्स हैं, हम लोग कॉन्जूरर्स हैं, यानी हम लोगों के हाथों में सफाई है, हमारे दिमाग में ऐसी मैजिकल ट्रिक्स हैं समझो कि जिससे हम पब्लिक को बेवकूफ़ बना सकते हैं और जो चाहे स्क्रीन पर दिखा सकते हैं। इसीलिए वो अपने आप को कॉन्जूरर कहते हैं, ताकि वो, क्योंकि वो कुछ भी कर सकते हैं, वो स्क्रीन पर कुछ भी दिखा सकते हैं और पब्लिक को बेवकूफ़ बनाते हैं और पब्लिक उस तरीके से फिर रिस्पॉन्ड भी करती है। ओके, सो ऑप्शंस हैं, a person who performs magical tricks, yes ये कॉन्जूरर होता है। अ घोस्ट, क्या एक भूत होता है कॉन्जूरर? नो। अ विलन, मूवी में एक हीरो होता है, एक विलन होता है, तो क्या विलन होता है conjurer? No. None of the above, इनमें से कोई नहीं, तो नन ऑफ द अबव भी ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया which is option number A.
Next question, film making starts with dash. जो फिल्म मेकिंग है, अगर आपको कोई पिक्चर बनानी है तो वो सबसे पहले कहाँ से शुरू होगी? तो ऑप्शंस हैं अ स्क्रिप्ट। भाई स्क्रिप्ट तो एक इम्परफेक्ट बेसिस है uh, किसी मूवी को बनाने के लिए, यानी स्क्रिप्ट में सब कुछ मेंशन्ड होता है कि कौन से एक्टर्स होंगे, कौन सी लोकेशन पर शूटिंग होगी, इस सीन के बाद क्या होगा। बेसिकली uh, <coughs> एक सब कुछ इम्परफेक्ट तरीके से स्क्रिप्ट में सब मेंशन रहता है जो एक डायरेक्टर पहले से प्रिपेयर करके रखता है। लेकिन ये शुरुआत नहीं है, ये तो बहुत बाद की बात है। ये तो मतलब जब सबसे पहले तो इंसान के दिमाग में आता है एक आइडिया कि हाँ ऐसा कुछ कोई चीज़ देखी और आइडिया आया कि अरे इस आइडिया पर मैं मूवी बना सकता हूँ। तो बेसिकली फिल्म मेकिंग जो है वो एक मेंटल प्रोसेस है, यानी आपके माइंड से, आपके दिमाग से शुरू होता है। आपके दिमाग में सबसे पहले एक आइडिया, एक विचार उत्पन्न होता है जिसकी मदद से आप एक एक स्टेप आगे लेते हो। तो स्क्रिप्ट तो बहुत बाद में आती है। एक्टर्स, भाई जब आप पूरी स्क्रिप्ट डिसाइड कर लेते हो, जब पहले स्टोरी का आइडिया आएगा दिमाग में कि स्टोरी क्या होगी, तब तो एक्टर्स डिसाइड करोगे कि कौन से एक्टर इस रोल को प्ले करेंगे। तो एक्टर्स भी बाद का प्रोसेस है। एंड आइडिया, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आइडिया, आपके दिमाग में सबसे पहले आइडिया आता है कि इस पर्टिकुलर टॉपिक पे मूवी बनेगी, तब जाके आगे के सारे प्रोसेस होती है कि कौन क्या स्क्रिप्ट होनी चाहिए, कौन से एक्टर्स होने चाहिए। Option number D shooting, directly shooting start कर देते हो आप अपनी मूवी की, यहीं से स्टार्ट हो जाता है, ऐसा कभी नहीं होता। शूटिंग तो सबसे लास्ट प्रोसेस है, जब सब कुछ तैयारी हो जाती है, मेकअप मैन डिसाइड हो जाता है, एक्टर, डायलॉग्स, म्यूजिक, गाने पिक्चर में सब डिसाइड हो जाता है, तब जाके आप उस लोकेशन पे जाते हो और शूटिंग करते हो। शूटिंग तो सबसे लास्ट होता है। तो option number C and idea is the right option to this question. सबसे पहले एक फिल्म मेकिंग का जो प्रोसेस है वो एक आइडिया, एक दिमाग में कोई आइडिया होता है डायरेक्टर के, उससे ही स्टार्ट होता है। Next, what is a very imperfect technical basis for a film? Film की सबसे इम्परफेक्ट टेक्निकल बेसिस क्या है, यानी फिल्म बनाने के लिए जो बेसिक चीज आपको चाहिए, एक टेक्निकल चीज है, वो बहुत दिमाग से बनाई जाती है, लेकिन वो काफी इम्परफेक्ट है, यानी कि एकदम परफेक्टली नहीं बनाई है, लेकिन हाँ एक इम्परफेक्ट टेक्निकल आपने एक बेसिस, एक बेस बना लिया पिक्चर का और इसकी मदद से आपकी पूरी मूवी अब चलेगी, तो वो क्या चीज है? सो ऑप्शन है डायलॉग। क्या डायलॉग वो सबसे बेसिक चीज है जिसकी मदद से पूरी मूवी बन जाती है? नहीं, डायलॉग तो स्क्रिप्ट का पार्ट होता है, स्क्रिप्ट में डायलॉग्स लिखे रहते हैं और वो सब तो स्क्रिप्ट का पार्ट है। पूरी पूरी स्क्रिप्ट जो होती है वो एक technical basis of the movie होती है, एक फिल्म होती है। यानी जब जो स्क्रिप्ट होती है वो परफेक्टली तो नहीं बनाई जाती, लेकिन इस तरीके से बनाई जाती है कि उसकी मदद से सब समझ में आता है कि अब कहाँ जाना है, अब शूटिंग कहाँ होनी है, अब डायलॉग कौन सा बोलना है एक्टर को। तो everything is a part of the script, सब कुछ स्क्रिप्ट में लिखा हुआ रहता है। ओके, तो डायलॉग तो पार्ट ऑफ स्क्रिप्ट है। Option B script, yes, script ही वो चीज है जो टेक्निकल बेसिस होती है एक मूवी की। म्यूजिक, कौन सा म्यूजिक, कौन से गाने बजाने होने, कौन से सिंगर्स होने, ये सब भी स्क्रिप्ट का पार्ट है। यानी कौन से सीन के बाद गाना आएगा, कौन से सीन के बाद दूसरा गाना आएगा, म्यूजिक आएगा, ये सब स्क्रिप्ट के अंदर लिखा रहता है। एक्टर्स, कौन से एक्टर्स परफॉर्म करने वाले हैं, ये भी स्क्रिप्ट का पार्ट है। स्क्रिप्ट में लिख दिया जाता है शुरू में कि ये एक्टर है, ये हीरो है, ये विलन है, ये कॉमेडियन है, ये हीरोइन है, ये सब स्क्रिप्ट का पार्ट है। तो बेसिकली जो सबसे टेक्निकल बेसिस होती है मूवी की वो होती है script. So option number B is the right option to this question. Next, the author says we should avoid making movies out of the books. Why? अब जो हमारे ऑथर हैं <coughs> इंगमार बर्गमैन, वो कहते हैं कि हम लोगों को बुक्स जो नॉवेल्स लिखी जाती हैं उन नॉवेल्स की कहानियों को कन्वर्ट नहीं करना चाहिए मूवीज में। यानी बहुत सारे लोग नॉवेल्स पढ़ते हैं और फिर सोचते हैं बड़ी अच्छी कहानी है, चलो इस पे पिक्चर बनाते हैं। तो हमारे ऑथर कहते हैं कि ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों कहते हैं वो ऐसा? ऑप्शंस हैं, because books are untranslatable into visual terms, क्योंकि ऑथर कहते हैं कि बुक्स को आप विजुअल टर्म्स में ट्रांसलेट कर नहीं कर सकते, यानी कि जो भी चीज़ें एक बुक एक डिफरेंट आइडिया से लिखी गई है, बुक में सब कुछ एलैबोरेटेड लिखा रहता है, बहुत सारा लिखा रहता है, और इन सारी चीज़ों को आप दो घंटे की मूवी में ट्रांसलेट करके विजुअल टर्म्स में, यानी कि आप दर्शकों को नहीं दिखा सकते। आप उस बुक का कुछ पार्ट ले सकते हो, लेकिन पूरी बुक को दो ढाई घंटे की पिक्चर में नहीं दिखा सकते। सो इट्स बेटर कि बुक को अपनी जगह रहने दिया जाए और मूवी की ओरिजिनलिटी किसी दूसरे टॉपिक पे अपनी जगह रहे। उनको कन्वर्ट मत करो, नहीं तो दोनों ही अपनी इंपॉर्टेंस खत्म कर देंगी। सो यस, ऐसा कहा था हमारे ऑथर ने। Next, because the germ of its existence is different. Author कहते हैं कि जो बुक का एग्जिस्टेंस है, जो बुक एग्जिस्ट कर रही है, उसका जर्म यानी कि जो उसका कीड़ा, यानी जिस थॉट से जो जो राइटर था उस नॉवल का, जिसने उस जो उसके दिमाग में कीड़ा आया, जो जर्म आया उसके दिमाग में कि हाँ इस थॉट को लेकर उसने पूरी बुक लिख डाली, वो बिल्कुल जो जर्म ऑफ आइडिया जो उसके दिमाग में था वो बिल्कुल डिफरेंट था और उसको आप पिक्चर में विजुअल टर्म्स में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो यस, ऐसा भी हमारे ऑथर ने कहा था। Because it will destroy the special dimension of the film. अब जो बुक है उसमें हर चीज़ एक डिफरेंट डायमेंशन से दी गई है, यानी कि लोग पहले यहाँ गए, फिर ये डायलॉग बोला, फिर ये बोला, फिर ये लिखा, तो सारी चीज़ें उसमें डिफरेंट तरीके से दी हुई हैं। लेकिन जब आप इसको एक मूवी में कन्वर्ट करोगे तो फिल्म का एक स्पेशल डायमेंशन होता है, यानी देखने की एक इंटरेस्ट होती है, एक टोन होता है, एक रिदम होती है पिक्चर की, जिसको व्यूअर्स देखते हैं और इंटरेस्ट उनका बना रहता है। बुक जो है लोग पढ़ते हैं, थोड़ी देर छोड़ देते हैं, फिर थोड़ी देर पढ़ते हैं, लेकिन मूवी तो लोग एक ही बार में देख के ख़त्म करते हैं। तो अगर इस तरीके को आप कन्वर्ट करोगे तो व्यूअर्स अपना इंटरेस्ट ख़त्म कर देंगे और मूवी काफ़ी लंबी और खिंच जाएगी, जिसकी वजह से मूवी का और एक फिल्म का स्पेशल डायमेंशन बर्बाद हो जाएगा, यानी कि डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो यस, ऐसा भी हमारे ऑथर ने कहा था।
Option number D all of the above, क्योंकि सारे ही ऑप्शन सही हैं और हमारे ऑथर ने दिए थे ये रीजंस कि एक बुक को कन्वर्ट नहीं करो एक मूवी में, ये उसके सारे रीजंस हैं। So option number D all of the above is the right option to this question. Next, who are the significant people in the author's life who helped him in building up his career? अब जो हमारे ऑथर है इंगमार बर्गमन, ये काफ़ी सक्सेसफुल फिल्म डायरेक्टर हैं, लेकिन इनकी लाइफ में बहुत सिग्निफिकेंट पीपल रहे हैं, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट लोग रहे हैं जिन्होंने इनके करियर को बिल्डअप करने में इनकी बहुत मदद करी है। यानी कि आज वो जहाँ हैं वो इन कुछ लोगों की मदद से वहाँ पर हैं, अकेले नहीं पहुँचे। सो ऑप्शंस हैं ए टॉर्स्टन हैमरन। यस, टॉर्स्टन हैमरन जो थे ये एक आ, बहुत बड़े थिएटर आर्टिस्ट थे। ऑथर को थिएटर के बारे में कुछ नहीं पता था, थिएटर के जो प्लेज वगैरह होते हैं, इन्होंने उनको थिएटर के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन दी, इतना नॉलेज दिया कि फाइनली वो एक म्युनिसिपल हेड बन गए थे एक बड़े थिएटर के, हमारे ऑथर। तो yes, Torsten Hamrin was of his great help. Lawrence Malmstead, अब लॉरेंस मामस्टेड कौन थे? ऑथर की जब पहली मूवी आई थी तो वो उनकी अनसक्सेसफुल गई, यानी कि फ्लॉप गई, लोगों को पसंद नहीं आई। उसके बाद लॉरेंस मामस्टेड ही वही इंसान थे जिन्होंने ऑथर को फिल्म मेकिंग का जो पूरी चीज़ें हैं स्क्रैच, यानी एकदम बिगनिंग से लेके एंड तक सब कुछ एक एक चीज़ अच्छे से सिखाया। यहाँ तक कि उनको ये भी बताया कि जब आप स्क्रीनिंग रूम में बैठे रहते हो तो अपने लिए एक डेविल बन जाओ, यानी एक राक्षस बन जाओ, एक एक चीज़ गलत दिखे हर चीज़ बदलो, चाहे कितनी भी मेहनत लगे। तो इन्होंने बहुत सारी चीज़ें और ज्ञान की बातें बताई हमारे ऑथर को, जो आज तक वो फॉलो करते हैं। हर्बर्ट ग्रेविनियस, हर्बर्ट ग्रेविनियस वो इंसान है जिन्होंने हमारे ऑथर के अंदर एक राइटर होने का इंकरेजमेंट जगाया। अगर आप फिल्म के डायरेक्टर हो तो आपके अंदर एक क्वालिटी बिल्कुल होनी चाहिए और मस्ट है, वो ये है कि आप स्क्रिप्ट राइटिंग कर पाओ। आप स्क्रिप्ट अच्छी लिखोगे और एक्टर्स को दिखाओगे तो ही तो वो इंटरेस्ट जगाएंगे कि हाँ हम आपकी मूवी में काम करने के लिए इंटरेस्टेड हैं। अगर स्क्रिप्ट ही बोरिंग लिखी आपने तो एक्टर पढ़ के बोलेगा अरे नहीं काम करना, दूसरा मूवी कर लेंगे, जो भी है। तो ये स्क्रिप्ट लिखना नहीं आती थी हमारे ऑथर को, और हर्बर्ट ग्रेविनियस ने उनको बहुत इंकरेज किया और उनके अंदर एक अच्छा राइटर होने की आदतें जगाई। तो उसके बाद से वो अच्छे स्क्रिप्ट राइटर बन गए हमारे ऑथर इंगमर बर्गमन। तो हर्बर्ट ग्रेविनियस ने भी बहुत मदद करी उनके करियर को बिल्डअप करने के लिए। तो बेसिकली तीनों लोगों ने करी है, which means option number D all of the above is the right option to this question. Next, What is the reason for huge success of the novel The Name of the Rose? अब अम्बर्टो इको एक बहुत बड़े अकेडमिशियन हैं, इटली की बहुत बड़ी बोलोग्ना यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं वो। तो उन्होंने एक बुक लिखी थी the name of the rose, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी, उसके 10 मिलियन कॉपीज सेल हो गई थी मार्केट में। तो ये जो नॉवल है the name of the rose जो अम्बर्टो एको ने लिखी थी, उसकी इतनी बड़ी सक्सेस का क्या रीज़न था, ऐसा क्या था उनकी मूवी में जो इतनी सक्सेसफुल हो गई उनकी नॉवल? सो ऑप्शंस हैं ए मिस्टिक, वो काफ़ी मिस्ट्री से भरी हुई थी, काफ़ी ज़्यादा रहस्य था मूवी में, तो सस्पेंस होने की वजह से लोग काफ़ी इंटरेस्टेड थे बुक पढ़ने के लिए। यस, बिल्कुल था ऐसा। Metaphysics and medieval history period used, उन्होंने अपनी बुक में मेटाफिजिक्स का यूज़ किया था, यानी कि एक ऐसी ब्रांच ऑफ साइंस जो स्पेस और टाइम के बारे में थी, तो लोग ये पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। And medieval history period use हुआ था उनकी बुक में। एक होती है प्री हिस्ट्री यानी पहले की हिस्ट्री, एक बीच की मिडिल हिस्ट्री यानी मिडाइवल हिस्ट्री होती है, और अभी की जो लेटेस्ट हिस्ट्री है उसे हम मॉडर्न हिस्ट्री कहते हैं। तो उन्होंने जो मिडिल हिस्ट्री, जो मिडाइवल हिस्ट्री पीरियड था वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया था, जिसको पढ़ के लोग काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। तो यस, ये भी सब यूज़ हुआ था। थर्ड है डिटेक्टिव स्टाइल। उनका उनका जो लिखने का स्टाइल था पूरी नॉवेल का, वो डिटेक्टिव स्टाइल था, यानी काफ़ी ज़्यादा सस्पेंस, लोग पढ़ रहे थे तो इंटरेस्ट आ रहा था कि अब आगे क्या होगा, आगे क्या होगा। तो ये डिटेक्टिव स्टाइल था उनकी मूवी, उनकी नॉवेल का। सो बेसिकली सारी ही ये तीनों क्वालिटीज़ थी, इसी वजह से उनकी जो नॉवेल है अम्बर्टो इको की the name of the rose वो काफ़ी सक्सेसफुल हुई और 10 मिलियन कॉपीज उनकी मार्केट में सेल हुई। That means option number D, all of the above is the right option to this question. Next, why does Eco call the success of his book a mystery? Mukund Padmanabhan ने एक बहुत बड़े द हिंदू न्यूज़पेपर के जर्नलिस्ट हैं, और उन्होंने जब अम्बर्टो इको से, इको यानी जब अम्बर्टो इको से इंटरव्यू लिया तो उन्होंने पूछा कि आ, मतलब आप आप अपनी बुक को इतना सक्सेसफुल कैसे मानते हो, मतलब क्या रीज़न है कि आपकी the name of the book इतनी सक्सेसफुल हो गई। तो उन्होंने बोला कि मेरी जो बुक की सक्सेस है वो एक मिस्ट्री है, वो एक रहस्य है। क्यों बोला उन्होंने ऐसा? ऑप्शंस हैं बिकॉज ऑफ इट्स सक्सेस, क्योंकि वो इतनी सक्सेसफुल हो गई तो उनको लगा रहस्य है, तो ऐसा थोड़ी है, ऐसा नहीं होता है। बिकॉज ऑफ इट्स पॉपुलैरिटी, क्योंकि उनकी बुक बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गई थी मार्केट में, 10 मिलियन लोगों ने उनकी बुक को खरीदा था, इस वजह से बोला था कि मिस्ट्री है, नहीं, ऐसा भी नहीं था। बिकॉज ऑफ मेनी फैक्टर्स, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर्स, बहुत सारे ऐसे रीजंस थे जिसकी वजह से उन्होंने ऐसा कहा था, नहीं। Because of many other books were written on the same medieval period, क्योंकि उनकी बुक जब आई थी उससे पहले कई सारे लोगों ने ऐसी नॉवेल्स या ऐसी किताबें लिखी हैं जिसमें मिडाइवल पीरियड यानी मिडिल हिस्ट्री के बारे में मेंशन किया है।
तो ऑथर कहते हैं कि मैंने कुछ नया मेंशन नहीं किया या कोई नए टॉपिक पे कोई अपनी बुक नहीं लिखी, मुझसे पहले कई सारे लोगों ने मिडाइवल पीरियड यानी मिडिल हिस्ट्री के बारे में अपनी बुक्स में मेंशन किया है और मैंने भी वही किया। उनकी इतनी क्यों सक्सेसफुल गई नहीं गई वो मुझे नहीं पता, लेकिन मेरी कैसे इतनी सक्सेसफुल हो गई वो मुझे नहीं पता, वो मेरे लिए एक मिस्ट्री है, एक मेरे लिए रहस्य है, ऐसा अम्बर्टो इको ने कहा। तो बेसिकली उनके कहने का मतलब ये था कि मेरी बुक करेक्ट टाइमिंग पर आई है। अगर यही मेरी बुक 10 साल पहले या 10 साल बाद आती तो शायद इतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं होती, लेकिन मेरी बुक का मार्केट में पब्लिश होना on the right time is basically the main reason. Otherwise जैसी किताबें मैंने लिखी हैं, जिस टॉपिक्स मैंने अपनी किताब में मेंशन किए, वो पहले बहुत से लोग कर चुके हैं, तो इसीलिए वो अपनी बुक को मिस्ट्री बोलते हैं। That means option number D is the right option to this question. Next, why were the journalists and publishers puzzled by the success of the name of the rose? Puzzled का मतलब क्या होता है? Confused. अब अम्बर्टो इको की जो ये बुक थी the name of the rose, इसका मार्केट में इतना बड़ा सक्सेस देख के जो जर्नलिस्ट है अलग-अलग न्यूज़पेपर्स के और जो अलग-अलग बुक्स के, खुद the name of the rose की जो पब्लिशर थी जिन्होंने मार्केट में बुक पब्लिश करी है, वो ये सारे लोग इतने ज़्यादा कंफ्यूज क्यों हो गए थे कि अरे ये बुक, ये बुक इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल हो गई, इस बुक के 10 मिलियन कॉपीज कैसे बिक गए। तो ये जर्नलिस्ट एंड पब्लिशर्स क्यों इतने ज़्यादा, अ, वो थे, अ, अ, पजल्ड थे, कंफ्यूज थे। सो ऑप्शंस हैं because readers like trash and it was a serious novel. Trash का मतलब होता है कचरा। यहाँ पे कचरे का मतलब ये बताया गया कि जो रीडर्स हैं, जो आजकल के लोग बुक्स रीड करना पसंद करते हैं, वो ट्रैश रीड करना पसंद करते हैं, या ना कचरा, यानी कचरा रीड करना पसंद करते हैं, उस तरीके की किताबें जिसमें यूजुअली मसाला, कहानियाँ, सास बहू की कहानियाँ, ये सारी टाइप की किताबें पढ़ना पसंद करते हैं। Readers like to read trash. And ये जो नॉवल थी the name of the rose, वो इतनी सीरियस नॉवल थी, इतने ज़्यादा साइंस और हिस्ट्री के कॉन्सेप्ट्स लगे हुए थे इस मूवी में, तो ये बुक लोगों को कैसे पसंद आ गई सीरियस होने के बावजूद भी? इस वजह से शायद जर्नलिस्ट एंड पब्लिशर्स थोड़े से कंफ्यूज हो गए कि कैसे बुक सक्सेसफुल हुई। तो ये एक डेफिनेटली रीजन है। Then because it was becoming popular, क्योंकि बुक बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही थी इसलिए वो लोग कंफ्यूज हो गए। भाई बुक तो पॉपुलर हुई, लेकिन उनके कंफ्यूज होने का क्या रीज़न था? रीज़न यही था कि लोगों को ट्रैश यानी कि इंटरटेनमेंट स्टफ पढ़ना पसंद है और बुक तो एक सीरियस नॉवल थी, तो ये ऑप्शन तो नहीं है। Because of its high rated success, क्योंकि बुक की हाई रेटेड सक्सेस हो गई थी बहुत ज़्यादा, इस वजह से वो लोग कंफ्यूज थे। भाई कंफ्यूज थे तो क्यों थे? रीज़न ही यही था ना कि क्योंकि लोगों को ट्रैश पढ़ना पसंद है, इंटरटेनमेंट स्टफ, और ये बुक तो एक सीरियस नॉवल थी, तो ये भी नहीं। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है, which is option number A.
Next, what are the views of Umberto Eco on account of converting a novel into a film? अब अम्बर्टो इको जो इतने बड़े प्रोफेसर हैं इटली के बोलोग्ना यूनिवर्सिटी के, उनके क्या व्यूज़ हैं, उनके क्या विचार हैं? अगर उनसे पूछा गया कि आपको कैसा लगता है कि एक नॉवेल को, एक किताब को जब फिल्म में कन्वर्ट करा जाता है तो आपके क्या व्यूज़ हैं उस पर? बेसिकली उनकी जो ये बुक है the name of the rose जो उन्होंने लिखी थी, ये कन्वर्ट हुई मूवी में, जिसको देखकर अम्बर्टो इको खुश नहीं हुए और उनका कहना ये था कि मैं इतना खुश नहीं हूँ अपनी बुक की जो मूवी बनी उसको देख के। क्यों? क्योंकि मेरी जो बुक है वो एक क्लब सैंडविच की तरह है, यानी कि उसमें बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में मेंशन्ड है, लेकिन जो दिखाया गया है मूवी में वो सिर्फ थोड़ा सा ही है, तो इसलिए मैं इतना हैप्पी नहीं हूँ और इसलिए उनको लगता है कि शायद नॉवेल्स को कन्वर्ट नहीं करना चाहिए किसमें, मूवीज में। लेकिन फिर भी उन्होंने उसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शंस दिए थे। देखते हैं क्या बोला है। Novel reaches a large number of audience, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा था कि जो नॉवेल होती है जब उसको फिल्म में कन्वर्ट करते हैं तो वो लार्ज नंबर ऑफ ऑडियंस तक पहुंचती है, यानी कि पिक्चर ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखते हैं, बुक पढ़ना थोड़े कम लोग प्रेफर करते हैं। तो यस, उन्होंने बिल्कुल ये चीज़ कही थी। Film can not cover up all the aspects of a novel. अब एक नॉवल में बहुत सारे एस्पेक्ट्स, बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में, बहुत सारे कैरेक्टर्स के बारे में डिस्क्राइब करते हैं और दो ढाई घंटे की मूवी वो सारे एस्पेक्ट्स कवर नहीं कर सकती, तो ये चीज़ भी अम्बर्टो इको ने कही थी। Film indirectly helps the novel, लेकिन जब एक नॉवल को आप फिल्म में कन्वर्ट कर लेते हो तो इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं वो जो फिल्म है वो नॉवल की सक्सेस होने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। क्यों? क्योंकि जब किताब लिख के मार्केट में पब्लिश हुई होती तो शायद वो इतनी सक्सेसफुल नहीं होती, लेकिन जब उस पर पिक्चर बन जाती है उस किताब पे तो वो बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंचती है और सक्सेसफुल भी होती है। तो ये भी उन्होंने कहा था। That means option number D, all of the above is the right option to this question. So children, here we come to the end of this session. I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो आप हमारी वेबसाइट पे जाइए which is magnetbrains dot com. जैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आएगा जो अलग से ऑप्शंस गिवन है फ्लेमिंगो, विस्तास, kaleidoscope के। अगर आपको kaleidoscope बुक के वीडियोस देखनी है तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करिए और जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरीके की लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल मुझे ये वीडियो देखना है तो मैं इस पर क्लिक करूंगी और जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains वो एक फ्री एजुकेशन का प्लेटफॉर्म है जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपके घर तक एजुकेशन और पढ़ाई के वीडियोस हम आप तक पहुंचाते हैं। So do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.